Hi guys, this is CA Arpita Tulsyan here. Let's start नया सब्जेक्ट की शुरुआत करते हैं, all together different. Yes, paper number 5 जो आपका इनडायरेक्ट टैक्सेस है CA Final के लिए, उसका हम, अ, एक तरह से श्री गणेश करने जा रहे हैं। यस, तो उसको स्टार्ट करते हैं नाउ। अभी ये सबसे पहले तो आपका पेपर 5 के लिए काम आ जाएगा। ओके, दूसरी बात ये आपको आईबीएस में भी काम आएगा। ओके, पेपर, अ, नंबर 6 जो आपका है आईबीएस, उसके लिए भी ये काम आ जाएगा क्योंकि उसके अंदर भी IDT के आपका, अ, सिलेबस रहता है, तो सेम बुक्स वगैरह आप यूज़ कर सकते हो। ओके, अलग से तो उसके लिए IDT के लिए तो कुछ पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज एनीवे जो आप पेपर 5 के अंदर करने वाले हो वही आपका पेपर 6 के लिए भी IDT सिलेबस के लिए काम आ जाएगा। ठीक है, तो अभी, अ, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ, अ, अपने सिलेबस का। ठीक है, तो ये आपका वॉल्यूम 1 है। ओके, वॉल्यूम 1 अपन ने कंटेंट को दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया हुआ है, वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2। ओके, एक ये रहा वॉल्यूम 1, दूसरा ये रहा वॉल्यूम नंबर 2। इसके अंदर आपका पूरा का पूरा कंटेंट है, पूरा, हाँ, इन लाइंस विद आईसीएआई, मैंने कुछ स्किप नहीं किया है because we are no one to skip, right. ठीक है, हमको क्योंकि हमारा तो target something minimum basic target हमारा एग्जेम्पशन है और हमको उससे ज़्यादा ही लाना है, राइट। तो उसमें हम छोड़ने से तो काम चलेगा नहीं, हमको तो सब कुछ कवर करना एंड, uh, तो वो आपका यहाँ पे, uh, कवर्ड है, वॉल्यूम नंबर 1 एंड वॉल्यूम नंबर 2 एंड वॉल्यूम 3 आपका टोटली अलग वॉल्यूम रहने वाला है जो आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन बैंक रहेगा। ठीक है, अभी मैं आपको दिखा देती हूँ वॉल्यूम 1 के अंदर आपका इंडेक्स, मैं आपको एक सेकेंड दिखा देती हूँ। हम्म, वॉल्यूम 1 का इंडेक्स ये रहा, ये आपका जाता है चैप्टर नंबर 1 से लेके चैप्टर नंबर 14 तक। ठीक है, और सिमिलरली आपका वॉल्यूम नंबर 2 है, वॉल्यूम नंबर 2 आपका जाता है balance chapters, that is chapter number 15 से लेके चैप्टर नंबर 33। ऐसे हमने पूरा का पूरा अपना, अ, सिलेबस को डिवाइड किया हुआ है। ठीक है, अगर आप देखोगे ना तो चैप्टर नंबर 25 तक, चैप्टर नंबर 25 तक बेसिकली आपका जीएसटी चलने वाला है और चैप्टर नंबर 26 से लेके चैप्टर नंबर 33 तक आपका नेक्स्ट पार्ट रहने वाला है, that is your customs and FTP. ठीक है, ऐसे हमने उसको डिवाइड कर दिया है। अभी मैं अगर आपको ICAI exam point of view, marks वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू बताऊं तो टोटल हमारे पास में 100 मार्क्स है। ओके, टोटल हमारे पास में 100 मार्क्स है। 100 मार्क्स में से 80 मार्क्स जो है, ये मैं बेसिकली पेपर 5 का ही बता रही हूँ, ठीक है, IDT पेपर का ही बता रही हूँ, आईबीएस वगैरह का तो नहीं। ठीक है, मैं, मैंने खाली इतना आईबीएस के लिए मैंने आपको सिर्फ इतना कहा कि आप IDT पोर्शन के लिए ये सेम पार्ट यूज कर सकते हो। ठीक है, अभी ये 100 मार्क्स में से 80 मार्क्स जो है वो आपका जीएसटी रहने वाला है और जो बैलेंस 20 मार्क्स है वो आपका सेकंड पार्ट रहने वाला है, that is your customs and FTP.
ठीक है, इतना मैनेजेबल है तो आपको समझ गया रहेगा 80% तो आपका जीएसटी का ही सिलेबस रहने वाला है। तो हम भी अपनी शुरुआत जीएसटी से ही करेंगे, सो दैट मेजॉरिटी पार्ट, ठीक है, मेजॉरिटी तो वहीं से और अपना बेस वहीं से बनने वाला है, वही बेस यूज करके हमारा कस्टम्स एंड एफटीपी भी आगे बहुत ही आसानी से कवर हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका ओवरव्यू है। बाकी मुझे आपको फिलहाल कुछ और डिटेल्स देने की ज़रूरत नहीं है, जैसे जैसे हम आगे जाएंगे वैसे वैसे हम बहुत सारी बातें करेंगे। ठीक है, सो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल हमारा टारगेट है कि हमको ये पूरा का पूरा पेपर के अंदर जितना भी मार्क्स का क्वेश्चंस आता है वो हमको पूरा का पूरा अटेम्प्ट करना है। बाद में वो चाहे एमसीक्यू फॉर्मेट में हो या फिर बाद में वो चाहे डिस्क्रिप्टिव फॉर्मेट में हो, हमको उससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। सी, अगर हमारा कंसेप्ट क्लियर है तो एमसीक्यू आने दो, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आने दो, अल्फा बीटा गामा जो आना है आने दो, हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, ओके, तो करें शुरुआत। यस, चलो तो शुरू करें। जीएस फर्स्ट चैप्टर अपना GST in India and introduction. Okay, बहुत अच्छा कंसेप्ट है, बहुत अच्छा यू नो, बहुत अच्छा uh, एक तरह से लॉ है अपना पूरा का पूरा जीएसटी लॉ, बहुत मज़ा आएगा। ठीक है, इसको थ्योरी बिल्कुल मत समझना, ये पूरा का पूरा प्रैक्टिकल है। ठीक है, हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेंगे, बहुत सारी बातें करेंगे, बहुत सारा डिस्कशंस करेंगे, बहुत सारी चीज़ें लाइव देखेंगे, बहुत कुछ करेंगे एंड ये सब करते करते हम अपनी पढ़ाई शुरू करते हैं। ठीक है, अभी सबसे पहले, ठीक है, चैप्टर वाइज सी अल्टीमेटली तो मैं ऐसे तो मैं कंसेप्ट आपको बोल सकती हूँ, बोल सकती हूँ, बोल सकती हूँ, it can go on and on, पर मुझे ऐसे नहीं करना। ठीक है, I want to divide it in chapters because ultimately जब आप पढ़ाई करोगे तब आप तो उसको चैप्टर वाइज पढ़ाई करोगे ना। ठीक है, तो अभी मैं आपको एक बेसिक दे देती हूँ आइडिया ऑफ जीएसटी। ठीक है, अभी सबसे पहले तो देखो जीएसटी फुल फॉर्म तो आप सबको पता होगा, GST full form is goods and services tax. Okay, नाम से क्या लग रहा है? नाम से क्या लग रहा है? Goods and services tax. Tax किसके ऊपर आने वाला है? टैक्स आने वाला है दो चीजों के ऊपर, एक तो मैम गुड्स के ऊपर टैक्स आने वाला है, दूसरा सर्विसेज के ऊपर टैक्स आने वाला है। ठीक है, परफेक्ट है, बहुत सिंपल है। ठीक है, दूसरी बात, दूसरी बात, ये आपका डायरेक्ट टैक्स है या फिर ये आपका इनडायरेक्ट टैक्स है? तो मैम हाँ, आप हमको IDT पढ़ा रहे हो तो definitely GST is going to be an indirect tax. ठीक है, अभी वो वजह नहीं है। ठीक है, अभी now just try to understand. ठीक है, यहाँ पे अगर suppose let's say let's say there is a particular restaurant, ठीक है, एक रेस्टोरेंट है, एक होटल है, ठीक है, वो होटल में हम जा रहे हैं और let's say we हम लोग हमने पाव भाजी ऑर्डर की। ठीक है, रेस्टोरेंट में जाके हमने पाव भाजी ऑर्डर की। ठीक है, ऑलरेडी भूख लग चुकी है सुबह सुबह, रेस्टोरेंट में गए, रेस्टोरेंट में जाके पाव भाजी ऑर्डर की और let's say वो पाव भाजी के लिए उसने हमको चार्ज किया two hundred rupees. Okay, just example है, उसने हमको टू हंड्रेड रुपीज़ चार्ज किया। ठीक है, कस्टमर यहाँ पे बैठा हुआ है रेस्टोरेंट में, अभी कैन वी से रेस्टोरेंट की ये 200 रुपीज़ की इनकम है, ठीक है, रेस्टोरेंट की ये 200 रुपीज़ की इनकम है, तो क्या रेस्टोरेंट इसको अपना सेल्स दिखा के, ठीक है, उसके बाद में सेल्स में से थोड़े एक्सपेंसेस वगैरह माइनस करने के बाद में प्रॉफिट दिखा के, कैन वी से वो ये प्रॉफिट के ऊपर एक टैक्स भरेगा, ठीक है। रेस्टोरेंट ने हमसे 200 रुपए कमाए, फिलहाल मैं कोई जीएसटी वगैरह इंक्लूड नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ डायरेक्ट टैक्स की बात कर रही हूँ, ठीक है। अभी लेट्स से फॉर एग्जाम्पल, अभी ये जो टैक्स भर रहा है रेस्टोरेंट, क्यों भर रहा है? क्योंकि उसने डायरेक्टली कुछ इनकम अर्न किया है, बराबर है, directly it has earn some income, 200 रुपये उसने हमसे कमाया है, उसमें से वो अपने एक्सपेंसेस वगैरह माइनस करेगा, वो कुछ अमाउंट एक प्रॉफिट दिखाएगा, उसके ऊपर उसको टैक्स भरना है। कहना है इसे डायरेक्टली उसने कुछ कमाया है, इसके लिए उसके ऊपर वो टैक्स भर रहा है, इसीलिए this type of tax, this is the income tax that that person is paying, and ये income tax can we also call it, call it as a direct tax, ठीक है। अब देखो, अब दूसरे एंगल से सोचने का कोशिश करो, ठीक है। ये रेस्टोरेंट है, कस्टमर आया रेस्टोरेंट में और उसने ये पाव भाजी ऑर्डर की 200 रुपया की, ठीक है। अभी रेस्टोरेंट क्या करता है, ये 200 रुपीज़ जब कस्टमर को चार्ज करता है, तब इसके साथ में ही लेट्स से उसने जीएसटी चार्ज किया एट द रेट ऑफ 5%, ठीक है। अब इसके ऊपर जब उसने 5% चार्ज किया तो अपने बिल में तो 210 लिख कर आया, ठीक है, और हमने उसको 210 रुपये निकाल के दे दिए। अभी यहाँ पे एक चीज समझने का कोशिश करो, रेस्टोरेंट ने हमसे फूड का भी पैसा लिया, पर प्लस रेस्टोरेंट ने हमसे जीएसटी भी लिया, ठीक है। कस्टमर का टोटल आउटफ्लो 210 रुपये हो गया, रेस्टोरेंट को 210 रुपया मिले, जिसमें से 200 रुपया तो वो अपने पॉकेट के अंदर रख लेगा, पर ये 10 रुपए का क्या होने वाला है, ये जो जीएसटी है 10 रुपए का, इसका क्या होने वाला है? तो यस, ये रेस्टोरेंट ये टैक्स भरेगा जाके, रेस्टोरेंट जाके ये टैक्स भरेगा टू द गवर्नमेंट, ठीक है। अभी समझने का कोशिश करो ना, ये डायरेक्ट टैक्स है या फिर ये इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। अभी आपको होल, अ, हाफ हार्टेडली तो आपको आंसर पता है कि मैम ये इनडायरेक्ट टैक्स है, बट ये इनडायरेक्ट टैक्स क्यों है? रेस्टोरेंट ये डायरेक्टली अपने इनकम के ऊपर भर रहा है, और दूसरी बात, क्या रेस्टोरेंट ये भर रहा है या कस्टमर इसको भर रहा है? कैन वी से ये तो अमाउंट जो चार्ज किया हुआ है ये तो कस्टमर से चार्ज किया हुआ है। अच्छा ठीक है, तो ultimate payer, ultimate payer of GST और the person who is bearing the burden, okay, जो ये इस चीज का बोझा उठा के रखा हुआ है ये टैक्स का, वो तो कस्टमर है।
ठीक है, अब कस्टमर के लिए वो 200 रुपया इनकम है कि 200 रुपया एक्सपेंस है? कस्टमर के लिए मैं पूछ रही हूँ, कस्टमर के लिए तो इट इज एन एक्सपेंस। ठीक है, अब कस्टमर के लिए जब ये एक्सपेंस है, एक्सपेंस के ऊपर कस्टमर टैक्स भर रहा है। अरे इनकम के ऊपर टैक्स भरते हैं तो उसको इनकम टैक्स बोलते हैं, वो डायरेक्ट टैक्स होता है। ठीक है, लेकिन एक्सपेंस के ऊपर कुछ भी कंज्यूम करते वक्त, ओके, गुड्स कंज्यूम करते वक्त या फिर सर्विसेज कंज्यूम करते वक्त, okay, let's say for example ये एसी रिमोट है, ये मैं परचेज कर रही हूँ, ये परचेज करते वक्त मतलब मैं कुछ गुड्स खरीद रही हूँ, ये खरीदते वक्त भी मैं कुछ टैक्स भर रही हूँ। पहली बात तो ये मेरा खर्चा है और खर्चे के ऊपर मैं टैक्स भर रही हूँ। ठीक है, so such a type of tax, such a type of tax is called as what? Such a type of tax is called as indirect tax. और can we also say, can we also say a tax that we are paying on our consumption. ठीक है, हम कुछ भी कंज्यूम कर रहे हैं, हम गुड्स कंज्यूम करने दो, हम सर्विसेज कंज्यूम करने दो, उसके ऊपर खर्चा के साथ साथ, खर्चे के साथ साथ हमने और 10 रुपया दिया टैक्स के फॉर्म में। So such a tax is called as indirect tax. And हमेशा ध्यान रखना, आपका जो डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है, वो डायरेक्ट इंपैक्ट करता है on the person who is earning. क्या कहा मैंने? वो डायरेक्ट इंपैक्ट करेगा on the person who is earning. लेकिन, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स का क्या होने वाला है? इनडायरेक्ट टैक्स उस पर्सन को अफेक्ट करेगा, the person who is ultimately consuming. ठीक है, जो कंज्यूम कर रहा है ना उसके ऊपर इनडायरेक्ट टैक्स का बर्डन आएगा। अभी देखो यहाँ पे बर्डन आया कस्टमर के ऊपर, ठीक है, कस्टमर ने 200 रुपया पाव भाजी के दिए वो तो ठीक है, लेकिन कस्टमर ने साथ में 10 रुपया का टैक्स भी भरा in the form of GST. Customer ने डायरेक्टली जाके गवर्नमेंट को दिया या फिर कस्टमर ने रेस्टोरेंट को दिया? कस्टमर ने रेस्टोरेंट को दिया। अब रेस्टोरेंट वो 10 रुपए का क्या करने वाला है? रेस्टोरेंट जाके वो 10 रुपए देगा टू द गवर्नमेंट। समझ रहा है इतना? ठीक है, तो ये एक बेसिक तरीका हो गया जो आप डे टू डे में करते हो। ठीक है, डे टू डे में हम शॉपिंग के लिए जाते हैं, हम डे टू डे में खाने पीने के लिए बाहर जाते हैं, तो आप कुछ तो अमाउंट एक्स्ट्रा भरते हो as GST, and this is how it flows to the government. ठीक है, ये तो आपने नॉर्मली कुछ देखा होगा। अभी जीएसटी आपको तो अच्छे से पता ही होगा वैसे। अभी ये जीएसटी जब पिक्चर में आया था, पहली बात तो ये ओल्ड लॉ है कि कंपेरेटिवली न्यू लॉ है? Comparatively this is a new law. ठीक है, ये आया था आपका ईयर 2017, 2017 से ये एप्लीकेबल हो गया था इंडिया में। ओके, पूरे देश भर में this law was made applicable. तो can we say comparatively this is a new law? Yes. अच्छा, अभी आज के दिन अगर आप कोई भी मंथ का, ठीक है, न्यूज़पेपर उठा के देखो, कोई भी फाइनेंस न्यूज़पेपर उठा के देखो, इकोनॉमिक टाइम्स उठा के देख लो, या कोई भी दूसरा न्यूज़पेपर अगर आप उठा के देखोगे जिसमें थोड़ी फाइनेंस रिलेटेड न्यूज़ रहती है, आप देखोगे महीने भर, महीने दर महीने, मतलब एवरी मंथ ऑन मंथ आपको वहां पे दिखेगा GST कलेक्शन रिकॉर्ड हाई पर है, GST कलेक्शन इतना हो गया, इतना लाख रुपीस हो गया, इतना लाख करोड़ रुपीस हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ऐसा आपने कुछ ना कुछ न्यूज़ देखा होगा, सुना होगा, पढ़ा होगा कहीं ना कहीं। मतलब एक बात बताओ, GST कैन we से गवर्नमेंट के लिए बहुत बड़ा रेवेन्यू सोर्स हो गया। ओके, बहुत ही बड़ा गवर्नमेंट के लिए क्या हो गया, बहुत ही बड़ा रेवेन्यू सोर्स हो गया। अब गवर्नमेंट को पता चल गया भाई इसके बिना तो काम चलना नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात आपको पता है, ये गवर्नमेंट का ना आज नहीं पता चला है, ये गवर्नमेंट को सदियों से पता है कि डायरेक्ट टैक्स तो हमको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि बंदा इंडिया में बैठा है, बंदा इंडिया से अगर कुछ कमा रहा है तो हम उसको छोड़ने नहीं है, ठीक है, हम उससे कुछ ना कुछ इनकम, अ, टैक्स वसूलने ही वाला है। प्लस अगर सामने वाले ने कुछ भी पैसा बचाया है, सामने वाले ने कुछ भी पैसा सेव किया है, पैसा सेव करने के बाद में अगर वो उस पैसे को खर्चा कर रहा है, ठीक है, गुड्स खरीद रहा है, सर्विसेज खरीद रहा है, तो भाई हम उससे भी उसका टैक्स लेंगे। And that tax will be called as what, that, that tax will be called as, that tax will be called as your indirect tax, ठीक है। अभी GST तो आया आपका 2017 से, तो मैम क्या उसके पहले गवर्नमेंट इनडायरेक्ट टैक्सेस से कोई रेवेन्यू नहीं कमाती थी क्या? कमाती थी ना, उसके पहले भी तो दूसरे लॉस थे आपके पिक्चर में, ठीक है। बिफोर 2017 आपके पास में अलग-अलग लॉस थे, आपको कुछ ना कुछ आइडिया होगा ना, कुछ ना कुछ हिंट होगा कौन से लॉस थे बिफोर, uh, 2017। आपने सुना होगा स्टेट गवर्नमेंट ने एक टैक्स लाया था called as VAT, value added tax. Okay, similarly, similarly central government ने सर्विसेज के ऊपर टैक्स लाया था कॉल्ड एज सर्विस टैक्स, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग पे एंड फैक्ट्री से गुड्स निकालने पे there was a tax called as excise duty, बराबर है। ये आपके एकदम मेन तीन मेजर टाइप के टैक्सेस थे। उसके अलावा भी फलाना ढिकाना एक्सेट्रा उन्होंने अलग-अलग टाइप के टैक्सेस निकाले थे, बट ये तीन आपके एकदम मेजर टैक्स थे, ठीक है। वैट लेकर आया था actually state government. State government बोलता है sale of goods, sale of goods के ऊपर हमको वैट चाहिए, ठीक है भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर अच्छा, ये उन लोग ने बोला अगर इंट्रा स्टेट होगा तब उन लोगों ने बोला था अगर विद इन द सेम स्टेट ही अगर आप सेल कर रहे हो तो हमको वैट लगाना। फिर सवाल खड़ा हुआ, अच्छा अगर इंटर स्टेट सेल हुआ तो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, मैं महाराष्ट्र में बैठी हूँ, महाराष्ट्र से मानो गुजरात में सेल हुआ तो फिर कौन सा आएगा? तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बीच में कूद के बोला कि सीएसटी एप्लीकेबल हो जाएगा, सेंट्रल सेल्स टैक्स एप्लीकेबल कर दो, ठीक है। फिर उसके बाद में आई सर्विसेज की बारी। अभी उन लोगों को पता चला धीरे धीरे लोग प्राइमरी सेक्टर से लेके टर्शरी सेक्टर पे जाते जा रहे हैं, ठीक है। टर्शरी सेक्टर मतलब जहाँ पे सर्विसेज वगैरह बहुत ज़्यादा चल रही है आजकल, सर्विस प्रोवाइडर्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, तो उन्होंने बोला हमको सर्विसेज के ऊपर भी टैक्स लगाना है, तो सर्विसेज के ऊपर वो लोग सेंट्रल गवर्नमेंट तब सर्विस टैक्स लेकर आ गया। अच्छा, फिर अगर आप कुछ मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो तो फिर उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगेगा। फैक्ट्री से अगर आप कुछ गुड्स बाहर निकाल रहे हो तभी भी एक्साइज ड्यूटी लगेगा। तो फिर उन लोग ने डिवाइड किया कि दो टाइप के एक्साइज ड्यूटी लगेंगे, एक तो स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगेगा और दूसरा सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगेगा। ठीक है, state excise duty, central excise duty by central government, state government, जो भी है रिस्पेक्टिवली उन्होंने बोला ये सारे टैक्सेस। अभी ये सारे टैक्सेस आपके बेसिकली ऑलरेडी एग्जिस्टिंग थे एंड ये सारे आपके टाइप ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस थे। ओके, ये आपके पूरे के पूरे टाइप ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस थे। फिर उसके बाद में स्लोली स्टेडीली टू ईयर 2000 से ये सब चर्चा शुरू हुई और फिर तब के जो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने ये कंसेप्ट लाया, उन्होंने बोला हमको एक टैक्स लेकर आना चाहिए, हमको जीएसटी करके एक टैक्स लेकर आना चाहिए। कौन से ईयर में उन्होंने इंट्रोड्यूस किया? उन्होंने इंट्रोड्यूस किया इन द ईयर 2000। ओके, फिर स्लोली स्टेडीली करते कराते करते कराते हम हंसते खेलते पहुंच गए इन द ईयर 2017। ईयर 2017 में जब हम पहुंचे फाइनली यहाँ पे आपका जीएसटी वाज मेड एप्लीकेबल। ठीक है, तो मैंने आपसे ये सवाल पूछा था कि क्या पहले जीएसटी से पहले दूसरे टैक्सेस नहीं थे क्या? तो आंसर इज जीएसटी के पहले दूसरे टैक्सेस थे, क्यों नहीं थे? ठीक है, ये सारे के सारे आपके दूसरे वाले टैक्सेस थे। अब उन लोग ने एक तरह से बोल दिया है कि ये वाले टैक्सेस विल गेट सबस्यूम। क्या बोला मैंने? All these taxes will get subsumed, मिलजुल जाएंगे, गोल मटोल हो जाएंगे, ये सारे के सारे एक साथ में आ जाएंगे और एक नया लॉ पिक्चर में आ जाएगा कॉल्ड एज जीएसटी। ठीक है, अभी देखो गवर्नमेंट ऐसे ही तो नहीं बैठे थे कि चलो यार कुछ तूफानी करते हैं, ऐसे तो नहीं था। ठीक है, गवर्नमेंट को भी कुछ नया लेकर आना था। ठीक है, अभी गवर्नमेंट को अगर कुछ नया लेकर आना था तो एवं ही तो नहीं ले आएंगे, बराबर है। पुराने वाले लॉ के अंदर कुछ ना कुछ डेफिशिएंसीज थे, ओके, कुछ ना कुछ लूप होल्स थे जिसके वजह से गवर्नमेंट को न्यू वाला लॉ लेकर आने का, ठीक है, तो वो, वो पर्पस के लिए गवर्नमेंट ने कुछ डेफिशिएंसीज वगैरह आइडेंटिफाई की और बोला कि इसके लिए हमको रेडिकल चेंज करना पड़ेगा, पूरा बोलते ना रूट से, रूट से हमको पूरा का पूरा चेंजेस करना पड़ेगा। ठीक है, अभी सबसे बड़ा चीज़ क्या था पता है? सबसे बड़ा चीज़ यहाँ पे पहले कैसा होता था ना, अगर कुछ भी, सबसे पहले तो हमको जाके अपना कॉन्स्टिट्यूशन देखना पड़ता है। अगर कभी भी कुछ नया लॉ लेकर आना है तो हमको है ना कॉन्स्टिट्यूशन देखना पड़ता है। तो अभी जब हम 2000 या 2017 के पहले, अगर मैं बोलूँ 2017 के पहले अगर हम जाके कॉन्स्टिट्यूशन देखते हैं ना, तो वहाँ पे कैसा था पता है, इतने सारे लॉज थे, ओके, इतने सारे लॉज बने हुए थे आपके ये वैट, सीएसटी, ये सबको लेके, और हर गवर्नमेंट अपनी अपनी चला रहा था। ठीक है, वैट आया तो बोलता है सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में पावर्स है, सर्विस टैक्स आया तो बोलता है सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में पावर्स है, तो स्टेट का क्या टाई टाई फिश। ठीक है, सीएसटी आया वो तो भाई अलग ही डिस्टॉर्शन था, अलग ही प्रॉब्लम था। ठीक है, एक्साइज ड्यूटी उसमें भी अलग इश्यूज थे। और कुछ पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में थे, कुछ पावर्स स्टेट गवर्नमेंट के पास में थे, रिस्पेक्टिव लॉ के पावर्स रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट के पास में थे। तो सबसे पहले तो इन्होंने बोला अगर हमको ये सारी चीज़ें कंबाइन करके वन नेशन वन टैक्स के टूवर्ड्स अगर हमको जाना है तो सबसे पहले तो हमको अगर वन नेशन है, हमारा भारत महान, अगर हमारे पास में वन नेशन है तो उसका एक टैक्स होना चाहिए। तो इसके लिए हमको सबसे पहले ना कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ने तो पावर्स दिया हुआ था कि वैट स्टेट गवर्नमेंट लगाएगा, सर्विस टैक्स सेंट्रल गवर्नमेंट लगाएगा। अब इतने सारे टैक्सेस तो नहीं रहने वाले। तो सबसे पहले तो जीएसटी लॉ लाने से भी पहले हमको सबसे पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करने पड़े। तो गवर्नमेंट को ये बात समझ में आ गई कि हाँ भाई, अगर हमको सब कुछ सेंट्रलाइज्ड रखना है और मतलब बेसिकली हमको पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को भी देने हैं, स्टेट गवर्नमेंट को भी देने हैं जीएसटी के अंदर भी, तो भी हमको सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन में तो चेंजेस करने की ज़रूरत है ही है, उसके बिना काम नहीं चल सकता। तो धीरे धीरे they started moving toward that step, ठीक है, कि भाई अभी कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना है तो चलो लेट्स मूव टुवर्ड्स इट। अभी लेकिन फिर वापस वही है, ठीक है, अभी गवर्नमेंट है, ठीक है, गवर्नमेंट में हम सबको तो खुश रख नहीं सकते, ठीक है, गवर्नमेंट में हर मिनिस्टर हर लेवल पे तो हम सबको खुश रख नहीं सकते। तो उन लोग ने बोला ठीक है ना, मेजोरिटी सिस्टम पे हम वर्क करेंगे, डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है, पब्लिक ने चूज करके गवर्नमेंट बनाई है, वो गवर्नमेंट के अंदर मेजोरिटी लोगों ने भी जीएसटी अप्रूव कर दिया, जीएसटी का बिल वगैरह पास कर दिया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम जीएसटी को ले आएंगे। ये उनका थॉट प्रोसेस था। पर फिर जो लोग ऑब्जेक्ट कर रहे थे, ठीक है, जो लोग ऑब्जेक्ट कर रहे थे, हमने उनको पूछा भाई तुमको तकलीफ क्या है, तकलीफ क्या है तुमको, ओके। तो फिर वो लोग अपना एक्स वाई जेड रीजंस देने लगे। पता है एक वो फियर होता है ना, कुछ नया आने वाला होता है तो वो कैसा होगा, तो वो हम समझ पाएंगे क्या, वो हमारे देश के लिए अच्छा रहेगा कि नहीं रहेगा, ओके, उससे किसी का भला होगा कि नहीं होगा, ये सारी चीज़ें लोगों के दिमाग में घूमने लग गई। तो फिर उसके बाद में government try to prove the opposition कि भाई पुराने वाले लॉ के अंदर कुछ कमियां हैं, ठीक है, पुराने वाले लॉ के अंदर कुछ डेफिशिएंसीज है जो हमको मीट करनी पड़ेगी। तो उन्होंने पूछा अरे भाई क्या डेफिशिएंसी है, तुम बताओ तो सही पुराने वाले लॉ के अंदर, ठीक है, जो अपोजिट में बैठे रहते हैं ना, जो हर चीज के लिए नो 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 करते रहता है, उन्होंने पूछा कि क्या डेफिशिएंसी है जो तुमको ये नया लॉ लेकर आने का। तो हमने उनको समझाने की कोशिश की कि क्या डेफिशिएंसी है, ठीक है। तो कुछ कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देती हूँ, बाकी तो हम जब चैप्टर शुरू करेंगे तब मैं आपको बता दूंगी। अभी जैसे कुछ कुछ चीज़ें थी, कुछ कुछ क्या बोलते हैं उसको, गुड्स थे या फिर कुछ कुछ सर्विसेज थे, ठीक है, जिसमें ना क्लैरिटी नामक चीज़ ही नहीं थी। अभी क्लैरिटी नामक चीज़ ही नहीं थी मतलब क्या, मतलब कि वो गुड्स है या फिर वो सर्विसेज है, मैम क्या ये क्लासीफाई करना ज़रूरी है कि कोई भी अगर एक ट्रांजैक्शन हो रहा है कि वो तो वो गुड्स है कि सर्विसेज है, क्या ये क्लासीफाई करना ज़रूरी है? हाँ भाई हाँ, हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि पुराने वाले रेजिम में अगर गुड्स था तो उसके ऊपर वैट या सीएसटी लगेगा, ठीक है। मानो अगर वो इंट्रा स्टेट ही था तो वैट लगेगा, और अगर वैट लगेगा तो रेवेन्यू वो स्टेट गवर्नमेंट को जाएगी। अच्छा, और अगर वो सर्विसेज है तो उसके ऊपर सर्विस टैक्स लगेगा, और अगर उसके ऊपर सर्विस टैक्स लगेगा तो वो रेवेन्यू सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगी। तो पुराने वाले कोई कोई चीज़ों में ना उसके ऊपर क्लैरिटी नहीं थी, तो क्लैरिटी नहीं थी तो पता है कोई कोई आइटम्स के ऊपर क्या होता था, वैट भी लगता था, सर्विस टैक्स भी लगता था। हे भगवान, वैट भी लग रहा है, सर्विस टैक्स भी लग रहा है, ठीक है। देखो अभी आप रेस्टोरेंट वाले के पॉइंट ऑफ व्यू सोचो, मानो वो बिल के अंदर वैट भी लगा के दे रहा है, वो पाव भाजी मानो वो वैट भी लगा के दे रहा है और सर्विस टैक्स भी लगा के दे रहा है, उसका कुछ नहीं जाने वाला, जो जाएगा वो हमारा जाएगा, कस्टमर का जाएगा। बिकॉज कस्टमर दो सौ रुपए के तो वो पाव भाजी खरीद रहा है, प्लस उसके ऊपर वो वैट भी भरेगा, प्लस उसके ऊपर वो सर्विस टैक्स भी भरेगा। भाई अल्टीमेटली उसका पाव भाजी पचेगा तब तक तो वो ऑलरेडी हाइपरटेंशन में रहेगा कि उसने मानो फॉर एग्जाम्पल पचास रुपए तो उसने टैक्स दे दिया, ठीक है। तो एक तो ये प्रॉब्लम था पुराने वाले लॉ के अंदर, क्लैरिटी नामक चीज ही नहीं था कोई कोई चीज़ों में, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात, जब है ना एक्साइज ड्यूटी लगता था, अब पहली बात तो एक्साइज ड्यूटी कब लगता था, एक्साइज ड्यूटी कब लगता था? एक्साइज ड्यूटी लगता था आपके मैन्युफैक्चरिंग के टाइम, ठीक है। और उसके बाद में मैन्युफैक्चर करके आप आगे वो गुड्स को बेचोगे भी तो सही ना, तो बेचोगे तब उसके ऊपर वैट भी लगेगा, ठीक है। अभी मैं आपको इसका एक मैथमेटिकल एग्जाम्पल देके समझाती हूँ कि ये एक्साइज ड्यूटी हमारे ऊपर बर्डन क्यों था, ठीक है। Let's take the example of central excise duty, ठीक है। Let's take the example of central excise duty, मतलब ये रेवेन्यू जाना है सेंट्रल गवर्नमेंट को, और अगर आप उसको बाद में बेचोगे तो वैट लगेगा और वैट रेवेन्यू जाना है स्टेट गवर्नमेंट को। अभी एग्जाम्पल सुन लो, ठीक है, एकदम बेसिक सा एग्जाम्पल ले रहे हो। लेट्स से आपने कुछ गुड्स मैन्युफैक्चर किया, वो मैन्युफैक्चर करने के बाद में उसका कॉस्ट आया सौ रुपया, ठीक है, कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग ले लेते हैं, दैट इज हंड्रेड रुपीज, प्लस जब आप उसको उसको मैन्युफैक्चर करते हो तब उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगता है, ठीक है। अभी इसके ऊपर जब एक्साइज ड्यूटी लगा, चलो मान लेते हैं, एकदम रफ मैं ले रही हूँ, ठीक है, मान लेते हैं excise duty is at the rate of ten percent, तो उसके ऊपर दस रुपया लग गया, टोटल मेरा प्राइस हो गया एक सौ दस रुपया, ठीक है। ये दस रुपये तो मेरे पॉकेट में जाना नहीं है, तो गवर्नमेंट को जाना है, ठीक है। अभी ये एक्साइज ड्यूटी लग के मेरा वैल्यू हो गया हंड्रेड एंड टेन। अभी इसके ऊपर, इसके ऊपर मानो मैंने थोड़ा प्रॉफिट ऐड किया, ठीक है, मानो इसके ऊपर मैंने फोर्टी रुपीज का प्रॉफिट ऐड किया। नॉर्मल है, मैन्युफैक्चर करेंगे कॉस्ट लगेगा तो प्रॉफिट तो ऐड करना ही होगा, ठीक है। प्रॉफिट ऐड करके मेरा कॉस्ट ऑफ सेल्स हो गया, कॉस्ट ऑफ सेल्स होना होगा ना, जस्ट बेचने से पहले तक का कॉस्ट हो गया मेरा डेढ़ सौ रुपया, ठीक है। अब इसको बेचेंगे तो वैट तो लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। वापस हाँ, ये जो भी मैं रेट्स ले रही हूँ एकदम इमेजिनरी रेट्स है, ठीक है। अभी मानो इसके ऊपर वैट हो गया टेन परसेंट, तो वैट लग गया पंद्रह रुपया, टोटल सेल्स वैल्यू हो गया वन सिक्सटी फाइव रुपीज। ये नॉर्मल मैथमेटिक्स आपको समझ में आ रहा है यहाँ तक, ठीक है। अभी ये इस हिसाब से ये वर्किंग हो गई। अभी इसमें, अभी इसमें टैक्स गवर्नमेंट को कैसे जाएगा, ठीक है, इसमें गवर्नमेंट को टैक्स कैसे जाने वाला है वो समझता है। अभी गवर्नमेंट एक्चुअली यहाँ पे ले लिया एक्साइज ड्यूटी दस रुपए का, ठीक है, और दूसरा गवर्नमेंट के पास में वैट चला गया पंद्रह रुपए का, टोटल प्राइस हो गया पच्चीस रुपए, टोटल टैक्स अमाउंट हो गया पच्चीस रुपए, ठीक है। अभी गवर्नमेंट का क्या कहना है, अभी आप मेरे को एक चीज बाइफर्केट करके बताओ, ये जो पंद्रह रुपया आया, टेन परसेंट जो आया, वो किस किस के ऊपर आया, ठीक है। ये एक तरह से, चलो अगर मैं आपको इसका बाइफर्केशन करके बताऊं, एकदम सिंपल बाइफर्केशन, ठीक है, ten percent of one fifty is equal to fifteen rupees, ठीक है। अभी इसमें से ये वन फिफ्टी बना कैसे, तो वन फिफ्टी बना कॉस्ट हंड्रेड रुपीज से, उसके ऊपर टेन परसेंट आ गया दस रुपया, तो वही आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद में एक्साइज ड्यूटी लगा, एक्साइज ड्यूटी कितना लगा, दस रुपया लगा, उसके ऊपर भी टेन परसेंट आ गया, मतलब एक रुपया आ गया। और फिर उसके बाद में, और फिर उसके बाद में प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट हमने लगाया चालीस रुपया, तो चालीस रुपए के ऊपर एट द रेट टेन परसेंट चार रुपया आपका वो हो गया वैट। तो इस तरीके से कैन वी से मेरा पंद्रह रुपया का वैट ये हो गया। अभी इसमें, इसमें प्रॉब्लम किधर है, इसमें प्रॉब्लम किधर है, कैन वी से, चलो प्रॉफिट के ऊपर लगाया वो तो समझ में आता है, ठीक है, प्रॉफिट के ऊपर टैक्स लगेगा वो समझ में आता है। अभी आपने ये देखा एक्साइज दस रुपया के ऊपर दस परसेंट लगा एक रुपया, ये तो प्रॉब्लम ही है ना। क्यों ये प्रॉब्लम है? अरे भाई ये तो टैक्स था ना, एक्साइज ड्यूटी तो टैक्स था, और टैक्स के ऊपर वैट लग गया, मतलब टैक्स के ऊपर टैक्स लग गया, टैक्स के ऊपर टैक्स लग गया, मतलब एक के ऊपर एक लगते जा रहा है, बोझा बढ़ते जा रहा है, ठीक है। This is called as cascading effect. What did I say? This is called as cascading effect. तो एक तो ये प्रॉब्लम है, ये नहीं होना चाहिए था। दूसरी बात, क्या ना इसे, ये जो सौ रुपए का कॉस्ट है इसके ऊपर ऑलरेडी एक्साइज लगा दिया ना भाई तुमने ये दस टका, तो वापस से उसके ऊपर वैट लगाने का क्या पर्पस हो गया? तो कहना इसे वापस से एक ही, एक ही सौ रुपए के ऊपर मल्टीपल टैक्सेस लगते जा रहे हैं, एक ही सौ रुपए के ऊपर मल्टीपल टैक्सेस लगते जा रहे हैं।
तो अभी इसमें एक्चुअली तो लगना चाहिए था केवल चार रुपया, लेकिन चार रुपए के बजाय टोटल लग गया पंद्रह रुपया। ये हमने पूरा का पूरा बाइफर्केशन करके ऑपोजिशन को दिखाने का कोशिश किया, देख भाई ये प्रॉब्लम है, ठीक है। अभी इस वजह से एक्चुअली पता है गवर्नमेंट को कितना जाना चाहिए था। एक्चुअली ये दस रुपए एक्साइज हमको समझ में आता है, वो गया चलेगा, ठीक है। और ये जो प्रॉफिट है ना चालीस रुपया, इसके ऊपर तुम सिर्फ वैट ले लो चार रुपया का, वहां तक हमको समझ में आता है। मतलब एक्चुअली दस रुपया प्लस चार रुपया, टोटल चौदह रुपए का टैक्स गवर्नमेंट को जाना चाहिए था, बट एक्चुअली कितना चला गया, एक्चुअली पच्चीस रुपया चला गया। इस वजह से कहना इसे अल्टीमेटली कस्टमर के पॉकेट को मार पड़ी। ओके, उसके घर पे जो गुड्स का वैल्यू आ रहा है वो तो बहुत कम आ रहा है, but ultimately he is ending up paying one sixty five rupees in all, जबकि गुड्स का वो वैल्यू ही नहीं बनता। समझ में आ रहा है इतना? ठीक है। अभी कुछ लोगों ने बोला कि एक काम करो ना, जब आप ये वैट पे कर रहे हो ना पंद्रह रुपए का, तब आप उसमें से दस रुपया माइनस करके भर दो। मैम मतलब क्या? मतलब ये जो वैट आप भर रहे हो, जो आपका सेल्स के ऊपर का जो टैक्स है, उसके सामने आपने ऑलरेडी गवर्नमेंट को जो टैक्सेस भर दिया है उसका सेट ऑफ ले लो। तो यहाँ पे गवर्नमेंट लड़ने के लिए खड़े हो गए। क्यों गवर्नमेंट लड़ने के लिए खड़े हो गए? ये जो एक्साइज ड्यूटी है दस रुपए का, ये किसके पॉकेट में गया? Central government. ये पंद्रह रुपए किसके पॉकेट में जाने वाला है? State government. तो क्या वो लोग सेट ऑफ करने देंगे? नहीं, बोलेंगे इंडिविजुअल रेवेन्यूज है तो ये तो हमारे पॉकेट में ही जाना चाहिए। आ रही है बात समझ में? ठीक है। तो ये कुछ, ठीक है, सब नहीं बोला मैंने, ये कुछ डेफिशिएंसीज थी पुराने वाले लॉ के अंदर। तो मैम ये एक्चुअली होना कैसे चाहिए था? मैम ये एक्चुअली होना कैसे चाहिए था? ये होना ऐसा चाहिए था जहां पे we are saying cost of the goods is equal to hundred rupees plus मानो उसने वैल्यू एडिशन किया, मतलब प्रॉफिट लगाया, प्रॉफिट उसने लगाया चालीस रुपए का, टोटल अमाउंट हो गया वन फोर्टी रुपीज। वन फोर्टी के ऊपर सीधा जीएसटी लगा दो ना, एट द, हम सेम रेट्स ले रहे हैं, ओके, जीएसटी लगा, लगा दो ना एट द रेट ऑफ टेन परसेंट, तो चालीस रुपया होगा और टोटल अमाउंट यहाँ पे आपका हो जाएगा one hundred and fifty four. And government के पॉकेट में कितना टैक्स गया? गवर्नमेंट के पॉकेट में चौदह रुपए का टैक्स गया, सेम चौदह जो जाना चाहिए था पुराने वाले रेजिम के अंदर भी, पर पुराने वाले रेजिम में दो प्रॉब्लम आ गई, एक तो मल्टीपल टैक्सेस की प्रॉब्लम आ गई, दूसरा, दूसरा टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम आ गई, दैट इज कैस्केडिंग इफेक्ट। उस वजह से गवर्नमेंट को जा रहा था पच्चीस रुपया, जबकि जाना चाहिए था चौदह रुपया। तो गवर्नमेंट ने बोला हमको ऐसा करना चाहिए, दैट इज हमको टोटल वैल्यू के ऊपर टैक्स लेना चाहिए ताकि डबल डबल टैक्स ना हो।
आ रही है बात समझ में? ठीक है, तो ये कुछ डेफिशिएंसीज थे जो हमने हाईलाइट किया, जो अपना जीएसटी का काउंसिल था या फिर जो आपका कमेटी था जो जीएसटी इम्प्लीमेंटेशन के पीछे पड़ा हुआ था, ये उसने अपोजिशन को समझाने की कोशिश की कि देखो भाई ये दिक्कतें हैं, इस वजह से हमको जीएसटी लेकर आना। आ रही है बात समझ में? ठीक है, चलो यहाँ तक समझ में आ रहा है बेसिक। ठीक है, अभी देखो ये सब हुआ वगैरह वगैरह, उसके बाद में कब से हमने मेहनत शुरू की थी इसके ऊपर, गवर्नमेंट ने मेहनत इसके ऊपर शुरू की थी फ्रॉम द ईयर 2000, लेकिन उसके बाद में टिल द स्टार्ट ऑफ 2014 इसके ऊपर कुछ खास एक्शन नहीं हुआ। ओके, उसके ऊपर कुछ भी खास एक्शन नहीं हुआ। ठीक है, इंट्रोड्यूस वगैरह किया, आ, कोशिश करने की, जीएसटी लाने की कोशिश वगैरह की। ठीक है, उन लोगों को इंट्रोड्यूस करना था 2010 में, एक बार अनाउंस भी कर दिया कि फर्स्ट अप्रैल 2010 से जीएसटी लागू हो जाएगा, पर कुछ खास लॉ बन नहीं पाया। ठीक है, या फिर हम जो पर्पस मीट करने की कोशिश कर रहे थे वो पर्पस मीट ही नहीं हो पा रहा था। ठीक है, फिर उसके बाद में 2014 के अंदर हमारी सरकार बदली। ठीक है, तब से इंडिया के भाग बदले। अभी 2014 में फाइनली जब गवर्नमेंट आई, गवर्नमेंट को पता था कि उनको ये चीज़ लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सो 2014 से इसके ऊपर एकदम से धमाका या फिर एकदम से एक्शन शुरू हो गया। और सबसे पहले गवर्नमेंट ने रियलाइज़ किया, ठीक है, सबसे पहले गवर्नमेंट ने रियलाइज़ किया कि हमको है ना सबसे पहले जाके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट करना पड़ेगा। अभी क्यों कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हमको जाके अमेंडमेंट करना पड़ेगा, इसका मैं आपको रीज़न समझाती हूँ। पता है अपना इंडिया का जो संविधान है, इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके अंदर अलग-अलग आर्टिकल्स है। जैसे एक्ट के अंदर कैसे अलग-अलग सेक्शंस होते हैं, वैसे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अलग-अलग आर्टिकल्स है। तो एक आर्टिकल, एक आर्टिकल आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर का क्या बोलता है पता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में उसके खुद के पावर्स है to levy the taxes. Central government अपने मन अनुसार टैक्सेस लगा सकता है। फिर स्टेट गवर्नमेंट अपने मन अनुसार टैक्स लेवी कर सकता है। ओके, मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। क्या ना इसे सेंट्रल गवर्नमेंट आपका इनकम टैक्सेस लगाता है, वो पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास में है ही नहीं। ठीक है, वैसे ही सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हिसाब से टैक्सेस लगाता है, जैसे कि हो गया आपका स्टैम्प ड्यूटी हो गया, प्रॉपर्टी टैक्सेस हो गया, म्युनिसिपल, म्युनिसिपल टैक्सेस तो खैर लोकल अथॉरिटी के पास आता है, बट इसी हिसाब से अ, जैसे आपका पहले वैट होता था, तो वैसे स्टेट के पास में अपने खुद के रिस्पेक्टिव पावर्स थे कि वो अपने रिस्पेक्टिवली, रिस्पेक्टिवली वो अपने मन अनुसार टैक्सेस लेवी करता था। पर अब हमको क्या करना था पता है, हमारे जो पुराने वाले जितने भी टैक्सेस थे, ठीक है, फटाफट फटाफट नाम बताते जाओ, ठीक है। देखो अभी आप वीडियो देख रहे हो, ठीक है, तो आपको घर बैठे बैठे भी आपको आंसर्स देना पड़ेगा, तो ही आपको ऐसे लगेगा एज इफ आप लाइव क्लास के अंदर बैठे हुए हो।
ठीक है, आपका हो गया वैट हो गया, सीएसटी हो गया, आपका सर्विस टैक्स हो गया, और कौन सा टैक्सेस था पुराना वाला, या फिर आपका एक्साइज ड्यूटी हो गया एक्सेट्रा। ये सारे के सारे टैक्सेस के पावर्स अलग अलग गवर्नमेंट के पास में था। तो इन्होंने बोला अब तो हमको सब कुछ सबस्यूम करके एक टैक्स के अंदर लाने का है, दैट इज जीएसटी के अंदर लाने का। ठीक है, अभी जीएसटी के अंदर हम ऐसा तो नहीं बोल सकते कि पावर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में रहेगा या फिर पावर सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट के पास में रहेगा। तो उन्होंने बोला हमको है ना, मैं नया टर्म यूज कर रही हूँ, ठीक है, हमको है ना ड्यूअल मॉडल लाना पड़ेगा। हमको ड्यूअल मॉडल लाना पड़ेगा मतलब क्या, हमको पावर्स दोनों को देने पड़ेंगे, मतलब हमको सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पावर्स देना पड़ेगा और दूसरा हमको स्टेट गवर्नमेंट को भी पावर्स देना पड़ेगा। मतलब पता है ये आपका इकलौता ऐसा टैक्स है जिसमें जो सेम टैक्स दो लोग मिलजुल के लगाएंगे। ठीक है, सेम टैक्स आपका सेंट्रल गवर्नमेंट और सेम टैक्स आपका स्टेट गवर्नमेंट लगाने वाला। समझ में आ रहा है इतना? ठीक है, ये हो गया। अभी तो इस चीज के लिए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर तो क्या लिखा हुआ था, सेंट्रल गवर्नमेंट अपना टैक्स लगाएगा, स्टेट गवर्नमेंट अपना टैक्स लगाएगा, मिले जुले वाले पावर्स तो थे ही नहीं। उस वजह से उनको कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना था। ठीक है, अब देखो कॉन्स्टिट्यूशन में अगर अमेंडमेंट करना है ना तो ऐसे नहीं कि हाँ चल ठीक है कर लेंगे, ऐसा नहीं होता अमेंडमेंट। ठीक है, there is a procedure for that. अभी वो प्रोसीजर में जैसे पता है आपका बजट कभी भी आता है, फाइनेंस एक्ट, बजट, बजट को हम फाइनेंस एक्ट बोलते हैं। ठीक है, जब भी आपका बजट आता है ना तब सबसे पहले ना वो बिल के फॉर्म में होता है। क्या कहा मैंने, सबसे पहले वो बिल के फॉर्म में होता है, एक तरह से वो प्रपोज किया जाता है, एक तरह से वो प्रपोज किया जाता है। उसके बाद में जब हमको both the houses of parliament से अप्रूवल मिल जाती है, लोकसभा राज्यसभा से जब हमको अप्रूवल मिल जाती है, तब उसके बाद में है ना वो एक्ट बनता है। अभी सेम चीज आपके कॉन्स्टिट्यूशन के लिए भी एप्लीकेबल है। अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट करना है तो सबसे पहले है ना आपको कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल लाना पड़ेगा। क्या काम है ना, सबसे पहले अपन को कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल लेकर आना पड़ेगा। तो इन लोग सबसे पहले सरकार में आते ही 2014 में मोदी सरकार बनते ही सबसे पहले उन लोग ने लोकसभा के अंदर ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल इंट्रोड्यूस किया। ठीक है, ये हुआ 2014 के अंदर जब उन्होंने लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया। लोकसभा में अपन को अप्रूवल मिल गया, उसके बाद में हमने इसको रखा है राज्यसभा में, सबके सामने पेश किया, राज्यसभा में भी हमको मेजोरिटी अप्रूवल मिल गया। ठीक है, एक बार हमको ये मिल गया, ठीक है, मैं आपको इसके नाम वगैरह एग्जैक्टली बुक से बता दूंगी, पहले कंसेप्चुअली समझते जाओ, फिर हम, मैं आपको बुक्स में भी रेफरेंस दिखाऊंगी, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिन्होंने जब तक बुक में नहीं देखा होता तब तक उनको कॉन्फिडेंस नहीं आता। तो पहले कंसेप्ट समझ लो, मैं आपको सब कुछ बुक से करवाऊंगी, डोंट वरी अबाउट दैट। ठीक है, तो सबसे पहले आपने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल प्रपोज किया, वो प्रपोज किया आपने 2014 में।
लोकसभा में वो 2014 में आपने लोकसभा में पेश किया, ठीक है, उसके बाद में वो लोकसभा में पास हो गया, उसके बाद में वो राज्यसभा में पास हो गया, और उसके बाद में फाइनली ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट बन गया, ठीक है। अब मैं वर्ड एक्ट यूज कर रही हूँ, मतलब ये कच्चा पक्का है, कच्चा कच्चा है कि पक्का पक्का है, ये आपका पक्का पक्का है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट मतलब ये आपका पक्का हो गया। एंड बाय द टाइम ये हुआ ना, तब तक आपका 2016 ईयर आ चुका था, ठीक है। अभी जब तक ये हुआ, ठीक है, तब तक 2016 ईयर आ चुका था। मेहनत शुरू हुई थी 2014 से, ये होते होते 2016 हो गया। अभी 2016 में जब अमेंडमेंट एक्ट पास हुआ, तब गवर्नमेंट को एटलीस्ट ये तो था कि चलो भाई हमने कॉन्स्टिट्यूशन में तो अमेंडमेंट कर दिया, मतलब आधे से ज़्यादा तो रास्ता क्लियर है। फिर उसके बाद में उन्होंने सबसे पहला जो काम किया ना, वो उन लोग ने जीएसटी काउंसिल बनाया, ठीक है। सेम 2016 ईयर में, जैसे ये है ना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट आपका हुआ था अगस्त 2016 में, और फिर उसके बाद में अगले महीने में सितंबर 2016 में इन लोग ने बना दी एक जीएसटी काउंसिल, ठीक है। जीएसटी काउंसिल के अंदर अलग-अलग गवर्नमेंट से मेंबर्स होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट से भी कुछ मेंबर्स होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट से भी कुछ मेंबर्स होते हैं, वो उन लोग ने बना दिया। फिर ये बनाने के बाद में हमने इनको पूरी की पूरी जिम्मेदारी सौंप दी कि भाई अब, अब तुम देखो, सरकार का काम था कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करवा के देना, अब आगे का दिमाग तो रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट को ही लगानी पड़ेगी, ठीक है। जो गवर्नमेंट है who was in charge of finance, ठीक है, या फिर ऐसा कोई गवर्नमेंट जो इन चार्ज था ऑफ टैक्सेशन, अब सारा दिमाग तो उनको ही लगाना है, फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है। तुमने पहले कहा था कि अमेंडमेंट लाओ, अमेंडमेंट लाओ, कॉन्स्टिट्यूशन बदलो, कॉन्स्टिट्यूशन बदलो, सरकार ने वो कर दी, अभी आगे का काम तो तुमको करना है। तो ये सारे के सारे दिमागधारी लोग आके बैठे जीएसटी काउंसिल के अंदर, ठीक है। जीएसटी काउंसिल ने इसके बाद में जीएसटी लॉ प्रपोज किया, ठीक है, जीएसटी लॉ प्रपोज किया। मैंने जीएसटी एक्ट वर्ड यूज नहीं किया, ठीक है, ध्यान रखना, मैंने जीएसटी लॉ वर्ड यूज किया। अभी हम देखेंगे जीएसटी लॉ के अंदर क्या क्या आता है। फिर फाइनली जाके है ना, समवेयर इन अप्रैल 2017 ये जीएसटी लॉ पास हो गया, ठीक है, ये अप्रूव भी हो गया जीएसटी लॉ। जैसे आपका नॉर्मल एक्ट कैसे पास होता है, दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट के अंदर पास होगा और फिर प्रेसिडेंट अपना एसेंट देंगे, ठीक है, ये सब हो गया अप्रैल 2017। तो यहाँ पे जीएसटी लॉ बन गया। फिर उसके बाद में उन्होंने अगले महीने में जाके कुछ जीएसटी रूल्स भी बना दिया, एंड समवेयर इन मई 2017 जीएसटी के रूल्स भी तैयार थे। मतलब हम मोटा मोटी पूरे तैयार हो गए ना। पहले हमारा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर का जो अमेंडमेंट था वो हो गया, उसके बाद में जीएसटी लॉ लेकर आने का था, जीएसटी लॉ बन भी गया, जीएसटी लॉ लेकर भी आ गए, जीएसटी के रूल्स भी लेकर आ गए। तब तक हम पहुंच चुके थे मई 2017।
फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में अभी देखो यहाँ तक का जो भी काम था ना, यहाँ तक का जो भी काम था ये सब किया एक तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। फिर उसके बाद में अब हमको याद आया, अरे भाई जीएसटी हम अकेले तो नहीं लगा सकते, GST central government and state government दोनों मिला जुला के ही लगा सकता है। तो फिर उसके बाद में हमने जाके सारे के सारे स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज को अप्रोच किया एंड हमने उनको बोला भाई आप एडॉप्ट करोगे? तो यूनियन टेरिटरीज बोला भाई हमारे पास में तो चारा ही क्या है, union territories are regulated by the central government, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो ऑलरेडी अप्रूव कर दिया था। तो फिर हम गए स्टेट्स के पास में, स्टेट्स को हमने जाके बोला भाई चलेगा क्या ये जो जीएसटी रूल्स और जीएसटी लॉ बनाए ये सब चलेगा क्या? तो फिर थर्टियथ जून 2017, बेसिकली आपकी जून एंड तक, अगले ही महीना जून एंड तक क्या हुआ पता है आपको, सारे के सारे स्टेट्स, सारे के सारे स्टेट्स सिवाय एक, सिवाय और जम्मू एंड कश्मीर, इसको छोड़ दोगे ना तो सबने हाँ बोल दिया, सबने बोल दिया सर बहुत अच्छा लॉ है, मजा आएगा। अभी मजा क्यों आएगा पता है आपको? पहले कैसा होता था पता है, वैट है ना वो सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट लगाता था, वो रेवेन्यू चलो स्टेट गवर्नमेंट के पास में अभी भी आएगी, लेकिन पता है सर्विस टैक्स है ना वो रेवेन्यू सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता था, और अब तो ये वाला टैक्स जो है वो सर्विसेज के ऊपर भी लगेगा, तो कैन वी से थोड़ा रेवेन्यू स्टेट्स के पास में भी आएगा। देखो रेवेन्यू तो शेयर होने वाला है, ठीक है, लेकिन कुछ तो भाग आया हमारे पास में, ठीक है। सीएसटी जो होता था इंटर स्टेट, वो पहले जाता था सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट, अब स्टेट्स को शायद कुछ उम्मीद है कि शायद हमारे पास कुछ आ जाए, ये सोच के सारे के सारे स्टेट्स ने सिवाय जम्मू एंड कश्मीर उन्होंने मान लिया, ठीक है। तो इन्होंने गवर्नमेंट ने क्या किया, देरी करनी नहीं हमको, लेट करना ही नहीं हमको, अगले ही दिन से बोल दिया फर्स्ट जुलाई 2017 फाइनली, फाइनली इन्होंने बोल दिया आज है हमारे नया लॉ का लॉन्चिंग, एंड आपका जीएसटी वाला लॉ उस दिन पे लॉन्च हो गया। कौन पीछे छूट गया था अब तक? जम्मू कश्मीर पीछे छूट गया। यूनियन टेरिटरीज के पास में तो ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने हाँ बोल दिया तो यूनियन टेरिटरीज को तो मानना ही है। अभी बचा जम्मू कश्मीर, तो उन्होंने तब तक बोला कि ठीक है ना, हम देखते हैं जम्मू कश्मीर क्या करता है क्या नहीं करता है, कितना पावर्स है उसके पास में वो भी हम देख लेंगे। उसके बाद में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, अमित शाह जी ने क्या किया, मोदी जी ने क्या किया, बाकी मिनिस्टर्स ने क्या किया, किसी को कुछ नहीं पता। लेकिन हफ्ते भर के अंदर अंदर, ठीक है, एट्थ जुलाई 2017, ओके, एट्थ जुलाई 2017 जम्मू कश्मीर भी आके बोल दिया हमको मंजूर है, मिठाइयाँ बांटो हमको मंजूर है, ऐसा जम्मू कश्मीर स्टेट ने भी बोल दिया।
समझ में आ रहा है इतना? ठीक है, तो एज ऑन टुडे अगर मैं आपको बोलूं, as on today what is the position? As on today the position is that GST law is applicable to whole of India, including what? Including the state of Jammu and Kashmir. समझ रहा है? एंड उस दिन से लेके आज तक ये journey as it is continue हो रही है। समझ में आ रहा है क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। यस, अच्छा, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की जरूरत क्यों थी वो समझ में आया। पहले रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट के पास में रिस्पेक्टिव पावर्स थे कि वो अपने अपने टैक्सेस लेवी कर सकता है, लेकिन जीएसटी के अंदर हमने सोचा वन नेशन वन टैक्स रहेगा, एक ही टैक्स रहेगा, जीएसटी नामक ही टैक्स रहने वाला है, लेकिन उसको लगाने के पावर्स दो जन को दिए जाए, एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट और दूसरा स्टेट गवर्नमेंट। किसी के साथ में भी ना इंसाफी नहीं होनी चाहिए, किसी को भी ये फीलिंग नहीं आना चाहिए कि हमारे पास में लॉस ऑफ रेवेन्यू हो गया because of introduction of GST. इसके लिए उन्होंने बोला हमको ड्यूअल मॉडल लेकर आना पड़ेगा, ड्यूअल जीएसटी मॉडल लेकर आना पड़ेगा, जिस वजह से इन्होंने सोचा सबसे पहली चीज जो हमको करनी है वो हमको करनी है is constitutional amendment. Constitutional amendment होने के बाद में काउंसिल बनाई, काउंसिल ने लॉज और रूल्स बनाया, लॉज और रूल्स को अप्रूव करवाया, स्टेट्स ने अडॉप्ट कर लिया, उसके बाद में जम्मू कश्मीर ने भी अडॉप्ट कर लिया, और आज के दिन पोजीशन आपकी एकदम से क्लियर है। आई बात समझ में? इतना मैनेजेबल हो पा रहा है? यस, ठीक है, चलो ये आपका एकदम बेसिक था, ठीक है, ये आपका एकदम बेसिक था कि जीएसटी पिक्चर में आया कैसे। अब जितना भी हमने किया है एटलीस्ट मैं आपको उतना बता देती हूँ नोट्स के अंदर से, तो आपको आपके लिए इजी हो जाएगा, मैनेजेबल हो जाएगा, ठीक है। अभी GST in India and introduction, ये आपका एक तरह से पहला चैप्टर है, ठीक है। अभी इसके अंदर देखो क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले indirect tax GST, goods and service tax came into force from first July 2017, ये तो हमको ऑलरेडी पता है। दूसरी बात, GST is a destination based consumption tax. Consumption tax तो हमको समझ में आता है, हमने वो पाव भाजी के एग्जाम्पल में ही देख लिया था। हम कस्टमर को कोई इनकम तो हो ही नहीं रहा था, कस्टमर तो कंज्यूम कर रहा था ना, उसके ऊपर टैक्स भर रहा था, ठीक है। डेस्टिनेशन बेस्ड ये वाला टर्म मैंने आपको अब तक पढ़ाया नहीं है, इसको होल्ड रखना, ठीक है। फिलहाल it is a consumption tax. And now as on today what is the position? As on today the position is it is applicable to whole of India, ठीक है। अभी देखो उसके बाद में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का बात करते हैं। अभी उन्होंने नाम देखना, एवरीवन here pay attention, ठीक है, नाम देखना, constitution 122nd amendment bill 2014, amendment bill लेकर आया था वो लोग, ठीक है, प्रपोज किया था उसको, एंड दैट वाज वन। देखो ये तो हमने अमेंडमेंट किया for the purpose of GST, उसके पहले भी बहुत बार कॉन्स्टिट्यूशन बदला होगा ना, so this is the 122nd bill that was introduced on GST on 19th December 2014। सरकार आई थी जून जुलाई के अंदर, उसके अंदर दिसंबर में इन लोग ने ये बिल को, अ, प्रपोज किया, लोकसभा ने इसको पास कर दिया ऑन सिक्स्थ मई 2015, राज्यसभा ने इसको पास कर दिया third August 2016। Not very important, dates are not very important, conceptually समझते जाओ। सबसे पहले बिल रखा, बिल को लोकसभा ने अप्रूवल दे दी, बिल को राज्यसभा ने अप्रूवल दे दी, एंड फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में subsequent to ratification, ratification is nothing but approval, ठीक है, subsequent to ratification of the bill by more than 50% of the states. देखो लोकसभा और राज्यसभा तो आपके पार्लियामेंट के अंदर आता है ना, और पार्लियामेंट क्या हो गया, पार्लियामेंट एक तरह से आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का हो गया, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट के दोनों हाउसेज ने और पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज ने अप्रूवल दे दिया। उसके बाद में मोर देन 50% ऑफ द स्टेट्स ने भी अप्रूवल दे दिया, बिकॉज यहाँ पे स्टेट्स भी अफेक्ट होने वाले थे ना, उनके पुराने टैक्सेस जाने वाले थे, तो मोर देन 50% ऑफ द स्टेट्स ने भी अप्रूवल दे दिया। उसके बाद में देखो ना, Constitution 122nd Amendment Bill 2014 received the assent of the President on 8th September 2016 and became the Constitution 101 101st Amendment Act 2016, which paved, which showed the way for introduction of GST. मतलब सबसे पहले हमने लोकसभा का अप्रूवल लिया, उसके बाद में हमने राज्यसभा का अप्रूवल लिया, उसके बाद में हमने मेजॉरिटी ऑफ द स्टेट्स का अप्रूवल लिया। ये सब आने के बाद में हम गए हमारे चीफ के पास में, एकदम most important person in our country, that is president के बाद में सबने हाँ बोल दिया। सबने हाँ बोलने के बाद में वो क्या बन गया, वो आपका कॉन्स्टिट्यूशन 101st अमेंडमेंट एक्ट 2016 बन गया, जिससे हमको पता चल चुका था, जिससे हमको पता चल चुका था कि भाई जीएसटी को अब आने से कोई नहीं रोक सकता। समझ रहा था, ठीक है, ये सब हुआ। अब देखो मैं आपको ये इस डायग्राम में से भी समझा देती हूँ, ठीक है। सबसे पहले ईयर 2000 में उन लोग ने कमेटी बनाई जिसमें उन्होंने जीएसटी मॉडल को प्रपोज किया, ये हुआ 2000 में, ठीक है। 2006 में उन लोगों ने अनाउंस कर दिया हम जीएसटी लेकर आ रहे हैं फर्स्ट अप्रैल 2010 से, नहीं हो पाया, ठीक है, सरकार स्टेबल नहीं थी तो नहीं हो पाया। फिर उसके बाद में आए हमारे मोदी जी, 2014 में उन्होंने ये बिल लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया, वो हो गया। फिर उसके बाद में अमेंडमेंट एक्ट पास हो गया, अगस्त सितंबर में वो अमेंडमेंट एक्ट एक तरह से आपका पास हो गया। फिर उसके बाद basically see it is not a one day process, ठीक है, वो होता गया। एंड अगस्त सितंबर में इट फाइनली गॉट डन। सितंबर में हमने, जैसे मैंने आपको बोला, जीएसटी काउंसिल बनाई, जीएसटी काउंसिल ने ये सारे लॉज के लिए प्रपोज किया और उसके बाद में अप्रैल 2017 में आपका जीएसटी रिलेटेड जो भी एक्ट्स थे वो सारे के सारे पास हो गए। एंड जैसे मैंने आपको बताया 30 जून 2017, 30 जून 2017 सबने सिवाय जम्मू कश्मीर सबने उस चीज के लिए मान लिया था, ठीक है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ ये। अब ये देखो ना कैसे बोला इन लोग ने। On 27th March 2017, central GST legislation, central ना, central GST legislations were introduced in Lok Sabha. जैसे मैंने आपको बताया सबसे पहले तो जो काम किया सब कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया, ठीक है। Central GST laws were introduced in Lok Sabha, Lok Sabha ने उसको हाँ भी बोल दिया। एंड फिर उसके बाद में प्रेसिडेंट का भी एसेंट आ गया, बिल एक्ट के अंदर कन्वर्ट हो गया।
ठीक है, 30 जून तक, यहाँ तक तो सब कुछ आपके सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया था। उसके बाद में 30 जून तक कैसे तैसे करके सारे के सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने भी अपने अपने रिस्पेक्टिव एक्ट्स, मैंने फिलहाल आपको एक्ट्स का नाम नहीं बताया, 30 जून तक respective states and union territories भी हाँ बोल चुके थे, सिवाय एक, that is your Jammu Kashmir. And अगले दिन से 1 जुलाई 2017 CA डे, GST डे सब कुछ मना लिया उन लोगों ने ऑन 1 जुलाई 2017 and this historic reform of GST was introduced. Okay, and फिर उसके बाद में ये देखो ना, 8 जुलाई 2017 को this GST law also got extended to Jammu and Kashmir. समझ रहा है इतना? ठीक है, तो अगर मेरे को आपको एक बार वापस से समराइज करके इसका सीक्वेंस बताने का है तो मैं कैसे बताऊं आपको? सबसे पहले हमने कॉन्स्टिट्यूशन, शॉर्ट में लिख दो, सबसे पहले हमने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल प्रपोज किया, ठीक है। उसके बाद में ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट भी बन गया, ठीक है। इससे हमको पता चल गया कि भाई जीएसटी तो आना ही है। उसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेंट्रल लॉज बना दिया, ठीक है, या ये हमने सबसे पहले प्रपोज किया, लोकसभा वगैरह में अप्रूव हो गया, प्रेसिडेंट सर का भी हमको एसेंट आ गया। उसके बाद में हम सेम लॉज के लिए गए, उसके बाद में हम सेम जीएसटी लॉ के लिए हम गए स्टेट गवर्नमेंट के पास में, और मेजॉरिटी स्टेट्स ने इसको अप्रूव कर लिया एंड उन लोगों ने अपने अपने लॉज भी बनाना शुरू कर दिया, सिवाय एक, that is Jammu and Kashmir. तो गवर्नमेंट ने बोला एक बार के लिए छोड़ देता है, ठीक है, जम्मू कश्मीर को छोड़ के बाकी पूरे के पूरे इंडिया को जीएसटी एप्लीकेबल कर दिया उन्होंने फ्रॉम 1 जुलाई 2017। और फिर उसके बाद में 8 जुलाई 2017 को जम्मू कश्मीर ने भी इसको अडॉप्ट कर लिया and it became applicable to whole of India. ठीक है, ये बेसिक्स है, ये बेसिक्स है। अभी देखो constitution amendment bill, constitution amendment act, ये तो ठीक है, ये हमारे लिए ये एक प्रोसेस था जो हमको करना था, क्योंकि हमको सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट्स करना था। अभी ये देखो ना, मैं कुछ वर्ड्स यूज कर रही हूँ पिछले कुछ टाइम से। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपना सेंट्रल लॉ बनाया, स्टेट गवर्नमेंट ने अपना खुद का कुछ लॉज बनाया, मतलब क्या लॉज बनाए, ओके, क्या लॉज बनाए वो समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे जब जीएसटी का बात आया, ठीक है, they we know that GST is one nation one tax. Okay, GST is what? GST is one nation one tax. Tax तो एक ही लागू होने वाला है, लेकिन अभी उसको लागू करने के लिए कुछ तो प्रोसीजर होगा ना। ओके, उसको लागू करने के लिए कुछ तो रूल्स रेगुलेशंस एक्सेट्रा बनाने होंगे। तो इन लोग ने क्या किया, बोलते टैक्स तो एक ही लगेगा, पर उसके लिए उन लोग ने टोटली कुछ चार टाइप, और चार भी नहीं मुझे पांच लिखना चाहिए, ठीक है। इन, इन लोग ने पांच टाइप के एक्ट्स निकाले। ओके, जीएसटी लॉ लेकर आने का था जिसके लिए पांच टाइप के एक्ट्स निकाले। मैम ये क्या पांच एक्ट्स है? तो इन्होंने सबसे पहले बोला, सबसे पहला जो आपका एक्ट है वो है CGST Act 2017 जो सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर आई। Ma'am what is the CGST? GST का तो आपको मतलब पता है, C stands for central, okay, central GST Act 2017 ये ये लोग लेकर आए, ठीक है। फिर उसके बाद में ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर आई, उसके बाद में यूनियन टेरिटरीज के पास में गए, यूनियन टेरिटरीज तो मानी हुई थी, तो यूनियन टेरिटरीज ने अपना एक्ट बनाया। यूनियन टेरिटरीज के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक एक्ट बनाया, that is UTGST Act 2017। UT stands for Union Territory GST Act 2017, ठीक है। अभी ये जो UTGST Act है ना, ये एक ही एक्ट है जो सारे के सारे यूनियन टेरिटरीज को अप्लाई होने वाली है। मैम कौन कौन सी यूनियन टेरिटरीज? वेट, ठीक है। अच्छा, ये तो सेंट्रल जीएसटी है, ये सेंट्रल जीएसटी है मतलब this is made by whom? This is made by central government, so this is applicable to whole of India, ठीक है। यूनियन टेरिटरी है, सो दिस वाला act is applicable only to the union territories. फिर उसके बाद में रिस्पेक्टिव स्टेट्स ने, ओके, रिस्पेक्टिव स्टेट्स ने अपने खुद के एसजीएसटी एक्ट बना लिए। जो भी स्टेट्स मानी ना, जम्मू कश्मीर को छोड़ के पहले तक जो भी स्टेट्स मानी उन लोग ने अपने अपने एसजीएसटी एक्ट 2017 बना दिया। अभी ये एक एक्ट नहीं है, ठीक है, मल्टीपल एक्ट है। जैसे महाराष्ट्र का खुद का महाराष्ट्र एसजीएसटी एक्ट है, तमिलनाडु हो गया तमिलनाडु एसजीएसटी है, राजस्थान बोलो राजस्थान एसजीएसटी है, and so on and so forth, ठीक है। फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में इन लोग ने एक और एक्ट बनाया called as IGST Act 2017, where I stands for integrated, ठीक है। हम देखेंगे कौन सा लॉ कब यूज करने का है, हम देखेंगे, ठीक है। फिलहाल आई, I stands for integrated, और ये भी है ना सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया। तो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया so again this will be applicable to whole of India. अच्छा, इसके पहले वाला can we say this is applicable to the respective state? अभी जैसे अगर मैंने महाराष्ट्र एसजीएसटी बोला तो Maharashtra SGST is applicable only to the state of Maharashtra, वैसा, ठीक है। और फिर उसके बाद में, और फिर उसके बाद में अभी देखना, ध्यान से देखना, <laughs> कुछ कुछ स्टेट्स है जिन्होंने बोला सर हमने हाँ तो बोल दिया पर हमको कुछ लॉस ऑफ रेवेन्यू हो रहा है। ओके, जैसे पहले है ना कैसे होता था, कुछ कुछ जैसे डीमेरिट प्रोडक्ट्स होते थे ना, जो अच्छे प्रोडक्ट्स नहीं थे, या फिर कुछ लग्जरी प्रोडक्ट्स होते थे ना, उसके ऊपर है ना स्टेट गवर्नमेंट है ना दे धनाधन दे धनाधन टैक्स लेवी करता था। ओके, अनाप शनाप टैक्स लेवी करता था एंड वो पूरा का पूरा स्टेट गवर्नमेंट के पास में जाता था। लेकिन अब वैसा रहा नहीं, ठीक है। अब कैसा हो गया, अब अगर कोई भी टैक्स अगर लेवी होगा तो वो शेयर किया जाएगा दो गवर्नमेंट के बीच में, central government and state government. तो स्टेट्स ने बोला सर आपका जीएसटी वगैरह तो सब ठीक है, पर हमारा तो लॉस ऑफ रेवेन्यू हो रहा है बिकॉज ऑफ सम प्रोडक्ट, कुछ कुछ प्रोडक्ट्स की वजह से हमारा लॉस ऑफ रेवेन्यू हो रहा है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट बोलता है चिंता काहे करता है, हम हैं ना। तो उसके लिए उन लोग ने एक एक्ट लाया कॉल्ड एज जीएसटी, ब्रैकेट में लिखा compensation to states, GST compensation to states cess act 2017। Okay, नाम से ही समझ गया होगा ना किस पर्पस के लिए एक्ट लाया। एक्ट लाया because central government wanted to compensate whom? Central government wanted to compensate the state. ठीक है, अब देखो ये है ना हर ट्रांजैक्शन में एप्लीकेबल नहीं होता, बट कोई कोई चीजों में हम ये एप्लीकेबल होगा, हम ये आगे जाके पढ़ेंगे। बट ये जो चार टाइप्स है ना, CGST, UTGST, SGST, IGST, this is तो एप्लीकेबल भाई, ये नॉर्मली हर प्रोडक्ट के ऊपर एप्लीकेबल होने वाला है। तो इन्होंने ये वाले टाइप के लॉज इंट्रोड्यूस किए। ठीक है, अब मैं आपको ये दिखा देती हूँ। ये देखो यहाँ पे बोर्ड पे दिख रहा है laws which came into force. CGST act आया, आईजीएसटी एक्ट आया, यूटीजीएसटी एक्ट आया and GST compensation to states cess act 2017 आया। और उसके बाद में, उसके बाद में स्टेट्स, स्टेट ने अपने खुद के लॉज, ये तो ऊपर सेंट्रल वाले थे, तो स्टेट ने अपना खुद का लॉ लेकर आया, दैट इज योर एसजीएसटी। हर स्टेट ने अपना अपना लॉ लेकर आया। तो ऐसे आपके पाँच पॉइंट्स यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। यस, जो अब भी हमने पाँच पॉइंट पढ़े वो आपके कंप्लीट हो जाते हैं। फिर यहाँ पे नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे उन्होंने अदर लॉज का बात किया हुआ है। अदर लॉज में देखो ना क्या बोला हुआ है, सीजीएसटी अमेंडमेंट एक्ट। जब तब अमेंडमेंट करना था तो अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू अमेंडमेंट किया, आईजीएसटी अमेंडमेंट एक्ट, फिर ये हर साल का आपका फाइनेंस बजट्स, ये सब आया। ठीक है, तो ये तो ठीक है, ये तो चलता रहने वाला है, ये तो लाइफ लॉन्ग चलता रहेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये आपके मेजर लॉज है ना जो जनरली, जनरली जिसका बेस चेंज नहीं होता। समझ आ रहा है इतना? ठीक है, अभी देखो यहाँ पे, अभी यहाँ पे प्रॉब्लम क्या थी। ठीक है, सीजीएसटी हमको समझ गया, applicable to whole of India. Union territories, union territories का हमको इतना समझ में आया कि UTGST act will be applicable to all the union territories. ठीक है, अभी अगर मैं आपको नॉर्मली यूनियन टेरिटरीज पूछूँ तो आप मुझे क्या आंसर दोगे? आप बोलोगे मैम लक्षद्वीप यूनियन टेरिटरी है, Andaman and Nicobar island union territory है, दिल्ली भी in fact it is a union territory. Okay, your Puducherry, Puducherry is also an union territory.
एंड सम मोर। तो आप बोलोगे मैम ये सब यूनियन टेरिटरी है तो इनको यूटीजीएसटी एप्लीकेबल होना चाहिए। तो अभी है ना, जब हम union territories and states, union territories के पास में गए, ठीक है, यूनियन टेरिटरीज को हमने पूछा भाई तुमको यूनियन टेरिटरी ही रहना है या फिर तुमको मतलब तुमको यूटीजीएसटी के अंदर ही आना है या फिर तुमको एज अ स्टेट बोल के तुमको खुद का एसजीएसटी बनाना है। देखो फर्क क्या पड़ जाता है, अगर तुम यूनियन यूटीजीएसटी बन रहे हो तो भाई तुम्हारे लिए सब कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट करने वाला है, लेकिन अगर तुम स्टेट बन के अगर तुम खुद का लेजिस्लेचर लेकर आ रहे हो तो फिर तो you are governing yourself on your own, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे क्या हुआ, पहली बात तो आपके जितने के जितने स्टेट्स थे, ओके, जो सिर्फ स्टेट है, जो यूनियन टेरिटरी है ही नहीं, महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, वो इनको तो पक्का एसजीएसटी एक्ट ही एप्लीकेबल होने वाला है, उनका खुद का रिस्पेक्टिव एसजीएसटी एक्ट 2017 ही एप्लीकेबल होने वाला है। अब हम गए यूनियन टेरिटरीज के पास में, ठीक है। अभी यूनियन टेरिटरीज में मैं कुछ नाम लिस्ट कर रही हूँ, समझने का कोशिश करो। अभी हम सबसे पहले गए यूनियन टेरिटरीज में, हम सबसे पहले गए चंडीगढ़ के पास, ठीक है। चंडीगढ़ जी को पूछा कि हाल, तो चंडीगढ़ ने बोला हम तो यूनियन टेरिटरी ठीक है, हाँ ठीक है, इफ यूनियन टेरिटरी तो तुमको कौन सा लॉ एप्लीकेबल होने वाला है, तुमको यूटीजीएसटी एप्लीकेबल होना वाला है। बोला चंगा सी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हम गए अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स के पास में, वो बोलते हैं भाई मैं तो अभी मेरे को तो यूटीजीएसटी ही रहने का, ठीक है। फिर उसके बाद में हम गए लद्दाख के पास में, लद्दाख बोल रहा है मुझे भी union territory for the purpose of GST we are talking, ठीक है। लद्दाख बोलता है मुझे भी यूनियन टेरिटरी ही रहने का। फिर हम गए लक्षद्वीप के पास में, लक्षद्वीप आइलैंड्स के पास में गए। लक्षद्वीप बोलता है मैं भी खुश हूँ, यूनियन टेरिटरी ठीक है, काय को खुद का लॉ बनाने का है, सेंट्रल गवर्नमेंट को संभालने दो, ठीक है। फिर हम गए दमन एंड दीव के पास में, वो भी बोलता है यूनियन टेरिटरी ठीक है। और सेम हम गए बाद में दादरा एंड नगर हवेली के पास में, ओके, वो भी बोलता है यूनियन टेरिटरी ठीक है। तो ये पांच ने तो है ना, ये पांच ने तो एकदम सुखी थे ये लोग, ये लोग बोलते हैं हम तो यूनियन टेरिटरीज ही ठीक है। फिर अब बारी आई दिल्ली की, हम गए दिल्ली के पास में। दिल्ली बोलता है वैसे तो मैं यूनियन टेरिटरी हूँ, ठीक है, लेकिन मुझे अपना खुद का लेजिस्लेचर बनाना है for the purpose of GST, मुझे खुद का लेजिस्लेचर, खुद का लॉ बनाने का, खुद का एसजीएसटी एक्ट बनाने का। तो हमने उसको बोला चलो कोई बात नहीं, तुम एसजीएसटी के अंदर चले, ठीक है। दूसरा हम गए जम्मू कश्मीर के पास में, जम्मू कश्मीर भी बोलता है मेरे को तो आज तक कभी मौका ही नहीं मिला, तो मुझे खुद का ही बनाने दो ना अभी, वो उसने भी बना दिया। फिर हम गए पुदुचेरी के पास में, ठीक है, पुदुचेरी ने भी बोला मुझे भी खुद का लेजिस्लेचर बनाने का है। तो ये तीनों ने अपना रिस्पेक्टिव SGST एक्ट्स बना दिया। यूनियन टेरिटरी होने के बावजूद भी, यूनियन टेरिटरी होने के बावजूद भी for the purpose of GST इन्होंने अपना खुद का लेजिस्लेचर बनाया और ये लोग ने अपना SGST एक्ट लेकर आया। So now conclusion from your exam point of view, these five, ठीक है, ये जो पांच है ना ये आपके कंसिडर होंगे एज यूनियन टेरिटरी, लेकिन ये जो तीन है वो एक्चुअली भले ही होंगे union territory but they will be called as union territory, union territory with their own state legislature. क्या बोला मैंने? Union territory with their own state legislature. तो for the purpose of GST ये क्या माने जाएंगे? They will be called as states, states जैसे हम उसको मानेंगे, ठीक है। अगर ये सब यूनियन टेरिटरी है तो लॉ एप्लीकेबल इज UTGST। ये सब अगर ये तीनों अगर स्टेट्स है तो this will be called as, they will be forming their own law called as SGST Act. Example Delhi SGST Act, Jammu Kashmir SGST Act, Puducherry SGST. समझ रहा है इतना? ठीक है। अभी hint to remember this, hint to remember, I show it in the text book, ठीक है, डोंट वरी। यहाँ देखो, अभी सबसे पहले इसको कंटिन्यू करता है। अभी स्टेट लॉ में देखो क्या बोला, states and union territories with their own legislature. कौन से तीन स्टेट थे, कौन से तीन यूनियन टेरिटरी थे जिन्होंने खुद का लेजिस्लेचर बनाया? एक तो दिल्ली था, दूसरा जम्मू कश्मीर था और तीसरा आपका पुदुचेरी था। तो दिल्ली हो गया, पुदुचेरी हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया। स्टेट्स तो है ही है, और ये तीन यूनियन टेरिटरीज, इन लोग ने अपना खुद का जीएसटी लेजिस्लेशन लगाया for the purpose of levying the GST, ठीक है। फिर उन्होंने अपना खुद का एक्ट बनाया, SGST Act 2017, and those three states will be considered as state for the GST purpose, ठीक है। Rest union territories will follow what, they will follow their own UTGST. अब देखो ना यहाँ पे इन लोग के लिए बोल दिया सेक्शन 2 क्लॉज 114, ये एक तरह से आपका डेफिनेशन का हो गया, बिकॉज कोई भी एक्ट, कोई भी एक्ट का सेक्शन नंबर 2 generally it contains all your definitions. अब यूनियन टेरिटरी में किस किस को इंक्लूड कर दिया, ध्यान से देखना, ठीक है। Union territory means the territory of Andaman and Nicobar, okay, Lakshadweep, Chandigarh, Ladakh, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, एक ही साथ में लेने का है, ठीक है। तो पांच तो आपके यहीं पे हो गए, 5 points, A point to E point and other territory. अगर जाके आगे गवर्नमेंट ने कोई भी अदर टेरिटरी को यूनियन टेरिटरी बोल के डिक्लेयर किया, घोषित किया, तो वो भी एक यूनियन टेरिटरी के लिस्ट के अंदर आ जाए, ठीक है। अब हम इसको याद कैसे रखेंगे, तो इसको हमको याद रखने का है call D and others, okay, call D and others, where C stands for Chandigarh, A stands for Andaman and Nicobar, L stands for Ladakh, दूसरा L stands for Lakshadweep and D के अंदर ये दोनों आ जाएगा, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu. And others मतलब any other territory as may be notified by the government later.
समझ रहा है ना? तो नेक्स्ट टाइम अगर मैंने आपको पूछा यूनियन टेरिटरी कौन कौन है, तो आप क्या बोलोगे मुझे? कॉल डी एंड अदर्स। समझ रहा है इतना? ठीक है। इसके अलावा बाकी तो सबको क्या बोलेंगे हम? इसके अलावा बाकी सबको हम यूनियन, बाकी सबको हम स्टेट्स ही बोलने वाला है। ठीक है। वो जो तीन है, वो जो तीन है, भले ही वो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन, भले ही वो यूनियन टेरिटरी हो नहीं हो, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। For the purpose of GST it will be called as state. Manage हो गया यहाँ तक? ठीक है। तो ये पार्ट यहाँ पे आपका खत्म होता है, बेसिक, बेसिक पार्ट यहाँ पे आपका खत्म होता है। अच्छा मैम, लेकिन फिर ये इतने सारे लॉज बनाने के क्या पर्पस थे? सीजीएसटी भी बनाया, एसजीएसटी भी बनाया, आईजीएसटी भी बनाया, एक्सेट्रा। ध्यान सुनो ध्यान से, ठीक है। एक बार मैं सेस एक्ट को नहीं ले रही हूँ क्योंकि सेस एक्ट का आपको स्पेसिफिक पर्पस पता है, ठीक है। सेस एक्ट का पर्पस क्या था? स्पेसिफिक पर्पस ही उसका ये था कि बिकॉज कुछ कुछ स्टेट्स को लॉस हुआ है कोई कोई आइटम्स के ऊपर, तो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को कॉम्पनसेट करने वाला है, ठीक है। अभी यहाँ पे ध्यान दो, अभी इन लोग क्या बोल रहे हैं पता है, ध्यान देना, ठीक है, कुछ नया सिखा रही हूँ। अभी ये लोग बोल रहे हैं आपने सीजीएसटी एक्ट लाया, आपने एसजीएसटी एक्ट लाया, आपने यूटीजीएसटी एक्ट लाया और आपने आईजीएसटी एक्ट लाया। मेन मेन आपने ये चार एक्ट्स लाए। अभी है तो सब जीएसटी ही, फिर भी चार लॉस क्यों लाए? तो इन्होंने क्या बोला पता है, अभी देखो आपका जो ट्रांजैक्शन होने वाला है, ठीक है, आपके जो ट्रांजैक्शंस होने वाला है, इसको है ना हम दो पार्ट के अंदर डिवाइड करते हैं। एक तो हो सकता है आपका इंट्रा स्टेट और intra union territory transaction. Intra मतलब समझ में आता है क्या होता है इंट्रा मतलब? इंट्रा मतलब विद इन, ओके। और दूसरा आपका हो सकता है इंटर स्टेट और इंटर यूनियन टेरिटरी ट्रांजैक्शन। हाँ ठीक है, एग्जाम्पल देती हूँ, एग्जाम्पल देती हूँ। एक ट्रांजैक्शन तो हो गया Maharashtra to Maharashtra, intra state हो गया। दूसरा ट्रांजैक्शन हो गया चंडीगढ़ टू चंडीगढ़, ये क्या हो गया? इंट्रा यूनियन टेरिटरी। तो अगर महाराष्ट्र टू महाराष्ट्र ट्रांजैक्शन हो रहा है ना, तो ये लोग ने बोला हम जीएसटी लगाएंगे, लेकिन वो जीएसटी को हम डिवाइड कर देंगे। हम जीएसटी लगाएंगे, थोड़ा सा पार्ट चार्ज करेंगे एज सीजीएसटी एंड थोड़ा सा पार्ट चार्ज करेंगे एज एसजीएसटी। लगेगा एक टोटली अमाउंट, मानो दस परसेंट है, एग्जाम्पल दे रही हूँ, मानो दस परसेंट है, तो पांच परसेंट सीजीएसटी लगा देंगे, पांच परसेंट एसजीएसटी लगा देंगे, ठीक है। या फिर आपने नॉर्मली देखा होगा जीएसटी रेट अट्ठारह टका होता है, मतलब नौ परसेंट सीजीएसटी हो जाएगा और नौ परसेंट एसजीएसटी हो जाएगा। यहां तक ठीक है, ठीक है। फिर उसके बाद में अगर यूनियन टेरिटरी आई ना, union territory to union territory, intra हो गया, यस, तो यहाँ पे एक तो हम लगाएंगे एसजीएसटी और दूसरा हम टैक्स लगाएंगे यूटीजीएसटी। मतलब एसजीएसटी हट जाएगा क्योंकि ये एस है ही नहीं, ये स्टेट है ही नहीं, ये भी यूनियन टेरिटरी। हमने बोला अच्छा ठीक है, तो ये तो समझ गया सेंट्रल सीजीएसटी का जो पार्ट ऑफ द रेवेन्यू हो जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट, एसजीएसटी का जो पार्ट ऑफ रेवेन्यू रहेगा वो जाएगा, अम, स्टेट गवर्नमेंट। यूनियन टेरिटरी में आधा पार्ट जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, आधा पार्ट यूटीजीएसटी अकाउंट के अंदर जाएगा जो अल्टीमेटली सेंट्रल गवर्नमेंट डिवाइड करेगा। अच्छा, फिर उसके बाद में अभी ये यहाँ पे देखते हैं इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन। इंटर स्टेट में चलो एग्जाम्पल ले लेते हैं, महाराष्ट्र हो गया और गुजरात हो गया, ठीक है। एक बंदा बैठा है महाराष्ट्र में, दूसरा बै-, बंदा बैठा है, अम, गुजरात के अंदर, तो यहाँ पे इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन हो सकता है। अभी इसमें उन लोग ने क्या बोला पता है, इंटर स्टेट है ना, तो इंटर स्टेट में ना एक ही टैक्स लगाओ, टोटल अठारह टका अगर लगाना है तो पूरा अठारह टका एक काम करो आप लगाओ आईजीएसटी के नाम पे। मैंने बोला ठीक है आईजीएसटी लगा देंगे, लेकिन ये IGST integrated goods and service tax, integrated goods and service tax, तो उन्होंने बोला एक काम करो ना, आप कस्टमर से चार्ज करो आईजीएसटी ही, ठीक है, लेकिन इसको दो पार्ट के अंदर हम बाद में डिवाइड कर देंगे, थोड़ा पोर्शन जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, थोड़ा पोर्शन जाएगा स्टेट गवर्नमेंट के पास में। समझ रहा है इतना? थोड़ा जाएगा आईजीएसटी, हम कस्टमर से तो आईजीएसटी कलेक्ट करेंगे, बाद में गवर्नमेंट अपने बैक एंड पे क्या करेगा पता है, आईजीएसटी को दो पार्ट के अंदर डिवाइड कर देगा, सेंट्रल गवर्नमेंट को थोड़ा अमाउंट जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट को थोड़ा अमाउंट जाएगा। अभी सवाल ये खड़ा होता है कौन से स्टेट गवर्नमेंट को, महाराष्ट्र को या गुजरात को? तो जीएसटी ने बोला अरे भाई याद करो ना, इनडायरेक्ट टैक्सेस का बेसिक प्रिंसिपल क्या है। इनडायरेक्ट टैक्सेस का basic principle is it should be a destination based tax, it should be a destination based tax. Destination मतलब कहाँ खत्म हो रहा है इसका, गुजरात। सो ये जो रेवेन्यू है वो जाना चाहिए गुजरात स्टेट। समझ रहा है? चलो एक और ट्रांजैक्शन लेते हैं, next one, let's say, let's say there is a transaction between Delhi and Maharashtra. Delhi and Maharashtra, Delhi को स्टेट मानेंगे, महाराष्ट्र को भी स्टेट मानेंगे, लेकिन दो अलग अलग स्टेट हो गया। यस, वापस से कौन सा टैक्स आने वाला है यहाँ पे, आईजीएसटी होगा। बाद में गवर्नमेंट क्या करेगा ये आईजीएसटी का थोड़ा पोर्शन जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, थोड़ा पोर्शन जाएगा स्टेट गवर्नमेंट। कौन सा state government? Maharashtra, that is a destination. हम्म, एक और, एक और एग्जाम्पल लेता हूँ, थर्ड वाला। Let's say there is a transaction between Ladakh and Chandigarh.
Let's say there is a transaction between Ladakh and Chandigarh, can we say दोनों का दोनों, दोनों का दोनों आपका यूनियन टेरिटरी है? यस, अगर दोनों का दोनों आपका यूनियन टेरिटरी है तो अभी यहाँ पे कौन सा टैक्स लगेगा? देखो यूटीजीएसटी है ना, सिर्फ तब लगता है जब इंट्रा यूनियन टेरिटरी है। ओके, इंट्रा यूनियन टेरिटरी है तब यूटीजीएसटी लगता है। बट यहाँ तो दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरी हो गया, तो यहाँ पे हम यूटीजीएसटी नहीं लगा सकते, यहाँ पे हमको लगाना पड़ेगा आईजीएसटी। समझ रहा है इतना? ठीक है, तो अगर, अगर सपोज ऐसा बोल सकते हैं क्या, अगर सेम स्टेट के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है तो सीजीएसटी एंड एसजीएसटी एप्लीकेबल होगा। ठीक है, सेम यूनियन टेरिटरी में ट्रांजैक्शन हो रहा है तो सीजीएसटी एंड यूटीजीएसटी एप्लीकेबल होगा। अच्छा, अगर दो डिफरेंट स्टेट के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है, दो डिफरेंट स्टेट के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है तो आईजीएसटी एप्लीकेबल होगा। दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरी में ट्रांजैक्शन हो रहा है तो भी आईजीएसटी एप्लीकेबल होगा। एक और एग्जांपल देती हूँ, मानो लद्दाख एंड महाराष्ट्र के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है, एक यूनियन टेरिटरी है एक स्टेट है, दोनों अलग अलग है, दोनों अलग अलग है, क्या एप्लीकेबल होगा? आईजीएसटी एप्लीकेबल होगा। कैन वी से यहाँ पे एक तो स्टेट है और दूसरा आपका यूनियन टेरिटरी है। तो इसी हिसाब से, इसी हिसाब से आपको ये समझ में आ गया जो चारों लॉज बनाए थे और जो चारों टैक्सेस लेवी किए थे वो क्यों बनाए थे। यस, सीजीएसटी हर जगह पे रहने वाला है और मेनली इंट्रा में रहने वाला है। ठीक है, UTGST only intra union territories के केस में रहने वाला है। ठीक है, इंटर स्टेट, दो अलग अलग स्टेट ही ऑल टुगेदर आईजीएसटी लगा दो, दो अलग अलग यूनियन टेरिटरी है आईजीएसटी लगा दो, एक स्टेट है और एक यूनियन टेरिटरी, दो अलग अलग पर्सन आ गए ना आईजीएसटी लगा। समझ में आ रहा है इतना? ठीक है, आगे चल के मैं आपको और एग्जाम्पल्स दूँगी इसके, बट फिलहाल मैंने आपको ये एग्जाम्पल दिया ये समझने के लिए कि अगर आपको एक नेशन एक टैक्स रखने का था तो इतने सारे अलग-अलग टाइप ऑफ टैक्सेस लाने का जरूरत ही क्या था, इतने अलग-अलग टाइप ऑफ एक्ट्स लाने का जरूरत ही क्या था, वो हमको यहाँ से पता चला। समझ रहा है इतना? ठीक है, तो ये हो गया, ये वाला पेज भी हो गया, यहाँ तक मैनेजेबल हो रहा है। यस, चलो करें आगे कंटिन्यू। ठीक है, यूनियन टेरिटरीज वाला पार्ट हमारा हो गया, इतने अलग-अलग टैक्सेस क्यों लेकर आए वो भी हमारा समझ के हो गया। ये सब हम वापस से करेंगे, ठीक है, जब आपके बुक के अंदर आगे एग्जाम्पल्स आएँगे वगैरह तो मैं आपको वापस से सेम चीज़ पूछने वाली हूँ, तब आपको फट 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 आंसर्स देने पड़ेंगे। ठीक है, अभी चलो अभी जीएसटी का कंसेप्ट समझते हैं। जीएसटी लॉ तो आ गया, अब जीएसटी इंप्लीमेंट कैसे करना है एंड इसके फायदे क्या होने वाला है वो भी समझते हैं। ठीक है, कैलकुलेटर निकाल लो अगर आपको ज़रूरत रहेगा तो।
ठीक है, समझने का कोशिश करते हैं जीएसटी क्यों लेकर आया वो लोग। आपको याद है वो पाव भाजी वाला एग्जाम्पल? अरे यार क्या बार बार पाव भाजी आ रहा है मुंह पे। पाव भाजी वाला एग्जाम्पल नहीं, आपको वो एक्साइज ड्यूटी वाला वन ये वाला एग्जाम्पल याद है? Hundred rupees, one fifty four, one sixty five etcetera. ठीक है, ये सारी चीज़ें वापस से रिट्रिएट होने वाली है और इससे हमको पता चलेगा वापस से जीएसटी आने से फ़ायदा क्या हुआ। ओके, फिर उससे हम समझेंगे कि जीएसटी का बेनिफिट क्या है, वो समझने का कोशिश करते हैं। अभी लेट्स से लेट्स से कोई मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, मैं चेन ले रही हूँ, नॉर्मल चेन मैन्युफैक्चरर रिटेलर को बेच रहा है, ठीक है, मेरे साथ में रहो एवरीवन here, ठीक है। मैन्युफैक्चरर एक रिटेलर को नहीं, मैन्युफैक्चरर एक होलसेलर को बेच रहा है। होलसेलर समझ में आता है? यस, बड़ा स्टॉकिस्ट ऑफ गुड्स एक्सेट्रा, ठीक है। अभी यहाँ पे let's assume let's assume manufacturer का basic selling price, okay, basic selling price कुछ है मानो सौ रुपया। मैं छोटा फिगर रख रही हूँ सो दैट आपको कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। इसका बेसिक सेलिंग प्राइस है सौ रुपया और इसके ऊपर ये जीएसटी के अंदर मानो चार्ज कर रहा है अट्ठारह परसेंट। ओके, फिलहाल हम बाइफर्केशन नहीं कर रहे, सी है कि एस जी एस टी है एक्सेट्रा, मैं नॉर्मल टोटल अमाउंट ले रही हूँ। तो इसने बेसिकली होलसेलर से चार्ज किया होगा एक सौ अट्ठारह रुपया, समझ रहा है इतना? ठीक है, इतना चार्ज करके गवर्नमेंट को कितना पे कर दिया होगा? मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर से टोटल हंड्रेड एंड एटीन लिया होगा, उसमें से हंड्रेड उसका खुद का वैल्यू है, यस, तो एटीन रुपीज उसने गवर्नमेंट को वहां पे पे कर दिया। यहाँ तक तो ठीक है। फिर उसके बाद में आगे जाके होलसेलर इसको बेचेगा किसको? होलसेलर इसको आगे जाके बेचेगा मानो रिटेलर को, ठीक है। रिटेलर को मानो उसने बेचा, उसने बेसिक सेलिंग प्राइस, उसने बेसिक सेलिंग प्राइस, एक काम करता है, उसने बेसिक सेलिंग प्राइस रखा होगा वन फिफ्टी रुपीज़, खुद का कुछ प्रॉफिट भी तो जोड़ा ही होगा ना, हंड्रेड रुपीज़ में भले ही खरीदा लेकिन पचास रुपये मानो उसने अपना प्रॉफिट रखा और उसने जीएसटी चार्ज किया रिटेलर से, बिल में लगा दिया अट्ठारह परसेंट। ओके, अभी वन फिफ्टी इंटू अट्ठारह परसेंट कितना होता है? सत्ताईस रुपया, और उसने टोटल रिटेलर से कलेक्ट किया वन सेवेंटी सेवन। ठीक है, अब होलसेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना, ठीक है, ये वाले पर्सन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना, इसने रिटेलर से कितना रुपीस का टैक्स कलेक्ट किया? ओके, उसने रिटेलर से जीएसटी कलेक्ट किया ट्वेंटी सेवन, तो आइडियली ट्वेंटी सेवन वो गवर्नमेंट को भरेगा। लेकिन फिर होलसेलर को याद आया, अरे यार ये ट्वेंटी सेवन मैं क्यों गवर्नमेंट को भरूं, मैंने तो ऑलरेडी सेम प्रोडक्ट पे जब मैं when I was buying it from the manufacturer, जब मैं मैन्युफैक्चरर से खरीद रहा था तब ऑलरेडी मैंने कुछ टैक्स के फॉर्म में अमाउंट दे दिया था।
तो इसने क्या किया, उसने सेट ऑफ ले लिया। ठीक है, ये सेट ऑफ को क्या कहता है, ये सेट ऑफ को कहते हैं इनपुट टैक्स क्रेडिट। मतलब मैंने जो इनपुट लिया था, मैंने जो परचेज किया था, उसके ऊपर अगर ऑलरेडी मैंने कुछ टैक्स भरा है तो उसका मैंने क्रेडिट ले लिया। तो उसने, उसको याद आया, अरे उसने अट्ठारह रुपए का टैक्स ऑलरेडी भर दिया था, तो उसने खाली कितने रुपीस का टैक्स भरा, उसने सिर्फ नाइन रुपीस का टैक्स भरा। समझ रहा है? वेरी गुड। अच्छा, last level, let's say retailer, retailer ने आगे अभी बेचा फाइनल कंज्यूमर को और उसका बेसिक सेलिंग प्राइस था दो सौ रुपया। बेसिक तो एक ऐसे तो एक सौ पचास था, लेकिन एक सौ पचास के ऊपर उसने और प्रॉफिट पचास रुपए का ऐड कर दिया और फिर इसके ऊपर उसने कस्टमर से जीएसटी चार्ज किया एट द रेट अठारह परसेंट और ये हो गया छत्तीस रुपया, टोटल अमाउंट हो गया टू हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स। ठीक है, वापस से रिटेलर के पॉइंट ऑफ व्यू समझना। रिटेलर ने अभी कस्टमर से कितना टैक्स लिया, थर्टी सिक्स। ठीक है, तो वो आइडियली गवर्नमेंट को थर्टी सिक्स पे करना था, पर फिर रिटेलर को याद आया कि उसने ऑलरेडी परचेज करते वक्त, होलसेलर से परचेज करते वक्त कुछ अमाउंट का टैक्स भर दिया है। उसने already by that time twenty seven rupees का टैक्स भर दिया था, कितना बचा, nine rupees. So can we say now payable amount, government को पेएबल कितना हुआ, गवर्नमेंट को पेएबल हुआ नाइन रुपीज। तो ये सिनेरियो में गवर्नमेंट को तीनों लेवल पे मिला के कितना अमाउंट गया, एटीन गया प्लस नाइन गया प्लस नाइन गया, टोटल अमाउंट जो गवर्नमेंट को गया वो गया थर्टी सिक्स रुपीज। ये कौन सा कंसेप्ट है, ये पुराना वाला कंसेप्ट है या फिर ये नया जीएसटी वाला कंसेप्ट है? तो ये नया जीएसटी वाला कंसेप्ट है। मैं आपको इसका रीजन बताती हूँ क्यों। ठीक है, सबसे पहले, सबसे पहले तो फाइनली, फाइनली ये गुड्स कितने में बिका, फाइनली ये गुड्स कितने में बिका, हंड्रेड रुपीज से तो शुरुआत हुई थी, वन फिफ्टी पे गया और फाइनली कस्टमर के हाथ में गया थ्री टू हंड्रेड पे। So final selling price is equal to two hundred and GST on it at the rate of eighteen percent कितना आना चाहिए, थर्टी सिक्स। एंड वही थर्टी सिक्स हमने कस्टमर से कलेक्ट करके गवर्नमेंट को पे किया। फर्क इतना हो गया, गवर्नमेंट को जो अमाउंट गया है वो अलग-अलग लेवल्स पे गया। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ऐसा नहीं हुआ है कि हंड्रेड के ऊपर भी टैक्स गया है, वन फिफ्टी के ऊपर भी टैक्स गया है, टू हंड्रेड के ऊपर भी टैक्स गया है, नहीं। अरे प्रोडक्ट तो सेम ही है ना, खाली वो अलग-अलग लोगों के हाथ में गया था एंड फाइनल जो भी सेलिंग प्राइस है उसके ऊपर गवर्नमेंट को टैक्स चाहिए। ठीक है, अच्छा दूसरा, दूसरी चीज, ठीक है, ये टैक्स को है ना वैल्यू एडेड टैक्स बोलते हैं।
क्या बोला मैंने? जीएसटी को क्या बोलते हैं? GST is called as value added. मतलब जब भी भी कुछ वैल्यू ऐड होता है ना, तब गवर्नमेंट टैक्स मांगने के लिए रेडी स्टेडी पो। ठीक है, अभी जैसे for example manufacturer to wholesaler, manufacturer to wholesaler, यहाँ पे तो कैन वी से पूरा का पूरा हंड्रेड ही आपका वैल्यू एडिशन था। हंड्रेड के ऊपर एटीन परसेंट कितना हो गया? एटीन, वो गवर्नमेंट को गया। ठीक है, next level wholesaler to retailer, कितना वैल्यू ऐड हुआ सौ के ऊपर? हंड्रेड के ऊपर फिफ्टी रुपीज का वैल्यू ऐड किया, फिफ्टी के ऊपर एटीन परसेंट करो कितना होता है? फिफ्टी के ऊपर एटीन परसेंट करोगे तो नाइन रुपीज होता है, नाइन रुपीज गवर्नमेंट को गया। रिटेलर टू कंज्यूमर वन फिफ्टी के ऊपर और कितना वैल्यू एडिशन हुआ? कहना है इसे वापस पचास रुपए का वैल्यू एडिशन हुआ तो ही वन फिफ्टी प्लस फिफ्टी टू हंड्रेड पे आया, तो फिफ्टी मल्टीप्लाइड बाय एटीन परसेंट वापस से कितना हुआ? नाइन। सो जब भी भी वैल्यू एडिशन हो रहा है, ठीक है, जब भी भी वैल्यू एडिशन होता है हमेशा उतना अमाउंट के ऊपर टैक्स वो पर्सन को पे करना होता है। अगर होलसेलर टू रिटेलर में if there would have been no value addition तो गवर्नमेंट को कुछ भी टैक्स नहीं जाता था। समझ रहा है? इसके लिए टैक्स को क्या बोलता है? इसीलिए टैक्स को वैल्यू एडेड टैक्स। दूसरा, आपने ये ऑब्जर्व किया यहाँ पे ये एटीन के ऊपर से वापस से टैक्स आ रहा है, या फिर ये ट्वेंटी सेवन के ऊपर वापस टैक्स आ रहा है, या बेसिक अमाउंट के ऊपर ही टैक्स आते जा रहा है? बेसिक अमाउंट के ऊपर ही टैक्स आते जा रहा है, मतलब कैस्केडिंग इफेक्ट हो रहा है कि कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं हो रहा है? कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं हो रहा है। दूसरा रीजन, जब भी भी आप गवर्नमेंट को टैक्स भर रहे हो, you are taking the benefit of ITC, आप आईटीसी का बेनिफिट ले रहे हो, माना जो भी आपने टैक्सेस प्रीवियस लेवल पे पे किया था वो टैक्सेस का आप अभी बेनिफिट ले रहे हो, वो टैक्सेस का बेनिफिट ले रहे हो जो आपको याद है वो पहले एक्साइज ड्यूटी एंड वैट के एग्जाम्पल में आपको वो बेनिफिट नहीं मिल रहा था क्योंकि गवर्नमेंट चेंज हो रहे थे। पर यहाँ पे तो जीएसटी, कोई भी टाइप का जीएसटी होने दो, revenue is going to be between central government and state government, तो सेट ऑफ का बेनिफिट आपको मिलने वाला है। समझ रहे हैं जीएसटी कैसे वर्क करता है? हाँ ठीक है, तो देखो यहाँ पे कंसेप्ट ऑफ जीएसटी आपको दिया हुआ है, थियोरेटिकली यहाँ पे दिया हुआ है, समझने का कोशिश करता है। सबसे पहले it is a value added tax, याद है हर जगह पे जहाँ पे भी वैल्यू ऐड हो रहा था उसके ऊपर आपका टैक्स लग रहा था। It is a value added tax which is levied. Manufacturing के टाइम पे भी लगेगा, सेल के टाइम पे भी लगेगा, कंजम्पशन के टाइम पे भी लगेगा। मैन्युफैक्चर के टाइम पे लगेगा मतलब मैन्युफैक्चरर को भी लगाना पड़ेगा, सेलिंग के टाइम पे मतलब होलसेलर हो या रिटेलर हो उसको भी लगाना पड़ेगा, और कंजम्पशन, कंजम्पशन मतलब जब हम, जब रिटेलर इसको फाइनली कंज्यूमर को भेजेगा तो कंज्यूमर को भी वो टैक्स बेयर करना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन मेनली ये किसके ऊपर आने वाला है, ये वैल्यू एडिशन के ऊपर ये एक टैक्स आने वाला है। दूसरा, दूसरा ठीक है, इसमें सबसे ज्यादा फायदा क्यों हुआ? Because, because of this concept called as continuous chain of tax credit. Continuous chain, अगर आप ये डायग्राम में देखोगे तो हर लेवल पे हमको सेट ऑफ मिलते जा रहा था ना, ठीक है, तो बिकॉज हमने जो भी टैक्स पे किया था प्रीवियस वाले लेवल पे, उसका हमको बेनिफिट मिलता जा रहा है, इसके वजह से तो टैक्स में कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं हो रहा था ना, इसके लिए तो मल्टीपल टाइम्स टैक्स नहीं आ रहा था। यस, तो देखो क्या बोला है, GST offers comprehensive and continuous chain of tax credit from the producer's point, मतलब मैन्युफैक्चरर से शुरू होके रिटेलर या रिटेलर लेवल तक जाने वाला है। सी कंज्यूमर लेवल तक नहीं जाएगा क्योंकि कंज्यूमर उसका आईटीसी नहीं ले सकता। ठीक है, आईटीसी कौन ले सकता है? जो बिजनेस में है वो ही ले सकता है, कंज्यूमर तो फाइनली कंज्यूम करने वाला है। तो कैन वी से मैन्युफैक्चरर से लेके रिटेलर तक आपका ये टैक्स क्रेडिट का चेन चलता रहेगा। ये तो हो गया गुड्स के केस में, ठीक है। और फिर जब हम सर्विसेज का बात करेंगे तो सर्विसेज के केस में जो भी सर्विस प्रोवाइडर है वहां से लेके सर्विस रेसिपिएंट के पहले तक, वहां तक जितने भी टैक्सेस रहेंगे वो सबका आपको क्रेडिट मिलता रहेगा। एंड देयरफॉर उसके वजह से क्या फायदा हो रहा है पता है, सिर्फ वैल्यू एडेड पार्ट टैक्स हो रहा है एंड टोटल अमाउंट बार बार टैक्स नहीं हो रहा। यहाँ पे भी याद है हमने देखा था वैल्यू एडिशन कितना हुआ था, वैल्यू एडिशन सिर्फ पचास रुपए का हुआ था, पचास के ऊपर ही टैक्स लग रहा है। ऐसा नहीं हो रहा कि वापस से पूरे डेढ़ सौ के ऊपर टैक्स लग रहा है। पचास के ऊपर अठारह परसेंट कितना हुआ, पचास के ऊपर अठारह परसेंट, नौ रुपया हुआ, तो अल्टीमेटली सिर्फ नौ रुपए का टैक्स गया, पूरे सत्ताईस का टैक्स जा ही नहीं रहा है। समझ रहा है इतना? यस, सो हर लेवल पे, हर लेवल पे आपको टैक्स क्रेडिट मिलता जा रहा है, इस वजह से बार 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 टैक्स नहीं लग रहा है। ठीक है, फिर उसके बाद में नेक्स्ट वाला पॉइंट तो आपको खुद को समझ जाना चाहिए अभी तक। नेक्स्ट वाला point is burden will be borne by the final consumer. Final consumer कितने में खरीद रहा था याद है? फाइनल कंज्यूमर दो सौ रुपए में खरीद रहा था, दो सौ के ऊपर हमने उससे और थर्टी सिक्स रुपीज लिया। This thirty six is nothing but the final tax that we have paid to the government. तो ये जो मैन्युफैक्चरर होलसेलर है ना, ये अपने पॉकेट से कभी नहीं भरता है। ठीक है, भले ही वो लोग बोले अरे जीएसटी लगेगा जीएसटी लगेगा, नहीं, जीएसटी एक्चुअली कौन बेयर करने वाला है, जीएसटी एक्चुअली कंज्यूमर बेयर करने वाला है इसके लिए, क्योंकि पहले वाले लेवल पे सब जगह पे सेट ऑफ हो गया था। ठीक है, तो फाइनल, uh, टैक्सेस हमेशा कंज्यूमर ही बेयर करने वाला है। और last, there is no cascading effect of taxes, no cascading of taxes since only the value added at each stage is taxed under GST, there is no tax on tax. Okay, जैसे याद है वो पहले एक्साइज ड्यूटी वो कॉस्ट पे भी लग रहा था, वो सॉरी वैट, वैट की मैं बात कर रही हूँ, वो कॉस्ट के ऊपर वापस लग रहा था, वो एक्साइज ड्यूटी के ऊपर भी वैट लग रहा था, और प्रॉफिट के ऊपर तो लगना ही है। ठीक है, तो यहाँ पे वो चीज नहीं हो रहा and there is no cascading effect of taxes and GST does not differentiate between goods and services, thus the two are taxed at single rate. याद है मैंने आपको एक जगह बीच में बताया था डेफिशिएंसी में, पहले वाले, पहले वाले, अ, स्कीम के अंदर कोई कोई जगह पे बाइफर्केशन ही नहीं था कि ये गुड्स है कि सर्विस है। अगर बाइफर्केशन ही नहीं है कि ये गुड्स है कि सर्विस है, तो वो लोग महान लोग वैट भी लगा रहे थे, सर्विस टैक्स भी लगा रहे थे। यहाँ पे तो उन लोग बोल रहे हैं कोई डिफरेंशिएशन नहीं, नहीं गुड्स होने तो सर्विस टैक्स होने तो एक ही टैक्स लगेगा, दैट इज योर जीएसटी।
ठीक है, तो ये चार बेसिक पॉइंट्स हुए आपके कंसेप्ट ऑफ जीएसटी के अंदर। इतना समझ में आ गया? यस, ठीक है। और फिर यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, जो अभी हमने एग्जाम्पल लिया ना, यहाँ पे खाली फिगर्स चेंज हुआ है, बाकी सेम एग्जाम्पल है। ठीक है, एंड हर जगह पे उन्होंने बता दिया कि भाई इतने रुपीस का वैल्यू एडिशन था, इतना रुपीस गवर्नमेंट को पे किया, सेम सेम सेम, हमने खाली फिगर्स चेंज किया, बाकी पूरा का पूरा सेम एग्जाम्पल दिया हुआ है। आप एक बार रेफर कर लेना ये एग्जाम्पल को, सो दैट आपको वापस से एकदम क्लियर हो जाए। ठीक है, अभी चलो, अभी याद है हमने बात किया था गवर्नमेंट ऐसे ही एवं तो नया टैक्स नहीं लेकर आएगा, पुराने वाले सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम्स थे, ठीक है, वो डेफिशिएंसीज को मीट करने के लिए, वो डेफिशिएंसीज को मीट करने के लिए उन लोग ने ये नया वाला जीएसटी लेकर आया। तो उसके लिए समझते क्या डेफिशिएंसीज थे। ठीक है ना, despite the introduction of principle of taxation of value added in India at central level in the form of CENVAT, CENVAT is nothing but central excise duty, ठीक है, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी था ये आपका, and at the state level in the form of state VAT, its application always remained piecemeal, मतलब आधा अधूरा उन लोगों ने इम्प्लीमेंटेशन किया। ये फॉलोइंग रीजंस की वजह से क्या क्या प्रॉब्लम हुई देखो। हाँ, अभी सबसे पहले double taxation of a transaction as both goods and services as the distinction was often blurred. Software में उनको प्रॉब्लम था कि सॉफ्टवेयर को गुड्स समझे कि सर्विसेज समझे, उसके ऊपर दोनों लगता था। ठीक है, रेस्टोरेंट होता था, रेस्टोरेंट में बोलते हैं खाना भी देता है तो गुड्स भी है, सर्विस भी प्रोवाइड करता है, आपको सर्व भी करता है तो सर्विसेज भी है, दोनों लगाते थे। ठीक है, अल्टीमेटली कौन फंसा? कंज्यूमर फंसे। ये एक प्रॉब्लम था पुराने वाले के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट वाला problem, in the state level VAT, in the state level VAT, CENVAT, excise duty, excise duty load on the goods was not removed, leading to cascading of taxes. याद है वैट किसके ऊपर लग रहा था? वैट लग रहा था वैल्यू इंक्लूडिंग एक्साइज। अगर मेरे को आपको वापस से दिखाने का है तो I show it to you again. यहाँ पे देखो, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये देखो ना, यहाँ पे जब वैट लग रहा था टेन परसेंट पे, वो किसके ऊपर लग रहा था? Value including your excise duty, मतलब एक्साइज के ऊपर भी वैट लग रहा था, डबल टैक्स हो रहा था। ठीक है, फिर दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, दो CENVAT and state level VAT were essentially value added tax, एक दूसरे के सामने सेट ऑफ लेना पॉसिबल नहीं था। याद है मैंने आपको पूछा था जब हम ये वैट भर रहे हैं पंद्रह रुपए का, तब हम क्या पुराना वाला टैक्स को माइनस कर दें, क्योंकि हमने ऑलरेडी दस रुपए तो भर दिया है गवर्नमेंट को। तो उन्होंने बोला नहीं, क्यों नहीं बोला था? एक्साइज ड्यूटी जा रहा था सेंट्रल गवर्नमेंट को, वैट जा रहा था स्टेट गवर्नमेंट को, बोलता है हम ऐसा आपस में सेट ऑफ नहीं कर सकते हैं। तो ये देखो क्या बोला है, set off of one against the credit of another was not possible as CENVAT was a central level and state level VAT was a state level. दोनों अलग अलग गवर्नमेंट को रेवेन्यू जा रहा था, तो कौन सा गवर्नमेंट सेक्रीफाइस करेगा? कोई गवर्नमेंट सेक्रीफाइस करने वाला नहीं है। ठीक है, फिर उसके बाद में ये अलग पॉइंट है, there were several taxes in the states. Okay, state government को पावर दे दिया ना कॉन्स्टिट्यूशन ने, तुमको जो टैक्स लगाने का है लगाओ, तो सेंट्रल गवर्नमेंट शुरू। ठीक है, एक बार ऐसा पावर मिल गया तो, तो बात ही खत्म है।
Luxury tax, entertainment tax, multiple taxes उन्होंने लगा दिया जो वैट के अंदर सबस्यूम नहीं हुए थे। मतलब वैट तो लगता ही था, प्लस ये luxury tax, entertainment tax extra state लगाता था। अल्टीमेटली टैक्स बढ़ते जा रहा था, टैक्स बढ़ते जा रहा था, कस्टमर को प्रॉब्लम होते जा रहा था। अच्छा, फिर उसके बाद में next, VAT on goods was not integrated with tax on services. Goods के ऊपर वैट लगता था, सर्विसेज के ऊपर सर्विस टैक्स लगता था, और स्टेट लेवल पे ये प्रॉब्लम होता था। भले ही सेम स्टेट के अंदर ही सर्विस क्यों ना प्रोवाइड किया हो, स्टेट गवर्नमेंट के पास में पावर्स ही नहीं थी कि वो सर्विस टैक्स लगाए, क्योंकि सर्विस टैक्स लगाने के पावर्स तो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में था। लफड़ा। Okay, to remove the cascading effect of service tax, because service tax was levied only by the centre. अभी मैं आपको इसका एक और एग्जांपल देती हूँ, समझने का कोशिश करना। ये वाला पॉइंट है, फिफ्थ वाला जो पॉइंट है ना, इसका मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ। अभी लेट्स से फॉर एग्जाम्पल मेरे को आपको teaching सर्विस प्रोवाइड करनी है, ठीक है, मेरे को आपको teaching सर्विस प्रोवाइड करनी है एंड इसके लिए मुझे कुछ गुड्स चाहिएगा, ठीक है, मुझे कंप्यूटर चाहिएगा, मुझे कैमरा चाहिएगा, मुझे प्रोजेक्टर चाहिएगा, एक्सेट्रा, मुझे अलग अलग गुड्स चाहिए। तो मैंने क्या किया ना, मैंने कुछ गुड्स खरीदे, ओके, और मैंने है ना विद इन द सेम स्टेट खरीदा। तो वो गुड्स का एकदम बेसिक एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है, वो गुड्स का कॉस्ट आया सौ रुपया। अब मैंने वो गुड्स खरीदा, वो टाइम पे वैट लग गया उसके ऊपर, मानो दस रुपया, और ये तो टोटल हो गया एक सौ दस रुपया। ये गुड्स मैंने यूज किए बिकॉज मुझे इसके बाद में एक सर्विस प्रोवाइड करनी थी, ठीक है। उसके बाद में ये गुड्स यूज करने के बाद में मैंने इसके ऊपर थोड़ा प्रॉफिट ऐड किया, मानो मैंने इसके ऊपर दो सौ रुपये का प्रॉफिट ऐड किया, ठीक है, या फिर एक काम करते हैं राउंड फिगर ले लेते हैं, मैंने इसके ऊपर है ना एक सौ नब्बे का प्रॉफिट ऐड किया और मेरा टोटल कॉस्ट ऑफ सेल्स हो गया, ओके, कॉस्ट ऑफ सेल्स मेरा हो गया यहाँ पे तीन सौ रुपया। मैंने सोचा चलो ठीक है, मैंने जो गुड्स खरीदा था उसका तो पैसा वसूल हो गया, प्रॉफिट ऐड कर दिया क्योंकि मैंने। और फिर इसको जब मैं जब cost of sales of service जब मैं प्रोवाइड करने गई तब गवर्नमेंट ने इसके ऊपर सर्विस टैक्स लगा दिया, ठीक है। गवर्नमेंट ने क्योंकि बोला कि आप ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो इसके ऊपर सर्विस टैक्स लगेगा, और मानो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर सर्विस टैक्स लगा दिया at the rate of at total amount of eighteen rupees, या फिर लेट्स से टेन परसेंट ही ले लेते हैं, तीस रुपये हो गया। और total amount, total selling price charge from my customer is equal to three thirty rupees, ठीक है। अभी देखो ना यहाँ पे, अभी इन लोग ने कैसे किया पता है, ये जो सर्विस टैक्स लगाया ना, ये एट द रेट टेन परसेंट लगाया, वैट भी एट द रेट टेन परसेंट लगाया। अभी ये जो सर्विस टैक्स लगाया ये किसके ऊपर लगाया, ये ये थ्री हंड्रेड के ऊपर लगा, ये 300, ये 300 कैसे बना? ये यहाँ से शुरू हुआ ना बनना, मतलब ये सर्विस टैक्स आपने देखा ये किस किस के ऊपर लगा है? ये कॉस्ट के ऊपर भी लगा है, ये वैट के ऊपर भी लगा है, ये प्रॉफिट के ऊपर भी लगा है। प्रॉफिट के ऊपर लगना मेरे को समझ में आता है, पर ये 100 रुपए के ऊपर तो ऑलरेडी वैट लग चुका था। सेम लॉजिक, ये 100 रुपए के ऊपर तो ऑलरेडी वैट लग चुका था और प्रॉफिट के ऊपर लगा कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वैट के ऊपर तो सर्विस टैक्स मत लगा, ठीक है। फिर अभी इसके बाद में सवाल उठा, एक काम करो ना, जब आप गवर्नमेंट को ये 30 रुपया भर रहे हो तब उसमें से जो पहले वैट भरा था वो माइनस कर दो, सेट ऑफ ले लो, आईटीसी बेनिफिट ले लो। लेकिन वो अवेलेबल था या फिर वो अवेलेबल नहीं था? वो अवेलेबल नहीं था। क्यों? बिकॉज ये जो वैट है ना, ये गया था स्टेट गवर्नमेंट के पास में, और ये तो था ऑन गुड्स, और ये जो लगा रहे हैं ना ये लोग, ये जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ऑन सर्विसेज। दोनों डिपार्टमेंट आपस में मिले जुले हैं या फिर टोटली अलग थे पुराने वाले इसके अंदर? टोटली अलग थे। तो इसीलिए उन लोग ने बोला है service tax was levied by the centre and VAT was not integrated with tax on services. Yes. अच्छा, दूसरा प्रॉब्लम, सब कुछ with in the same state हो रहा है, तो भी रेवेन्यू किसके पास जा रहा था? तो भी थोड़ा रेवेन्यू सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जा रहा था। क्यों? क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के पास में सर्विस टैक्स लेवी करने के पावर्स ही नहीं थे। तो किसका लॉस हो गया? स्टेट गवर्नमेंट का लॉस हो गया। स्टेट गवर्नमेंट क्यों सर्विसेज को प्रमोट करेगा? वो नेक्स्ट पॉइंट के अंदर बोला, with service sector being the fastest growing sector in the economy, the exclusion of services, the exclusion of services from the tax base of the states potentially eroded their tax buoyancy. मतलब क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट सर्विसेज के ऊपर टैक्स नहीं लगा पा रहा था, ध्यान से सुनो, स्टेट गवर्नमेंट सर्विसेज के ऊपर टैक्स नहीं लगा पा रहा था, इस वजह से स्टेट गवर्नमेंट का रेवेन्यू नहीं बढ़ पा रहा था, बराबर है, ठीक है। Next, CST was another source of distortion in terms of its cascading nature since it was non-vatable. Non-vatable मतलब CST का क्रेडिट अवेलेबल नहीं था। CST कौन लगा रहा था? CST लगा रहा था सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट जब CST लगा रहा है तभी भी उसके ऊपर कोई भी, उसका कोई भी क्रेडिट अवेलेबल नहीं था। एग्जाम्पल दूं मैं आपको इसका, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दो। लेट्स से, लेट्स से मेरे को ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट बेचने का है, ठीक है, ये एसी रिमोट है, ये मुझे सेल करना है, ये मेरा अल्टीमेट फिनिश गुड्स। अच्छा, ये बेचने के लिए मुझे कुछ तो सर्विसेज लेनी पड़ेगी सबसे पहले तो, ठीक है। मुझे क्या, मुझे कुछ इंजीनियर की सर्विस लेनी पड़ेगी, कोई टेक्नीशियन की सर्विस वगैरह लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले ना मैंने इनपुट सर्विस लिया, ठीक है, मैंने किसी से इनपुट सर्विस लिया लेट्स से सौ रुपया, और उसके ऊपर सर्विस टैक्स चार्ज हो गया था, let's say ten percent service tax charge हो गया एक सौ दस, मेरे लिए टोटल कॉस्ट पड़ा एक सौ दस रुपया। ठीक है, उससे है ना मेरा ये रिमोट बन गया। उसके बाद में, ठीक है, ये, ये मैंने खरीदा नहीं है, मैंने बनवाया, ठीक है, इसके लिए मैंने कुछ सर्विस ली, उसके ऊपर सर्विस टैक्स लग गया, तो ये मेरा अब तक का कॉस्ट हो गया। अभी मैंने इसके ऊपर है ना मानो कुछ प्रॉफिट ऐड किया, मानो मैंने इसके ऊपर चालीस रुपए का प्रॉफिट ऐड किया, तो मेरा अभी कॉस्ट ऑफ सेल्स आ गया एक सौ पचास रुपया, वन फिफ्टी रुपीज। अब मैंने ये रिमोट को बेचा कोई दूसरे स्टेट में, अब जब मैं इसको कोई दूसरे स्टेट में बेच रही हूँ तब इसके ऊपर सीएसटी लगेगा पुराने वाले रेजिम के अंदर। मानो सीएसटी लगा at the rate of ten percent, पंद्रह रुपया, total amount is equal to one sixty five. ठीक है, अब मैंने क्या सोचा, अरे यार ये पंद्रह रुपया है ना, ये इसके ऊपर लग रहा है, इसके ऊपर लग रहा है, इसके ऊपर लग रहा है, तो ये तो टैक्स ऑन टैक्स हो रहा है। तो एक काम करते हैं ना, गवर्नमेंट को पे करते वक्त फिफ्टीन रुपीज ये पे करते वक्त मैंने ऑलरेडी जब ये सर्विस लिया था तब मैंने ऑलरेडी दस रुपया पे कर दिया था ना, तो इसका क्रेडिट ले लेता है। चलेगा कि नहीं चलेगा? नहीं चलेगा। Okay, even if it is lying with the same government, even if it is lying with the same government, CST के सामने आपको कुछ भी सेट ऑफ करने का बेनिफिट नहीं मिलता था। ठीक है, and same vice versa. Let's say मैंने आपको सर्विस प्रोवाइड करने से पहले कैमरा परचेज किया और वो भी दूसरे स्टेट से परचेज किया, let's say hundred plus ten percent hundred and ten. ठीक है, दूसरे स्टेट से परचेज किया तो जब मैंने परचेज किया था तब उसके ऊपर सीएसटी लगा होगा। ठीक है, फिर उसके बाद में मैंने इसके अंदर थोड़ा अपना प्रॉफिट ऐड किया और मैंने सोचा चलो ठीक है teaching सर्विस देना प्रोवाइड स्टार्ट करता है, तो मैंने फिर उसके बाद में सर्विस टैक्स चार्ज किया at the rate of ten percent. अब ये फिफ्टीन रुपीज से मैं आपसे कलेक्ट करूंगी, स्टूडेंट से कलेक्ट करूंगी एंड गवर्नमेंट को भर दूंगी। फिर मुझे याद आएगा अरे यार मैंने ऑलरेडी कुछ टैक्स तो ये सेम चीज़ के लिए गवर्नमेंट को भर दिया ना। फिर मुझे याद आया अरे यार टेन का बेनिफिट ले सकता है, चलेगा कि नहीं चलेगा? नहीं चलेगा। ठीक है, भले गवर्नमेंट सेम है, सीएसटी भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जा रहा था, सर्विस टैक्स भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जा रहा है, फिर भी नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि उन्होंने बोला था कि सीएसटी का क्रेडिट ही नहीं मिलता, सीएसटी का बिल्कुल भी क्रेडिट ही नहीं मिलता, वो यहाँ पे लिखा। उस वजह से can we say tax on tax हो रहा था। और last point, being an origin based tax, okay, being an origin based tax, CST was also against one of the basic principles of consumption taxes. अपना इनडायरेक्ट टैक्सेस जब इंडिया में इंट्रोड्यूस हुआ था ना, उसका फंडामेंटली क्या था पता है? कि टैक्स वो पर्टिकुलर स्टेट के गवर्नमेंट को जानी चाहिए जहां पे अल्टीमेटली गुड्स कंज्यूम हो रहा है।
बट सीएसटी अलग ही निकला। सीएसटी क्या बोलता है पता है? जहां से ओरिजिन हुआ ना, जहां से ओरिजिन हुआ, जहां से गुड्स का मूवमेंट स्टार्ट हुआ, वो गवर्नमेंट को जाने दो। भाई साहब, following the principles of indirect taxes और going against the principle of indirect taxes, it is totally going against the principle of indirect taxes. तो सीएसटी में वो दूसरा लफड़ा हो गया, एक तो उसका क्रेडिट अवेलेबल नहीं है, दूसरा कंसेप्ट ही गलत हो गया। आपको याद है अभी मैंने एक डायग्राम बनाया था यहाँ पे, हम्म, कि अगर इंटर स्टेट हुआ, इंटर यूनियन टेरिटरी वगैरह हुआ, तो सबसे पहले हम आईजीएसटी चार्ज करते हैं और फिर बैक एंड पे गवर्नमेंट उसको डिवाइड करता है, एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट में और एक स्टेट गवर्नमेंट में। मैंने आपको तब पूछा था कौन से स्टेट गवर्नमेंट को, तो आपने मुझे ल-, बोला था मैम जहाँ पे डेस्टिनेशन हो रहा है, जहाँ पे डेस्टिनेशन हो रहा है वो वाले। सो ये कंसेप्ट पे आपका जीएसटी बेस्ड है, पर ये वाले कंसेप्ट पे आपका सीएसटी बेस्ड नहीं था, समझ रहा है ना? तो सीएसटी टोटल का टोटल आपका डिस्टॉर्शन हो गया। एंड ये आपको एट रीजंस दिए हुए हैं, ठीक है, ये आपको एट रीजंस दिए हुए हैं जो आपके पुराने वाले सिस्टम के अंदर डेफिशिएंसी था, पुराने वाले सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम था, एंड वो प्रॉब्लम उन्होंने मीट करने का कोशिश किया है। समझ रहा है इतना? यस, मैनेजेबल है यहाँ तक, ठीक है। चलो यहाँ तक आपका एकदम बेसिक खत्म होता है अबाउट अदर लॉज, पुराने वाले लॉज, फिर जीएसटी क्यों आया, जीएसटी कैसे आया, GST consumption, GST constitution bill वगैरह कैसे बना, एक्ट कैसे बना, जीएसटी लॉज कैसे आया, वो चार पांच एक्ट्स आपके कैसे इंट्रोड्यूस हुए, वो सब यहाँ पे खत्म होता है। इसके बाद में, इसके बाद में लोग जो कुछ भी बात करने वाला है ना, वो पूरा का पूरा जीएसटी पॉइंट ऑफ व्यू बात करने वाला है, ठीक है, पूरा का पूरा जीएसटी पॉइंट ऑफ व्यू। भाई जीएसटी के अंदर है क्या, जीएसटी कैसे वर्क करने वाला है, ठीक है, क्या क्या बेनिफिट्स मिलने वाला है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो सब यहाँ से स्टार्ट होएगा, ठीक है। चलो का-, चालू करें आगे। हम्म, अ, अभी हम जा रहे हैं नेक्स्ट पार्ट पे, जहाँ पे सब कुछ हम जीएसटी के बारे में बात करने वाले हैं। ओके, पूरा का पूरा डिटेल में अपन जीएसटी के बारे में बात करने वाला है। अ, क्या बेनिफिट्स है जीएसटी का, कैसे आएगा, क्या टैक्सेस होंगे, आईटीसी का बेनिफिट वगैरह कैसे मिलेगा, सारी की सारी चीज़ें हम यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे ध्यान दो, ठीक है, मैं यहाँ पे पहले बोलने वाली हूँ, फिर उसके बाद में हम बुक से पढ़ लेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो जीएसटी वाला जो टैक्स है हमने ऑलरेडी देखा, वो लेकर कैसे आया हम, हम कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट करके, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट करके हम जीएसटी का टैक्स लेकर आए, ठीक है। और वहां पे हमने पढ़ा था कि उनको ड्यूअल पावर्स देना था, याद है, ड्यूअल पावर्स देना था, तो वो लोग ड्यूअल मॉडल लेकर आए। ड्यूअल मॉडल का क्या मतलब है, ठीक है, सिर्फ इंग्लिश टर्म ही नहीं है, ड्यूअल मॉडल का मतलब है उन्होंने दोनों गवर्नमेंट को पावर्स दिए, central government as well as state government, दोनों के पास में पावर्स है, दोनों अपने अपने टैक्सेस लेवी करेंगे एंड रेवेन्यू अर्न करेंगे, ठीक है। ये तो एक बेसिक था।
दूसरी चीज, ठीक है, अभी सिंस पावर्स आ गया है central government and state government, उन लोग एक ही टैक्स कलेक्ट करने वाला है, सिर्फ जीएसटी कलेक्ट करने वाला है। बट जीएसटी के अंदर भी आपको याद है चार अलग अलग नाम था टैक्सेस का। यस, एक तो आपका होगा सेंट्रल जीएसटी, दूसरा आपका होगा स्टेट जीएसटी, तीसरा आपका होगा यूटी जीएसटी एंड चौथा आपका होगा आईजीएसटी। ये अलग अलग टाइप ऑफ टैक्सेस वो लोग कलेक्ट करने वाला है। अब आप मैं, मैं लिखते जाती हूँ, आप मुझे फटाफट बताते जाओ। सीजीएसटी, सीजीएसटी ये कौन लेवी करने वाला है एंड कौन कलेक्ट करने वाला है, कौन लगाने वाला है एंड ये रेवेन्यू किसके पास जाएगा। तो ये लगाने भी वाला है सेंट्रल गवर्नमेंट और ये रेवेन्यू भी पूरा का पूरा जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, ठीक है। अगर मैं अभी एसजीएसटी का बात करूँ तो एसजीएसटी कौन लगाने वाला है, एसजीएसटी लगाएगा स्टेट, ओके, वो रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट ये टैक्स लगाएगा और अपना रेवेन्यू लेके जाएगा। अगर मैं यूटीजीएसटी का बात करूँ तो कैन वी से उसके अंदर वो पांच आने वाले, call D and others, yes, तो ये एक तरह से फिलहाल हम बोलेंगे this will be imposed by the union territory, okay, it is levied by that particular union territory और वो रेवेन्यू भी यूनियन टेरिटरी के पास में जाएगा। और आईजीएसटी इंपॉर्टेंट था ये, आईजीएसटी आपको याद है, आईजीएसटी ये लेवी कौन करने वाला है, आईजीएसटी लेवी करेगा central government, okay, IGST levy करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट। उसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ये रेवेन्यू को डिवाइड करेगा, थोड़ा पोर्शन अपने पास में रखेगा, दैट इज थोड़ा पोर्शन, पोर्शन सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में रखेगा और थोड़ा सा पोर्शन उसके बाद में दे देगा वो पर्टिकुलर स्टेट या यूनियन टेरिटरी को जहां पे डेस्टिनेशन है। याद आ रहा है ये सब अभी लिंक हो पा रहा है, ठीक है। तो ये अलग अलग टाइप ऑफ टैक्सेस वो लोग लेकर आए। अच्छा मैम, कब कौन सा टैक्स लगेगा? टाइप ऑफ टैक्सेस तो पढ़ लिया, ओके, टाइप्स ऑफ टैक्सेस तो पढ़ लिया, लेकिन कब कौन सा टैक्सेस लगेगा वो कैसे पता चलेगा? तो वो डिपेंड करता है कौन से टाइप का सप्लाई हो रहा है या फिर कौन से टाइप का ट्रांजैक्शन हो रहा है। फिलहाल हमने सप्लाई के बारे में ज्यादा कुछ बात नहीं किया है, तो हम एटलीस्ट ऐसे समझ लें कौन से टाइप का सप्लाई हो रहा है। अगर ये इंटर स्टेट है और अगर ये इंट्रा स्टेट है, इंट्रा मतलब हमेशा कैसे याद रखोगे, इंट्रा मतलब विद इन, ठीक है। अगर विद इन द सेम स्टेट है, इंट्रा स्टेट है, तो कौन सा लगने वाला है? दो टाइप ऑफ टैक्सेस फटाफट बताओ। एक तो आपका सीजीएसटी लगेगा, दूसरा आपका एसजीएसटी लगेगा, ठीक है। दूसरा अगर मैंने आपको बोला इंट्रा यूनियन टेरिटरी, एक ही यूनियन टेरिटरी के बीच में लग रहा है, तो कौन सा टैक्स लगेगा? एक तो सीजीएसटी लगेगा और दूसरा यूटीजीएसटी लगेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में नेक्स्ट वाला, अगर इंटर स्टेट है, ठीक है, इंटर स्टेट है, इंटर स्टेट मतलब दो डिफरेंट स्टेट्स के बीच में, टू डिफरेंट स्टेट्स, तो एक ही टाइप ऑफ टैक्स लगेगा, दैट इज योर आईजीएसटी। उसके अंदर में वो आईजीएसटी डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल हम वो डिवीजन के बारे में ज्यादा कंसर्न नहीं है।
फिर उसके बाद में अगर इंटर यूनियन टेरिटरी हो गया, दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरीज के बीच में हो गया, दो डिफरेंट यूनियन टेरिटरीज, तो भी वापस से क्या लगेगा, तो भी वापस से आपका आईजीएसटी लगेगा। और तीसरा लास्ट केस, अगर एक स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी के बीच में हो गया, एक स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी के बीच में हो गया, तो फिर क्या लगने वाला है, तो वापस से आईजीएसटी लगेगा एंड वो रेवेन्यू वापस से डिवाइड हो जाएगा। इतना समझ में आ रहा है, ठीक है। और फिर उसके बाद में ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया था, मैं वापस ही, मैंने यहाँ पे वापस से रिपीट किया। अभी मानो फॉर एग्जाम्पल इंपोर्ट ट्रांजैक्शन है, इंपोर्ट ऑफ गुड्स, अ, वाला ट्रांजैक्शन है, मतलब कोई फॉरेन कंट्री से, कोई फॉरेन कंट्री से गुड्स इंडिया में आ रहा है। अभी my question to you is, ये इंटरस्टेट होने वाला है या फिर ये इंट्रा स्टेट होने वाला है? तो उन लोग ने बोला कि this is going to be deemed, okay, assume कर लेंगे this will be deemed as what, this will be deemed as interstate. Okay, अगर इसको डीम करना है एज इंटरस्टेट तो फिलहाल हम खाली यहीं तक कंक्लूड करेंगे दैट इंपोर्ट के टाइम पे आईजीएसटी एप्लीकेबल होने वाला है। क्या कहा मैंने, इंपोर्ट के टाइम पे आईजीएसटी एप्लीकेबल होने वाला है। समझ रहा है इतना? Similarly, similarly when there is export, that is India से गुड्स जा रहा है कोई दूसरे फॉरेन कंट्री, ठीक है। फिलहाल हम ये सब नहीं पढ़ रहे कि टैक्स कब एप्लीकेबल होगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के टाइम पे कौन भरेगा, हम वो सब नहीं पढ़ रहे हैं। हम फिलहाल खाली इतना क्लासीफाई कर रहे हैं कि ये कौन से टाइप का सप्लाई होगा। So this will be again deemed as what, दो अलग कंट्री इन्वॉल्व हो गया ना, तो इंट्रा तो आप बना ही नहीं सकते हो इसको। So this will be again deemed as interstate, and if it is deemed as interstate वापस से क्या एप्लीकेबल हो जाएगा, आईजीएसटी एप्लीकेबल हो जाएगा। समझ रहा है इतना? ठीक है। तो ये आपका टाइप्स ऑफ टैक्सेस तो यहाँ पढ़ लिया, और फिर कब कौन सा टाइप ऑफ टैक्सेस एप्लीकेबल होने वाला है वो हमने नेक्स्ट पढ़ लिया। ठीक है। अभी देखो, अभी यहाँ पे कुछ अलग कुछ इंपॉर्टेंट समझने का कोशिश करो। अभी इन लोग ने क्या किया पता है, जीएसटी हमको पता है ये दोनों चीजों के ऊपर एप्लीकेबल होने वाला है, ये गुड्स के ऊपर भी एप्लीकेबल होने वाला है, ये सर्विसेज के ऊपर भी एप्लीकेबल होने वाला है। अभी इंडिया में इतने सारे टाइप के गुड्स है और इतने सारे टाइप के सर्विसेज है, हम सोच भी नहीं सकते, ठीक है। हमको खाली ब्रॉड ब्रॉड आइटम्स ऐसे देखेंगे तो हमको पता चलता है अच्छा हाँ ये गुड्स है, ये गुड्स है, ये गुड्स है। और फिर अगर हम अलग अलग टाइप ऑफ सर्विसेज के बारे में सोचेंगे तो हमको एक एक क्लिक होगा। बट अभी जीएसटी लॉ जब बनेगा, लॉ मेकर को तो सब कुछ ध्यान में रख के बनाना पड़ेगा। यस, तो लॉ मेकर को तो हर टाइप ऑफ गुड्स क्लासीफाई करना पड़ेगा, हर टाइप ऑफ सर्विसेज लिस्ट करना पड़ेगा। एंड इंडिया में है ना, हर गुड्स के ऊपर, हर सर्विसेज के ऊपर अलग-अलग रेट ऑफ टैक्सेस एप्लीकेबल है। ठीक है, example, rate of tax on a AC remote will be different, rate of tax on a mobile phone is going to be different. समझ में आ रहा है? तो उन्होंने क्या कर दिया है, एक रेट शेड्यूल बना दिया है। क्या बोला मैंने, उन लोग ने एक रेट शेड्यूल बना दिया और ये रेट शेड्यूल के अंदर इन्होंने क्या किया है, सब गुड्स को क्लासिफाई कर दिया। ओके, एक category of goods, example let's say remotes, तो रिमोट्स को एक, एक नाम के अंदर क्लासीफाई कर दिया। ओके, बॉटल तो वाटर बॉटल हो गया, इंक बॉटल हो गया, सारे टाइप के बॉटल्स एक जगह पे क्लासीफाई कर दिया एंड फिर उसके अंदर उन्होंने डिवाइड कर दिया, ये 18% पे रहेगा, ये 12% पे रहेगा, ये 28% पे रहेगा, so on and so forth. ठीक है, अभी ये जो गुड्स का क्लासिफिकेशन हुआ है ना, इसके लिए इन लोगों ने कोडिंग मेथड यूज किया है कॉल्ड एज HSN। ठीक है, गुड्स को क्लासिफाई करने के लिए कोडिंग मेथड यूज किया है called as HSN। H N, HSN stands for harmonised, harmonised system of nomenclature. ठीक है, ये बेसिकली एक इंडिया का मेथड नहीं है, ये ग्लोबली यूज्ड मेथड है, जहां पे उन लोग इंडिया में let's say there are 5000 goods, so 5000 goods को इन लोग ने एक, जिसे अपन सीरियल नंबर नहीं देते क्या, वैसे उन लोग ने HSN कोड देके वो गुड्स को क्लासिफाई कर दिया है और हर HSN के लिए, हर HSN कोड के लिए, हर सीरियल नंबर के लिए अलग-अलग रेट्स ऑफ टैक्सेस प्रिस्क्राइब्ड है। ठीक है, कस्टम्स में भी, कस्टम्स जब आप पढ़ोगे, कस्टम्स में भी सेम वे ऑफ क्लासिफिकेशन दिया हुआ है एंड आपके गुड्स के अंदर भी, सॉरी जीएसटी के अंदर भी सेम वे ऑफ क्लासिफिकेशन दिया हुआ है। ठीक है, तो गुड्स का क्लासिफिकेशन नेक्स्ट टाइम मैं आपको पूछूं तो वो कौन से बेसिस पे हुआ है, on the basis of HSN। ठीक है, अभी सेम वे सर्विसेज को भी क्लासिफाई करना पड़ेगा। अभी इंडिया में कितने सारे टाइप ऑफ सर्विसेज है, एसी रिपेयरिंग मानो, फैन रिपेयरिंग मानो, teaching सर्विसेज मानो, अकाउंटेंसी सर्विसेज मानो, बुक कीपिंग सर्विसेज मानो, कंसल्टेंसी सर्विसेज मानो, ऑडिटिंग सर्विसेज मानो, और भी प्लम्बिंग सर्विस, कितने कितने सारे type of services, printing services मानो एक्सेट्रा। तो अगेन हर सर्विसेज को उन लोग ने क्लासिफाई कर दिया है on a basis called as service accounting code. क्या लिखा मैंने यहाँ पे, SAC stands for service accounting code and हर सर्विस को, हर सर्विस को इन लोग ने एक कोड दे के रखा हुआ है जहां पे उन्होंने अलग-अलग टाइप ऑफ सर्विसेज को ग्रुप करके रख दिया है एंड वो ग्रुप के ऊपर एक particular rate of taxes applicable. समझ रहे हैं? तो गुड्स का क्लासिफिकेशन एक वे में हुआ है, सर्विसेज का क्लासिफिकेशन एक दूसरे वे में हुआ है। गुड्स क्लासिफिकेशन के लिए उन्होंने कोड यूज किया है HSN code, services classification के लिए उन्होंने कोड यूज किया है SAC कोड। ओके, जब हम आगे जाएंगे चार्ज ऑफ जीएसटी वाले चैप्टर में, तब हम वापस ये क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे इन डिटेल। ओके, बट ऐसा नहीं है कि इन्होंने रैंडम क्लासिफिकेशन कर दिया, बराबर ग्रुप के अंदर डिवाइड किया हुआ है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, let's take the example of a paper. ठीक है, तो मेन हेडिंग उन्होंने दे दिया पेपर। ठीक है, फिर पेपर के अंदर paper for printing, newspaper, gift wrapping paper, etcetera etcetera, ऐसे उन्होंने उसको फर्दर क्लासीफाई, ऐसे रैंडम नहीं लिख दिया। ठीक है, तो ऐसे उन्होंने हर एक प्रोडक्ट को अलग-अलग क्लासीफाई किया, सबको अलग-अलग कोड दिया और सबके आगे उसका रेट ऑफ जीएसटी लिख दिया। समझ रहे हैं ना? जब हम आगे जाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी, ठीक है, प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे उन्होंने वो रेट शेड्यूल बनाया।
ठीक है, वैसे उन्होंने सर्विसेज के लिए भी करके रख दिया, सो दैट अभी देखो ना, अगर मुझे कोई नया बिजनेस चालू करने का है तो मैं इजीली ढूंढ सकती हूँ ना। फिर अभी जैसे मेरा, अ, मानो फॉर एग्जाम्पल मेरा गिफ्ट रैपिंग पेपर का बिजनेस है, तो मैं सीधा वो पेपर वाले शेड्यूल में जाऊंगी, पेपर वाले शेड्यूल में जाके मैं ढूंढ लूंगी कि मैं किधर फॉलो करती हूँ, एंड फिर उससे मुझे मेरा एच एस एन कोड भी मिल जाएगा और उससे मुझे मेरा रेट ऑफ जीएसटी भी मिल जाएगा। समझ रहा है इतना? ठीक है। फिर उसके बाद में ये तो हो गया आपका क्लासिफिकेशन के बारे में। अब उन लोग ने तीन और कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किए, ठीक है, जीएसटी के अंदर ही उन लोगों ने तीन और कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया कॉल्ड एज, सबसे पहली बात तो, सबसे पहली बात तो कि भाई जीएसटी के अंदर रजिस्ट्रेशन कैसा होगा, ठीक है। सबसे पहले तो ये बोला जीएसटी के अंदर रजिस्ट्रेशन किसको लेना पड़ेगा एंड कैसे होगा, क्या बेसिस पे होगा। दूसरा, क्या किसी को कुछ एग्जेम्पशंस भी अवेलेबल है, ठीक है। अभी कोई भी नया लॉ आता है तो सब उसमें ढूंढने का तो कोशिश करते हैं ना, कहीं मेरे ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल है या फिर मेरे को एग्जेम्पशन है, ठीक है। और दूसरा, दूसरा एक आएगा कॉल्ड एज कॉम्पोजिशंस की, देखेंगे वो क्या है, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे, अभी जीएसटी के अंदर रजिस्ट्रेशन, मानो मैंने अभी, मैं अभी न्यू न्यू सीए बनी हूँ एंड मैंने अपना नया नया प्रैक्टिस स्टार्ट किया, ठीक है, प्रैक्टिस भी सर्विस के अंदर ही आता है। तो क्या अभी मानो मुझे एक क्लाइंट मिला है जिससे मैंने रेवेन्यू चार्ज किया है फॉर एग्जाम्पल 1 लाख रुपी, ओके, फीस चार्ज किया 1 लाख रुपी, तो क्या वो फर्स्ट 1 लाख के ऊपर भी टैक्स लगेगा? मुझे जीएसटी के अंदर खुद को रजिस्टर करना पड़ेगा, हाँ या ना? दैट इज द क्वेश्चन। तो उन्होंने बोला अरे यार ऐसे तो फिर कितने सारे प्रोवाइडर्स हैं जो जिन्होंने नया नया बिजनेस चालू किया हुआ रहता है, तो हाथों हाथ जैसे ही वो पर्सन बिजनेस चालू करता है एंड जब तक उसका टर्नओवर एक थ्रेशोल्ड लिमिट, एक लिमिट एक्सीड नहीं कर देता है, तब तक उसको जीएसटी के अंदर मत लेकर आओ, ठीक है। बंदा अभी भी छोटा है, ठीक है, उसको ये भी नहीं पता कि वो बिजनेस आगे कंटिन्यू करेगा भी कि नहीं करेगा। तो जब तक उसका टर्नओवर, टर्नओवर आपको समझता है सेल्स, जब तक उसका टर्नओवर, जब तक उसका एग्रीगेट टर्नओवर, टोटल टर्नओवर जब तक एक पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड लिमिट एक्सीड नहीं करता है तब तक उसको रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन जैसे ही उसने थ्रेशोल्ड लिमिट एक्सीड किया वैसे उसको जीएसटी रजिस्ट्रेशन तो लेना पड़ेगा, फिर नहीं बच सकता, फिर वो नहीं बच सकता। अच्छा खासा अमाउंट कमाना चालू कर दिया एंड तुम गवर्नमेंट को टैक्स नहीं भरोगे, ये ना हो पाई, ये नहीं हो सकता, ठीक है। अभी अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग जीएसटी थ्रेशोल्ड लिमिट्स दिया हुआ है, क्योंकि ये स्टेट्स डिसाइड करता है, ठीक है, ये स्टेट्स डिसाइड करता है। जैसे महाराष्ट्र है तो महाराष्ट्र एक अलग थ्रेशोल्ड लिमिट भी दे सकता है, ठीक है, या फिर सारे स्टेट्स मिलके भी एक थ्रेशोल्ड लिमिट डिसाइड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। क्योंकि जीएसटी रजिस्ट्रेशन है ना, ये GST registration state wise registration होता है। अभी मानो मेरा ऑफिस महाराष्ट्र में है तो मुझे महाराष्ट्र गवर्नमेंट के पास में जाके रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, तो वो गवर्नमेंट ही मुझे बताएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन का थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है, ठीक है। फिर दूसरा, चलो अभी मानो I am providing some essential Okay, I am providing some essential goods और सर्विसेज, ठीक है, मैं कुछ important goods and services provide, important जैसे फॉर एग्जांपल मानो मैं मिल्क प्रोवाइडर हूँ, मिल्क सप्लायर हूँ, ठीक है, या फिर मैं फ्रेश फ्रूट सप्लायर हूँ, फ्रेश वेजिटेबल सप्लायर हूँ, जूस की बात नहीं कर रही हूँ, fresh fruits, fresh vegetables, cut fruits, मैं उसकी सप्लायर हूँ। तो इन दैट केस गवर्नमेंट बोलता है कि यार ये तो जनरल चीज़ है, एग्स है, कर्ड हो गया, मिल्क हो गया, बोलते ये जनरल चीज़ है, इसका एक्सेस सबको मिलना चाहिए, तो इसका प्राइस क्यों बढ़ा है कस्टमर के लिए, ठीक है। देखो जीएसटी लगाते तो कंज्यूमर के लिए प्राइस बढ़ ही जाता है। तो उन्होंने बोला कोई कुछ कुछ, ठीक है, नॉट सब बट कुछ कुछ ऐसे गुड्स होंगे एंड कुछ कुछ ऐसे सर्विसेज होंगे जो उन लोगों ने टोटली एग्जेम्प्ट कर दिया है जीएसटी के अंदर। एग्जाम्पल जैसे मेडिकल सर्विसेज है, तो कुछ कुछ मेडिकल सर्विसेज जो हॉस्पिटल्स, डॉक्टर्स एक्सेट्रा ये लोग देते हैं उसके ऊपर जीएसटी हटा दिया। बोला भाई ऑलरेडी बेचारा पेशेंट है, इतना परेशान है, उसके ऊपर भी तुम जीएसटी लगाओगे, ठीक है। तो कुछ एग्जेम्पशंस, मैं सब नहीं बोल रही हूँ, कुछ एग्जेम्पशंस ऐसे हैं जो जीएसटी डिपार्टमेंट ने दिए हुए हैं, जो हम पढ़ेंगे स्पेसिफिकली इन एग्जेम्पशंस चैप्टर, ठीक है। ये, ये रजिस्ट्रेशन के बारे में हम पढ़ेंगे इन रजिस्ट्रेशन चैप्टर, एग्जेम्पशंस के बारे में हम पढ़ेंगे एग्जेम्पशंस चैप्टर के अंदर, ठीक है। और फिर, और फिर गवर्नमेंट ने एक स्कीम लाई, ठीक है, गवर्नमेंट ने एक स्कीम लाई कॉल्ड एज कॉम्पोजिशन स्कीम। अभी कॉम्पोजिशन स्कीम गवर्नमेंट ने किसके लिए लाया? Mainly for small business person, ठीक है। जो लोग में ना, जहां पर ना अमाउंट इतना ज्यादा नहीं होता पर क्वांटम ऑफ ट्रांजैक्शंस बहुत हो जाता है, ठीक है। अभी जैसे जनरल स्टोर का एक आप एग्जाम्पल लो ना, वहां पे कोई आता है दस रुपए का चॉकलेट खरीद के जाता है, कोई आता है बीस रुपए का ब्रेड खरीद के जाता है, एग्जाम्पल, कोई आता है मानो फिफ्टी रुपीज का मैदा खरीद के जाता है, एग्जाम्पल एग्जाम्पल एग्जाम्पल, ठीक है। तो अभी उन लोग का टर्नओवर, अभी कुछ कुछ ग्रोसरी स्टोर बहुत बड़े होता है, ठीक है, लेकिन कुछ कुछ ग्रोसरी स्टोर होता है बहुत छोटे होता है, ठीक है। कुछ कुछ सर्विस प्रोवाइडर, सलून होता है, सलून, हेयर कटिंग सलून, कुछ कुछ होता है, इनका टर्नओवर इतना नहीं होता, पर क्वांटम ऐसे क्वांटिटी बहुत ज्यादा दिखता है, अरे आज दस कस्टमर आए, अरे आज बीस कस्टमर आए, लेकिन टर्नओवर इतना नहीं हुआ। तो उनके लिए ना गवर्नमेंट ने कॉम्पोजिशन स्कीम लाया, ठीक है, जिसमें गवर्नमेंट बोलते हैं काम करो, बेचारा तुम लोग वैसे भी इतना धंधा कर नहीं पा रहे हो, तो तुम्हारा जो भी टर्नओवर है ना, डायरेक्ट, ज्यादा कुछ बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह मेंटेन मत करो, तुम्हारा जो भी टर्नओवर है ना उसके ऊपर एक फ्लैट रेट, डिस्काउंट देंगे हम तुमको थोड़ा रेट में, प्लस उसमें, पर उसमें एक फ्लैट रेट पे आप जीएसटी पे करो। तो कॉम्पोजिशन स्कीम वाले सोचे अच्छा यार, पहली बात तो रेट भी अठारह परसेंट नहीं भरना, कुछ ना कुछ कम, कम भरना है, एंड दूसरा डायरेक्टली खाली इतना देखो, इतना मेंटेन करो कि तुम्हारा सेल्स कितना है, वो सेल्स के ऊपर डायरेक्टली एक फ्लैट रेट गवर्नमेंट को भर के खत्म करो, नो झंझट, ठीक है, कोई लफड़ा ही नहीं है, ठीक है। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या है वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है, बाद में हो सकता है हमारा व्यू चेंज हो जाए कि कॉम्पोजिशन स्कीम अच्छा है कि नहीं है, बट फिलहाल के लिए, फिलहाल के लिए हम खाली देख रहे हैं कि अच्छा ये स्कीम आई है, ठीक है।
चलो डन है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने ये तीन चीजों के बारे में बात किया, ठीक है। गवर्नमेंट ने एक रजिस्ट्रेशन के बारे में बात किया, गवर्नमेंट ने एक एग्जेम्पशंस के बारे में बात किया और गवर्नमेंट ने कॉम्पोजिशन स्कीम के बारे में जीएसटी के अंदर बात किया और जहां पे आपको बेनिफिट देने का कोशिश किया। समझ में आ रहा है इतना? ठीक है। सो, ये तो टाइप ऑफ टैक्सेस वगैरह आपका सब खत्म हो गया। अभी हाँ, एक टाइप ऑफ टैक्स जिसका मैंने एक बार स्टार्टिंग में बात किया था, अभी वापस से कर लेते हो। आ, आपको याद है एक हमने पढ़ा था कॉम्पेंसेशन सेस करके, यस, एक नया एक्ट आया था GST compensation to states cess act 2017, ठीक है। फिलहाल हम इतना ही बात करने वाले हैं। ये एक पर्टिकुलर टाइप का टैक्स है सेस, ठीक है। ये एक पर्टिकुलर टाइप का टैक्स है जो दो कैटेगरी ऑफ प्रोडक्ट्स के ऊपर लगता है। एक तो होता है आपका डीमेरिट प्रोडक्ट्स के ऊपर लगता है, दूसरा होता है आपका लग्जरी प्रोडक्ट्स के ऊपर लगता है। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये वाले दो प्रोडक्ट्स के ऊपर पहले ना दे दनादन स्टेट गवर्नमेंट मस्त वाला टैक्सेस के ऊपर लेता था, लेकिन अब तो पावर्स निकल गए स्टेट गवर्नमेंट के हाथ से अलोन, ठीक है। तो पहले तो क्या होता था, अकेला स्टेट गवर्नमेंट खाता था, अब उसके ऊपर central government plus state government दोनों खाने वाला है। तो लॉस ऑफ रेवेन्यू किसको हो गया? लॉस ऑफ रेवेन्यू हो गया to the state government. Central government को तो एक्स्ट्रा कुछ मिला ही है, लेकिन लॉस ऑफ रेवेन्यू हो गया टू द स्टेट गवर्नमेंट। अब जैसे टोबैको हो गया, मोटर कार्स हो गया एक्सेट्रा, ये वाले जो टाइप के प्रोडक्ट्स है ना, इसके ऊपर उन्होंने क्या बोला, ठीक है सेंट्रल गवर्नमेंट एक टैक्स लगाएगा, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों इंटर स्टेट हो इंट्रा स्टेट हो कोई फर्क नहीं पड़ता, सेंट्रल गवर्नमेंट ये वाला टाइप ऑफ टैक्स लगाएगा कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर एट अ पर्टिकुलर परसेंटेज, और इसमें से जो रेवेन्यू आएगा ना वो दिया जाएगा टू दैट स्टेट गवर्नमेंट जिसने जो बोल रहा है कि सर हमको लॉस हुआ है, तो उसको हम एज कॉम्पनसेशन बोल के दे देंगे, ठीक है। उसको हम एज कॉम्पनसेशन बोल के दे देंगे बिकॉज वो पर्टिकुलर स्टेट ने कुछ अमाउंट ऑफ लॉस सफर किया। समझ रहा है इतना? ठीक है, ये भी हो गया। अभी इसके बाद में इन uh, जनरल मैं बात कर रही हूँ, ठीक है, इन जनरल। अभी जीएसटी अगर मैंने आपको जब स्टार्टिंग में पूछा था, आपने क्या बोला था, GST is the tax which is levied on goods and services, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज दोनों के ऊपर लगने वाला है। अभी कौन से गुड्स एंड कौन से सर्विसेज के ऊपर लगने वाला है वो नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो बाय डिफॉल्ट जब भी मैं आपको पूछूं ना कि गुड्स एंड जीएसटी किसके ऊपर लगेगा, तो आपका आंसर होना चाहिए जीएसटी सबके ऊपर लगेगा, ठीक है। जीएसटी सब टाइप के गुड्स एंड सब टाइप के सर्विसेज के ऊपर लगने वाला है। अच्छा मैम, लेकिन कुछ एक्सेप्शन भी है क्या कि जिसके ऊपर नहीं लगेगा? देखो, एक तो एग्जेम्पशन हमने अलग पढ़ा था, एग्जेम्पशन रहेगा कुछ एसेंशियल गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर, एंड कुछ ऐसी चीज होगी जो तो आज तक ही जीएसटी के परव्यू के अंदर नहीं आया है। अब वो क्या है वो समझ लो पहले, वो पढ़ लेते हैं। दो कैटेगरी है, ठीक है। सबसे पहला यहाँ पे आता है अल्कोहलिक लिकर।
Alcoholic liquor for human consumption, ठीक है, दारू, alcoholic liquor for human consumption. ये जो प्रोडक्ट है ना, इसको totally outside the purview, okay, totally outside the purview of GST रखा है। अभी इसके ऊपर, इसके मैन्युफैक्चरिंग uh, बोलो, इसके डिस्ट्रीब्यूशन बोलो या इसके सेल के ऊपर बोलो, जीएसटी फिलहाल एप्लीकेबल नहीं है, इसको टोटली बाहर रखा है। ठीक है मैम। मैम मतलब क्या पूरा टैक्स फ्री हो गया क्या? तो क्या हम भी शॉप चालू कर दे क्या? नहीं, टैक्स फ्री नहीं हुआ है। मैंने आपको खाली इतना बोला है, this is totally outside the purview of GST. Ma'am मतलब समझाती हूँ, रुको, ठीक है। प्लस इसके साथ में, इसके साथ में पांच और प्रोडक्ट्स है। ओके, प्लस इसके अंदर पांच और प्रोडक्ट्स है मैम। जैसे, अच्छा, जैसे आपका हो गया petroleum crude, okay, spirit, motor spirit, petrol, diesel, aviation turbine fuel, flights वगैरह के लिए जो फ्यूल चाहिए रहता है, aviation turbine fuel and natural gas. मतलब सब रिलेटिंग टू वही petrol, petroleum products etcetera, crude, petroleum crude, petrol, diesel, ATF and natural gas. ये पांच प्रोडक्ट्स के लिए इन लोगों ने क्या बोला है, इसके ऊपर है ना उनको जीएसटी लाना है, ठीक है, लेकिन अब तक तो नहीं आया, अब तक नहीं आया है और ये एक फ्यूचर डेट से आने वाला है, ठीक है। ये आएगा लेकिन फ्यूचर में आएगा, आज के दिन जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, इसके ऊपर जीएसटी आएगा from a future date and that date will be notified by the central government. Central government बताएगा कि हाँ भाई इस दिन से पेट्रोल डीजल के ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल हो गया, एंड सेंट्रल गवर्नमेंट आपको बताएगा after taking recommendation from the GST council. याद है एक जीएसटी काउंसिल बना के रखा था 2016 से, हाँ, तो जीएसटी काउंसिल बेसिकली रिकमेंड करेगा, प्रपोज करेगा, बोलेगा हाँ जीएसटी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। फाइनल डिसीजन कौन देगा? Final decision will be given by the central government कि हाँ भाई ये डेट से ये पांच प्रोडक्ट के ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल होने वाला, इतना मैनेजेबल है, ठीक है। तो ऐसे बोल सकते हैं ना, one plus five products, one plus five products के ऊपर आप भी आज के दिन पे जीएसटी नहीं है, बट ये फाइव प्रोडक्ट्स के ऊपर जीएसटी आ सकता है, कोई भी दिन से जीएसटी आ सकता है। समझ रहा है इतना? ठीक है। अभी मैम फिर एक बात बताओ ना, ये जो वन प्लस फाइव प्रोडक्ट्स है, मतलब मैं ऐसे लिख दूं अल्कोहलिक लिकर एक प्रोडक्ट हो गया और दूसरा आपका फाइव प्रोडक्ट्स हो गया, ओके, अल्कोहलिक लिकर हो गया और फाइव प्रोडक्ट्स हो गया। अब इसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, मतलब क्या ये पूरा टैक्स फ्री है क्या? नहीं, ठीक है, समझो। अभी अभी हम लोग बोल रहे हैं जब अल्कोहल मैन्युफैक्चर होता है, ओके, जब अल्कोहल मैन्युफैक्चर होता है तब उसके ऊपर स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगेगी, पुरानी वाली, ठीक है, पूरा सबस्यूम नहीं किया जीएसटी के अंदर, ऐसा नहीं है कि पुराने वाले लॉस को टोटली चौकड़ी मार दी है, ऐसा नहीं है, ठीक है। स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगेगा इसके मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर।
और फिर बाद में जब वो बिकेगा ना, जब बाद में वो सेल होगा ना, तब उसके ऊपर वैट और सीएसटी लगेगा ऑन इट्स सेल। मतलब ये वाले प्रोडक्ट को अभी भी पुराने वाले रेजिम के अंदर ही रखा है, ठीक है। सिमिलरली ये पांच प्रोडक्ट्स के ऊपर पेट्रोल एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इसके ऊपर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगेगा ऑन इट्स मैन्युफैक्चरिंग, और जब उसको बेचेंगे ना तब उसके ऊपर वैट या सीएसटी लगाएंगे। हाय मतलब तो प्रॉब्लम ही है ना। अरे इसीलिए तो इन सबके प्राइसेस इतने ज्यादा है ना, इतने सारे टाइप ऑफ टैक्सेस लग रहा है और कैस्केडिंग इफेक्ट चलता जा रहा है। जिस दिन जीएसटी आएगा उस दिन हम एक्सपेक्ट करें कि इनके प्राइसेस नीचे हो जाएंगे, बराबर है, टैक्स के वजह से I am just telling. So alcoholic liquor and five products के ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, पर मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे एक्साइज ड्यूटी एंड सेल के टाइम पे वैट और सीएसटी अभी भी एप्लीकेबल होगा, ठीक है। इतना सा खाली ध्यान रख लेना, अल्कोहलिक लिकर स्टेट के हाथ में और वो फाइव प्रोडक्ट सेंटर के हाथ में, इसके लिए state excise duty and central excise duty, समझ रहे हैं? अच्छा अब देखो, अब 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 प्रॉब्लम, अब मैं और दो प्रोडक्ट्स के बारे में बात करती हूँ। एक हो गया आपका टोबैको, ओके, और एक हो गया आपका ड्रग्स रिलेटेड प्रोडक्ट्स, जैसे ओपीएम सुना होगा आपने, O P I U M, opium, okay, Indian hemp करके सुना होगा, नारकोटिक ड्रग्स वगैरह सुना होगा एक्सेट्रा, ठीक है। अब ये दोनों प्रोडक्ट तो मैंने ऊपर लिखा नहीं था, मतलब ये जीएसटी में आता है कि ये जीएसटी में नहीं आता है? ये जीएसटी में आता है, मतलब बेचोगे तब इसके ऊपर जीएसटी तो लगना ही है। अच्छा मैम मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे, तो उन लोग ने बोला मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे इसमें टोबैको अगर है तो उसके ऊपर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगेगा, मतलब पूरा जीएसटी में नहीं लेकर आए अभी भी, ठीक है। अभी क्यों कर रहे हो लोग, ये अच्छे प्रोडक्ट्स है कि बुरे प्रोडक्ट्स है? टोबैको, ड्रग्स एक्सेट्रा बुरे प्रोडक्ट्स है, तो बोलते चलने दो कैस्केडिंग, तुम्हारा क्या जा रहा है, ठीक है। तो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगाएंगे at the time of manufacture and GST लगाएंगे at the time of sale, समझा इतना? अच्छा ऑपोजिट बता दो, ड्रग्स के टाइम पे क्या होगा? स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगेगा at the time of manufacture and GST लगेगा at the time of sale, समझ रहा है फर्क? समझा क्या हुआ यहाँ पे? ये तो अभी भी जीएसटी के अंदर है, इसके लिए सेल के टाइम पे जीएसटी है। ये दोनों प्रोडक्ट तो फिलहाल जीएसटी से बाहर है ना, इसके लिए वैट या सीएसटी लगा। समझ रहा है इतना? ठीक है। तो ये हमने कुछ स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ लिया। एक तो पहले हमने एक्सेप्शन पढ़ लिया, तो मैम अगर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है तो फिर क्या एप्लीकेबल होगा, वो हमने यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे पढ़ लिया। और फिर दो स्पेशल ट्रीटमेंट हमने पढ़ लिया about two different category of products. समझा? मैनेजेबल है इतना? ठीक है, ये इन लोग ने एक बोला हुआ है, ठीक है। नॉर्मली क्या बोलेंगे, GST will be applicable on all goods and services, हर हर के ऊपर एप्लीकेबल है, एक्सेप्शन तो हर चीज में रहने वाला है, तो वो एक्सेप्शन हमने यहाँ पे पढ़, ठीक है। अच्छा एक और एक्स्ट्रा पॉइंट मेरे को आपको यहाँ पे बताने का, रियल एस्टेट सुना आपने?
रियल एस्टेट या फिर लैंड एंड बिल्डिंग वगैरह सुना हुआ आपने, land and building, can we से ये इमूवेबल प्रॉपर्टी के अंदर आता है, ठीक है। तो कभी भी अगर लैंड का सेल होगा तो उसके ऊपर जीएसटी कभी नहीं आता, ठीक है। ये हम आगे भी पढ़ेंगे, बट सिंस ये चैप्टर के अंदर हम पूरा ओवरव्यू कर रहे हैं तो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। बिल्डिंग पूरी रेडी हो गई है, बिल्डिंग पूरी रेडी हो गई है तो उसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होने वाला, समझ गया इतना, ठीक है। बिल्डिंग के लिए हम और भी कुछ चीजें पढ़ेंगे। अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग का क्या होगा मैम, हमने खुद ने अंडर कंस्ट्रक्शन फ्लैट खरीदा था मैम, उसके ऊपर तो जीएसटी था, वगैरह वगैरह, एक्सेप्शंस आने वाला है, ठीक है। फिलहाल मैंने बोला लैंड अगर होगा no GST, ready ready building अगर आप परचेज कर रहे हो, रेडी फ्लैट अगर आप परचेज कर रहे हो, रेडी हाउस अगर आप परचेज कर रहे हो, उसके ऊपर भी जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होगा। मैनेजेबल हो गया यहाँ तक, ठीक है। अब अभी आपने एक चीज ऑब्जर्व किया, पहले हम बोल रहे थे, पहले हम बोल रहे थे कि मैम दूसरे टैक्सेस एप्लीकेबल है, वैट एप्लीकेबल है, सीएसटी एप्लीकेबल है, सर्विस टैक्स एप्लीकेबल है, एक्साइज ड्यूटी एप्लीकेबल है, इन सबसे झंझट हो गया हमको, इसके लिए उन्होंने सोचा इन सबको बंद करते हैं और जीएसटी को लेकर आते हैं, ठीक है। तो उसके लिए उनको एक कॉन्सेप्ट लाना पड़ेगा कॉल्ड एज सबस्यूम्ड, मतलब एक तरह से मिलावट करनी पड़ेगी। ये सारे जो पुराने वाले टैक्सेस है ना, उन सबको मिला जुला के एक बूम करके एक टैक्स आने वाला है कॉल्ड एज जीएसटी। लेकिन आपने ऊपर से ऑब्जर्व किया ये पुराने वाले टैक्सेस पूरे खत्म हो गए या अभी भी चालू है? कुछ प्रोडक्ट्स के ऊपर अभी भी चालू है, लेकिन मेजॉरिटी प्रोडक्ट्स के ऊपर फुल फ्लेजेडली जीएसटी आ चुका है, ठीक है। तो अब हमको ये समझना है कि पुराने वाले रेजिम के अंदर जो भी टैक्सेस थे क्या वो जीएसटी के अंदर सबस्यूम हो गए हैं या फिर वो जीएसटी के अंदर सबस्यूम नहीं हुए हैं। अगर हो गए हैं तो कौन से टैक्सेस सबस्यूम हो गए वो समझ लेते हैं, ठीक है। अभी मैं इसको दो पार्ट के अंदर डिवाइड कर रही हूँ। सबसे पहले तो सेंट्रल टैक्सेस की बात करते हैं जो पहले सेंट्रल गवर्नमेंट लेवी करता था, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आपके जो एक्साइज ड्यूटीज थे वो सबस्यूम हो गए, अलग अलग नाम था, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी था, एडिशनल एक्साइज ड्यूटी था, काउंटर वेलिंग ड्यूटी था, स्पेशल काउंटर वेलिंग ड्यूटी था, excise duty under medicinal and toilet preparation act, ऐसे करके अलग अलग टाइप ऑफ एक्साइज ड्यूटीज थे, वो एक्साइज ड्यूटी सबस्यूम हो गए, मतलब वो पुराने वाले खत्म हो गए और अभी सिर्फ जीएसटी एप्लीकेबल है, ठीक है। कुछ प्रोडक्ट्स है एक्सेप्शन जिसके ऊपर अभी भी लगता है, हम उसकी बात नहीं कर रहे, हम इन जनरल बात कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा सर्विस टैक्स पूरी तरीके से खत्म हो गया, ठीक है, सर्विस टैक्स पूरा का पूरा सबस्यूम हो गया।
फिर सीएसटी था, ऊपर वाले प्रोडक्ट्स को छोड़ दोगे, ओके, ऊपर वाले प्रोडक्ट्स को छोड़ दोगे तो उसके अलावा सीएसटी पूरा का पूरा खत्म हो गया, सेंट्रल सेल्स टैक्स पूरा का पूरा खत्म हो गया, ठीक है। फिर पहले, पहले कुछ सरचार्ज लगते थे, जैसे आपके इनकम टैक्स के अंदर लगता है ना, कुछ सरचार्ज लगता है, कुछ सेस लगता है, एक्सेट्रा, वो सब लगते थे, वो सब उन्होंने पूरा खत्म कर दिया। और ये नाम के सरचार्ज सेस के नाम पे इतना कुछ लूट लेते थे, वो सब खत्म कर दिया, सबस्यूम हो गया जीएसटी के अंदर, ठीक है। सिमिलरली स्टेट लेवल पे, स्टेट लेवल पे वैट था, खत्म, ओके, एक्सेप्ट वो प्रोडक्ट को छोड़ के, अदरवाइज वैट इज खत्म, ठीक है। वैट बोलो, उसके पहले होता था सेल्स टैक्स करके, वो भी खत्म हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद में पहले होता था टैक्स ऑन एडवर्टीजमेंट, वो भी खत्म कर दिया, okay. Tax on purchases, purchase tax करके टैक्स होता था, हाय राम, वो भी खत्म कर दिया। अब तो बोलते हैं परचेज करो सेल करो, जीएसटी एप्लीकेबल है, ठीक है। फिर होता था पहले लग्जरी टैक्स, कुछ लग्जरियस प्रोडक्ट्स वगैरह पे लग्जरी टैक्स होता था, खत्म, ओके। लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग खत्म, इसके ऊपर भी टैक्स होता था, खत्म कर दिया। हम इनकम टैक्स की बात नहीं कर रहे हैं, इनडायरेक्ट टैक्स होता था इसके ऊपर, खत्म कर दिया, जीएसटी के अंदर लेकर आ गए, ठीक है। फिर उसके बाद में एंटरटेनमेंट टैक्स, ये ध्यान से सुनना, ठीक है। एंटरटेनमेंट टैक्स जो पहले स्टेट गवर्नमेंट लगाता था ना, जो पहले स्टेट गवर्नमेंट लगाता था ना, वो अब हो गया है खत्म। मैं इसको यहीं पे क्रॉस कर दूं, आपको समझ जाएगा। जो पहले एंटरटेनमेंट टैक्स स्टेट गवर्नमेंट लगाता था वो खत्म हो गया, लेकिन आज के दिन भी, आज के दिन entertainment tax by local authority ये चालू है, ये अभी भी चालू है। स्टेट गवर्नमेंट वाला एटलीस्ट खत्म हो गया, लोकल अथॉरिटी वाला चलता रहेगा, ठीक है। जैसे आप मूवी वगैरह देखने जाओगे तो टिकट्स के ऊपर नोटिस करना, वहां पे एंटरटेनमेंट टैक्स लगा रहता है, वो उस एरिया के लोकल बॉडी ने लगाया हुआ रहता है, वो टैक्स अभी भी चल रहा है, पर स्टेट गवर्नमेंट अभी भी एंटरटेनमेंट टैक्स नहीं लगा सकता, ठीक है। फिर उसके बाद में वही सरचार्ज बोलो या सेस बोलो, जो सेंट्रल, जो स्टेट गवर्नमेंट ने लगाया, ओके, सरचार्ज बोलो या सेस बोलो जो स्टेट गवर्नमेंट लगाता था, जैसे यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट लगाता था ना, वैसे यहाँ पे जो स्टेट गवर्नमेंट लगाता था, बोलता है वो सब फिनिश, डन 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 डन, वो सब हटा दिया। एंड ये सारे के सारे टैक्सेस किसमें सबस्यूम हो गए, ये सारे के सारे टैक्सेस आपके जीएसटी के अंदर सबस्यूम हो गए। समझ रहा है इतना? ठीक है। अभी तो मैम ऐसे कैसे आइडेंटिफाई करें कौन से टैक्सेस सबस्यूम होंगे एंड कौन से टैक्सेस सबस्यूम नहीं होंगे, ठीक है। तो उन लोगों ने ना चार प्रिंसिपल्स बनाए।
चार प्रिंसिपल्स बनाए, वो चार प्रिंसिपल्स पे अपन डिसाइड करेंगे कि whether that tax will be subsumed और whether that tax will not be subsumed. तो सबसे पहले, सबसे पहले तो उन्होंने बोला खाली वही वाले टैक्सेस सबस्यूम होंगे जो इनडायरेक्ट टैक्स है। डायरेक्ट टैक्स आप वैसे भी सबस्यूम नहीं कर सकते ना, इनकम टैक्स थोड़ी ना खत्म हो गया, ठीक है। ओनली इनडायरेक्ट टैक्सेस जो गुड्स या सर्विसेज के ऊपर लगता था सिर्फ वही सबस्यूम होंगे, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात, वो एक ऐसा टाइप का टैक्स होना चाहिए जो उस चेन में आता है, मतलब मैन्युफैक्चरर से लेके कंज्यूमर के चेन में वो लगता था, या फिर सर्विस प्रोवाइडर से लेके सर्विस रेसिपिएंट उस चेन में वो टैक्स लगता था। जैसे पहले वाले में एक्साइज ड्यूटी लगता था, वैट लगता था, सीएसटी लगता था, सर्विस टैक्स लगता था, वो सब वो ट्रांजैक्शन चेन में ही आता था ना, वो सबको खत्म कर दो, ठीक है। Any transaction, any taxes which was forming part of the transaction chain that will be subsumed, ठीक है। फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में नेक्स्ट वाला, ऐसा कोई भी टैक्स है, ऐसा कोई भी टैक्स है जिसका अभी, जिसका फ्री फ्लो ऑफ क्रेडिट मिलना चाहिए, ऐसा कोई भी टैक्स है जिसका फ्री फ्लो ऑफ क्रेडिट मिलना चाहिए, इंटर स्टेट लेवल पर हो, इंट्रा स्टेट लेवल पर हो, doesn't matter. Okay, example, example excise duty and service tax और एक्साइज ड्यूटी एंड सीएसटी दोनों सेम गवर्नमेंट को बिलोंग करते थे ना, फिर भी क्रेडिट नहीं मिलता था सीएसटी का। तो उन्होंने बोला सबस्यूम खत्म करो, प्रॉब्लम था खत्म करो, जीएसटी के अंदर लेकर आ जाओ। Okay, excise duty and VAT credit नहीं मिलता था, सेट ऑफ नहीं होता था, माइनस नहीं होता था एक दूसरे के सामने। क्यों? एक था सेंट्रल गवर्नमेंट, एक था स्टेट गवर्नमेंट, बोलता है प्रॉब्लम है, खत्म करो, सबस्यूम कर दो जीएसटी के अंदर, ठीक है। और लास्ट, लास्ट उन्होंने बोलता है गवर्नमेंट के साथ में ना इंसाफी नहीं होनी चाहिए। ओके, गवर्नमेंट के साथ में ना इंसाफी नहीं होनी चाहिए, मतलब there should be revenue fairness. Central government state government के बीच में रेवेन्यू फेयरनेस रहना चाहिए, उसके हिसाब से तुम टैक्सेस को सबस्यूम करो। तो ये चार प्रिंसिपल्स को मद्देनजर रखते हुए, ओके, ये चार प्रिंसिपल्स को मद्देनजर रखते हुए इन्होंने बोला आपको अभी जो टैक्सेस सबस्यूम करना है ना आप सबस्यूम कर दो, ठीक है। अच्छा मैम आप अलग बता सकते हो क्या, अलग वे में, तो कौन से टैक्सेस सबस्यूम नहीं हुए? ठीक है, सुनो, एक तो कस्टम्स ड्यूटी सबस्यूम नहीं हुआ। कस्टम्स ड्यूटी कब लगता है? इंपोर्ट के टाइम पे लगता है ना, मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर तक थोड़ी ना लगता है, इंपोर्ट के टाइम पे लगता है, नहीं सबस्यूम किया, ठीक है। इनकम टैक्स नहीं सबस्यूम किया, क्यों? हा हा हा, डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। तीसरा Property tax, municipal taxes नहीं सबस्यूम किया। क्यों? गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर नहीं आता था ये टैक्स, ठीक है। आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, प्रॉपर्टी इज नॉट अ गुड्स, उसके ऊपर नहीं आता था, तो नहीं सबस्यूम किया। और अलग से उन लोगों ने एक, एक टाइप का एंटरटेनमेंट टैक्स रखा। कौन सा? Entertainment tax which is to be levied by the local bodies. क्यों रख दिया इसको, क्यों नहीं हटाया इसको? क्योंकि ये ना सेंट्रल गवर्नमेंट लेवी कर रहा है ना स्टेट गवर्नमेंट लेवी कर रहा है, ये तो लोकल अथॉरिटी तीसरे टाइप का गवर्नमेंट आपका लेवी कर रहा है। आई बात समझ में? ठीक है। तो इससे अपन को पहली बात तो ये पता चला कौन कौन से टैक्सेस, कौन कौन से टैक्सेस सबस्यूम हो गए, ठीक है। फिर उसके बाद में ये पता चला अरे सबस्यूम करते वक्त क्या प्रिंसिपल्स फॉलो किए, क्या लॉजिक फॉलो किया। ऐसा नहीं ना मैंने एक्साइज ड्यूटी बोल दिया तो सबस्यूम हो जाएगा, उसने सर्विस टैक्स बोल दिया तो सबस्यूम हो जाएगा, उसने प्रॉपर्टी टैक्स बोला तो सबस्यूम हो जाएगा। नहीं, कुछ तो बेस रखना पड़ेगा ना कि क्या बेसिस पे हम टैक्सेस को रखने वाले हैं, क्या बेसिस पे हम टैक्सेस को सबस्यूम करने वाले हैं। समझ रहा है इतना? ठीक है, बहुत सारी बातें हो गई ना। एक बार ये टेक्स्ट बुक में से देख लें जो जो हमने पढ़ा अब तक, ठीक है। अभी मैं वापस से रीड नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये सब हमने डिस्कस कर लिया है, आपके टेक्स्ट बुक के अंदर सब कुछ लिखा हुआ है, मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। फ्रेमवर्क ऑफ जीएसटी, सबसे पहले dual GST model to be introduced in India, दोनों को पावर्स दिए जाएंगे। फिर टाइप्स ऑफ टैक्सेस, कब सीजीएसटी लगेगा, कब एसजीएसटी लगेगा, कब आईजीएसटी लगेगा, वो सब हमने पढ़ लिया। फिर याद है एक स्टेट जब दूसरे स्टेट को कौन सा टैक्स लगेगा, एक स्टेट दूसरे यूनियन टेरिटरी को दे रहा है कौन सा टैक्स लगेगा, ये सब हमने डिस्कस कर लिया था एग्जाम्पल के साथ में, वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद में क्लासिफिकेशन, याद है दो कोड यूज किया था क्लासिफिकेशन के लिए, कौन सा कोड यूज किया था? एक एचएसएन कोड यूज किया था गुड्स के लिए और एक एसएससी कोड यूज किया था, वो भी यहाँ पे मेंशन है। फिर गवर्नमेंट ने तीन चीजों के बारे में बात की थी, एक तो रजिस्ट्रेशन, अगर उसका एग्रीगेट टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से एक्सीड कर रहा है तो ही उसको रजिस्ट्रेशन लेने का है, ठीक है। फिर गवर्नमेंट ने बोला एग्जेम्पशन, कुछ एसेंशियल गुड्स एंड सर्विसेज है जिसको जीएसटी से एग्जेम्प्ट कर दो। मतलब गवर्नमेंट क्या करेगा पता है, उसके लिए गवर्नमेंट है ना नोटिफिकेशन पास कर देगा कि भाई एग्जेम्प्टेड, तो खत्म, बात खत्म, अच्छा है, उसके ऊपर जीएसटी नहीं है। और फिर गवर्नमेंट ने कॉम्पोजिशन स्कीम लाया, याद है छोटे लोग, मैंने आपको जनरल स्टोर, सैलून एक्सेट्रा का एग्जाम्पल दिया था, वो यहाँ पर है। अच्छा, फिर उसके बाद में कॉम्पनसेशन सेस का हमने बात कर लिया, डीमेरिट प्रोडक्ट्स के ऊपर एंड लग्जरी प्रोडक्ट्स के ऊपर। फिर उसके बाद में ये तो बेहद इंपॉर्टेंट है, GST tax on goods and services, मैंने आपको बोला था ये तो सबके ऊपर लगता है, all goods and services except one plus five, एक तो alcoholic liquor for human consumption और ये पांच प्रोडक्ट्स रहे। इसके ऊपर तो जीएसटी कब लगेगा फिर? इसके ऊपर जीएसटी लगेगा जो डेट नोटिफाई होगी बाद में, सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा after taking recommendation from the GST council. और फिर हमने इसके बारे में भी बात कर लिया था, ये देखो समरी टेबल रेडी आपके लिए है।
Alcoholic liquor for human consumption, उसके ऊपर क्या सीन है? पांच प्रोडक्ट, उसके ऊपर क्या सीन है? हाँ, टोबैको एंड ड्रग्स अच्छा नहीं है तो बोला जीएसटी भी लगेगा और उसके पहले एक्साइज ड्यूटी भी लगेगा, वही लिखा है ऊपर है ना, मैंने स्टेटमेंट फॉर्म में भी लिख दिया है और नीचे आपके क्विक रेफरेंस के लिए समरी भी बना दिया है। समझ रहा है, इतना मैनेजेबल है, ठीक है। फिर उसके बाद में अभी हमने पढ़ा कौन से टैक्सेस, अच्छा उससे भी पहले एक और चीज, उससे भी पहले एक रियल एस्टेट के बारे में आपको बोला, real estate is totally kept outside the ambit of GST. याद है इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर हम जीएसटी नहीं लगाने वाले, यस, ठीक है। फिर उसके बाद में हमने बात किया टैक्सेस सबस्यूम्ड इन जीएसटी, चार प्रिंसिपल हमने दिमाग में रखा था। ओके, सबसे पहला प्रिंसिपल, जो भी आप सबस्यूम करोगे वो इनडायरेक्ट टैक्सेस होना चाहिए। दूसरी बात, जो आप सबस्यूम करोगे वो ट्रांजैक्शन चेन का पार्ट होना चाहिए। तीसरा, free flow of tax credit देना चाहिए, अगर नहीं दे रहा है हटाओ उसको। और चौथा, रेवेन्यू फेयरनेस होना चाहिए between the central government and the state government. इसको मद्देनजर रखते हुए हमने कुछ सेंट्रल टैक्सेस एंड कुछ स्टेट टैक्सेस को सबस्यूम कर लिया इन जीएसटी। वो ये लिखा है यहाँ पे, कौन से सेंट्रल टैक्सेस और कौन से स्टेट टैक्सेस, ठीक है। एंटरटेनमेंट टैक्स मैंने आपको स्पेसिफिकली ध्यान रखने को बोला, कौन सा वाला सबस्यूम हो जाएगा? Entertainment taxes levied by the state government वो सबस्यूम हो जाएगा, लेकिन entertainment taxes levied by the local body वो सबस्यूम नहीं होगा, बराबर है। यहां तक हमने पढ़ लिया, यहां तक मैनेजेबल हो रहा है, यस, चलो ठीक है, दूसरे पॉइंट्स पे चलते हैं, कुछ नया सीखते हैं, कुछ नया पढ़ते हैं, आउटसाइड दिस क्रेडिट एक्सेट्रा, कुछ प्रोसीजरल पढ़ते हैं, यस, करें शुरू। चलो यहाँ ध्यान दो, ठीक है, मेरे साथ सब लोग। अभी देखो, याद है आपको रजिस्ट्रेशन के बारे में हमने कुछ पढ़ा था कि अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर जाता है तो हमको रजिस्ट्रेशन वगैरह लेना पड़ेगा। फिर अगर आप एक छोटे बिजनेसमैन हो, आप तो बहुत बड़े हो, अगर कोई छोटा बिजनेसमैन है, ठीक है, तो आ, That person can opt for composition scheme etcetera. अभी ये सब मैन्युअली डिटरमाइन होगा या फिर ये जो रजिस्ट्रेशन वगैरह ये सब मैन्युअली करने का, या फिर आज के दिन हम डिजिटाइजेशन के ज़माने में, हम तो आज के दिन डिजिटाइजेशन के ज़माने में, तो सब उन्होंने बोला सब कुछ ऑनलाइन कर दो, ठीक है। तो इन लोग ने क्या किया ना, जीएसटी डिपार्टमेंट ने शुरू दिन से ही, डे वन से ही, ऐसा नहीं है कि बाद में हुआ है, ठीक है, शुरू दिन से ही इन लोग ने एक जीएसटी कॉमन पोर्टल बनाया, website, portal is nothing but website, GST common portal बनाया। उसका वेब एड्रेस देखोगे ना अगर आप, तो it is W W W dot G S T dot G O V dot in. मैं आपको दिखा भी दूंगी, ठीक है। G S T dot G O V dot in करके एक वेबसाइट बनाई called as G S T common portal, ठीक है। अभी ये जो वेबसाइट है ये हर चीज के लिए यूज होगी, आपको कुछ भी करना है, ठीक है, मानो आपको रजिस्ट्रेशन लेना है तो ये वेबसाइट यूज करो, आपको पेमेंट करना है ये वेबसाइट यूज करो, ठीक है, आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना है वेबसाइट यूज करो, आपको टैक्स पेमेंट करना है ये वेबसाइट यूज करो, आपको जीएसटी के रिटर्न्स फाइल करना है, जैसे इनकम टैक्स के रिटर्न्स होते हैं वैसे जीएसटी के रिटर्न्स फाइल करना है ये वेबसाइट यूज करो, एंड मेनी अदर थिंग्स। ये इकलौती वेबसाइट है जो यूज होगी, ठीक है। अच्छा मैम, ये वेबसाइट चलाता कौन है? तो this website is managed by a section 8 company, non profit organisation, section 8 of the companies act, section 8 companies को चलाता है, called as GSTN, GST network. Okay, GST network. See, ये सब आता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ही, ठीक है, गवर्नमेंट ने ही एस्टेब्लिश किया हुआ ये कंपनी को भी, लेकिन ये, ये कंपनी का जीएसटीएन का मेन काम क्या रहेगा कि भाई तुम एक वेबसाइट बनाओ which is going to be an interface between the government and the tax payer. Government ये रहा, टैक्स पेयर ये रहा, दोनों को कनेक्ट करने के लिए एक वेबसाइट चाहिए, दैट इज जीएसटीएन, ठीक है। अभी हर चीज के लिए ये वेबसाइट यूज करनी है सिवाय एक काम कॉल्ड एज ई वे बिल। हमारे पास चैप्टर है अलग से ई वे बिल, जो हम अलग से पढ़ेंगे। ये ई वे बिल कैसे जनरेट होता है, क्यों चाहिए एक्सेट्रा, एक डॉक्यूमेंट होता है बेसिकली जो जनरेट करना होता है whenever the goods are into movement. तो वो ई वे बिल का काम है ना एक अलग वेबसाइट पे होगा, दैट इज W W W dot e way bill G S T dot G O V dot in. ये एक अलग वेबसाइट गवर्नमेंट चलाती है। उसके अलावा बाकी जीएसटी रिलेटिंग जो भी काम होगा ना वो ये वाले वेबसाइट पे होना, ठीक है। ये वाली जो वेबसाइट है ना ये कोई सेक्शन 8 कंपनी नहीं चलाती है, ये मिनिस्ट्री चलाती है। अब उन्होंने पूरा का पूरा नाम दे के रखा हुआ है, ठीक है, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, जो बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आती है, और एक पर्टिकुलर मिनिस्ट्री ये वाले वेबसाइट को चलाती है, ठीक है। एंड ये वाला जो सेकंड वाला वेबसाइट मैंने आपको बोला ना, वो सिर्फ एक ही पर्पस के लिए काम आएगी, for the purpose of everything relating to e way bill, उसके अलावा उसके अलावा everything will be done on the GST common portal. ठीक है, अब जैसे मैम क्या क्या काम होता है वापस से बताओ ना, तो इसके ऊपर इसके ऊपर जैसे मैंने आपको बोला रजिस्ट्रेशन का काम होगा, टैक्स पेमेंट का काम होगा, रिटर्न्स फाइल होंगे टू द गवर्नमेंट। ठीक है, फिर उसके बाद में फिर उसके बाद में आपने वो आईटीसी वो जब माइनस करते हैं ना सेट ऑफ, वो आपने प्रॉपर लिया है कि नहीं लिया है, वो कैलकुलेशन भी वेबसाइट आपको करके देगा, हम पढ़ेंगे आगे। ठीक है, फिर उसके बाद में पूरा एमआईएस रिपोर्ट निकलता है, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, एक तरह से डिटेल्ड रिपोर्ट निकलता है कि भाई ये टैक्स पेयर का पूरे साल भर में टर्नओवर क्या था, ओके, इसने कुल मिला के कितना टैक्स भरा, इससे कितना टैक्स पेएबल था, एक पूरा एमआईएस रिपोर्ट बन के जनरेट होता है जो गवर्नमेंट के पास में जाएगा, गवर्नमेंट और रिपोर्ट को एनालाइज करेगा एंड फिर तुम्हारा गला पकड़ेगा। ठीक है, फिर उसके बाद में गवर्नमेंट तुम तुम्हारे प्रोफाइल को एनालाइज करेगा, टैक्स पेयर के प्रोफाइल को एनालाइज करेगा, ये रेगुलर टैक्स पेयर है या डिफॉल्टर पर्सन है, वो सब गवर्नमेंट को वो सब कुछ वेबसाइट से पता चलेगा। समझ रहा है इतना? ठीक है, ये फंक्शंस हो गया आपका ये वाले वेबसाइट का। अभी ये वेबसाइट चलाने के लिए, ठीक है, G S T dot G O V dot in, ये वेबसाइट चलाने का काम किसका? ये चलाने का काम हो गया जीएसटी एन का। ठीक है, अब जीएसटी एन तो खाली क्या है, GST N is a section eight company, वो कैसे चलाएगी वेबसाइट को? तो उन्होंने बोला ठीक है ना, आप एक काम करो, वेबसाइट चलाना है मतलब आईटी इन्वॉल्व हो गया ना, सॉफ्टवेयर, वेबसाइट, वो सब इन्वॉल्व हो गया। तो आप इसके लिए you can take help of GSPs and ASPs. Ma'am full form please. GST GSP stands for GST Suvidha providers, ठीक है, and ASP stands for application application service providers. ठीक है, अभी जीएसटी सुविधा, सुविधा मतलब तो आपको पता ही है, सुविधा मतलब हेल्प होता है। ठीक है, तो उन्होंने बोला जीएसटी यहाँ पे काम करो, जीएसपीज की मदद लो, जैसे टीसीएस हो गया, इन्फोसिस हो गया, टैक्समैन हो गया, इनकी मदद लो एंड इनकी मदद से आप ये वेबसाइट को बनाओ, इसकी इनकी मदद से आप कस्टमर्स को सर्विस प्रोवाइड करो, टैक्स पेयर्स को सर्विस प्रोवाइड करो। ठीक है, तो बेसिकली जो सर्विस प्रोवाइडर्स होता है वो जीएसपीज हो गए। अच्छा, अब जीएसपीज किसकी मदद ले सकता है? अब जैसे इन्फोसिस हो गया, टीसीएस हो गया, इनको अब ये जीएसटी की वेबसाइट मेंटेन करने का जिम्मा दे दिया, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दिया, तो ये लोग किसकी मदद लेंगे? They can take the help of ASPs, जो छोटे छोटे डेवलपर्स होते हैं ना, छोटे छोटे सर्विस प्रोवाइडर्स हो गए, ओके, वेबसाइट डेवलपर्स हो गए, वेबसाइट मेंटेनेंस पीपल हो गए, ये ऐसे छोटे छोटे एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर्स होंगे जिनकी ये लोग मदद ले सकते हैं। ठीक है, तो ये लोग आते हैं इनके अंडर, एएसपीज आते हैं जीएसपीज के अंदर, पर इनकी मदद लेना अलाउड है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अदरवाइज वेबसाइट कैसे चलेगा? आज पूरा इंडिया जीएसटी के लिए एक ही वेबसाइट यूज कर रहा है, तो वेबसाइट तो अच्छी चाहिए, नहीं तो हम तो आए दिन डाउन रहेंगे, आए दिन डाउन रहेंगे तो ultimately loss of revenue to government होगा।
तो इसके लिए उन्होंने बोला GSTN you take the help of GSPs, GSPs you take the help of ASP. समझ रहा है इतना? ठीक है, तो ये दो पॉइंट मैं आपको टेक्स्ट बुक से दिखा देती हूँ पहले, आगे जाने से पहले। तो ये रहा जीएसटी कॉमन पोर्टल के बारे में लिखा हुआ है, जीएसटी एन के बारे में लिखा हुआ है, सेक्शन 8 कंपनी के बारे में लिखा है, और ये दूसरे वेबसाइट के बारे में लिखा हुआ है। बेसिक वेबसाइट तो आपकी ये रही G S T dot G O V dot in, और ई वे बिल के लिए ये वाली वेबसाइट हो गई। समझ रहा है? अच्छा, अब ये जीएसटीएन का फंक्शन क्या क्या है? तो इसका function is to do registration, to file returns to the government, to do the settlement of IGST. पता है वो आईजीएसटी डिवाइड होता है central government and state government, वो बैक एंड पे कैलकुलेशन होता है, मैंने आपको बोला था, वो इसी के बैक एंड पे कैलकुलेशन होगा। फिर matching of tax payments with the banking network, हमने तो टैक्स का पेमेंट कर दिया, हमारे बैंक से कट गया, अभी सामने वाले के अकाउंट में क्रेडिट हुआ है कि नहीं हुआ है वो मैच होगा। एमआईएस रिपोर्ट जाएगी गवर्नमेंट को, भाई इसका टोटल टर्नओवर क्या था, भाई इसका टैक्स रेट क्या था, भाई इसने टैक्स भरा है कि नहीं भरा। फिर analysis of tax payers profile, profile, am I a regular tax return filer, am I a defaulter, वो सब कुछ वेबसाइट ऑटोमेटिकली एनालाइज कर लेगा from the data that it has available with itself, ठीक है। और फिर दूसरी बात, running the machine engine for matching reversal and reclaim of input tax credit. अभी ये हम आगे पढ़ेंगे, बहुत अर्ली स्टेज है अभी आपको ये बताना, बट जैसे अभी हमने इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया, हमने माइनस किया, लेकिन हम ये तब कब माइनस कर सकते हैं? ओनली अगर हमने पहले वाले लेवल पे वो टैक्स पे किया था तो ही ना, अगर गवर्नमेंट को वो टैक्स पहुँच गया होगा तो ही तो गवर्नमेंट हमको उसका बेनिफिट देगा, तो वो सब मैच होता है वेबसाइट पे, ठीक है। और फिर अभी हमने लास्ट बात किया about GSPs and ASP, GST Suvidha providers and application service providers. इतना समझ में आ रहा है? ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली हमारा पॉइंट नंबर 10 तक, ठीक है, point number 10 in your book, point number 10 तक हमारा सब कुछ करके हो चुका है, ठीक है। अभी पॉइंट नंबर 11 एंड 12 बहुत ही ब्यूटीफुल पॉइंट्स है, ठीक है। ये मैं पहले आपको 12 सिखाऊँगी, फिर मैं आपको 11 सिखाऊँगी, ठीक है। एंड 12 भी मैं आपको थ्योरी में नहीं सिखाऊँगी, ये अगर आप थ्योरी पढ़ोगे ना तो सब ऐसे जाएगा, ठीक है, सब ऐसे जाएगा, हमको ऐसे नहीं करना है, हमको अच्छे से पढ़ना है वो, ठीक है। तो मैं आपको इसका न्यूमेरिकल एग्जाम्पल देती हूँ एंड न्यूमेरिकल एग्जाम्पल से मैं आपको समझाती हूँ। बहुत मस्त पॉइंट है, बहुत सिंपल है, कैलसी लेके बैठ जाओ खाली, तो बहुत फटफट फटफट हो जाएगा। करें शुरू?
करूँ शुरू? हाँ ठीक है, ब्रेक दे रही थी आपको एक मिनट का खाली, वैसे भी रिकॉर्डेड लेक्चर है, कभी भी पॉज कर लेना, ठीक है। चलो यहाँ देखो एवरीवन, अभी हम एक कंसेप्ट पढ़ रहे हैं called as seamless, seamless flow of credit. मस्त मक्खन बोलता ना जिसको, बस वही है ये सीमलेस। अयो गलती से मिस्टेक हो गया, सीमलेस फ्लो ऑफ क्रेडिट, ठीक है। अभी चलो सबसे पहले एक काम करते हैं, इंटरस्टेट, इंटर नहीं, इंट्रा, इंट्रा स्टेट सप्लाई के साथ में चालू करें। Intra state supply, let's say सब लोग एक ही स्टेट के अंदर है, that is in the state of Maharashtra, ठीक है। पहला ट्रांजैक्शन हुआ between A to B, second transaction हुआ between B to C, third transaction हुआ बिटवीन सी टू डी, ठीक है। चार लोग इन्वॉल्व है, तीन ट्रांजैक्शन इन्वॉल्व है। चलो यहाँ पे ध्यान दो। अभी लेट्स से ए ने बी को कुछ गुड्स बेचा, हम खाली गुड्स का एग्जांपल लेते हैं, सेम सर्विसेज में भी अप्लाई होना। गुड्स बेचा, गुड्स का वैल्यू इज इक्वल टू 10,000। अभी ए और बी सब, हाँ, ए बी सी डी सब महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। इंट्रा स्टेट सप्लाई हो गया, इंट्रा स्टेट सप्लाई हो गया तो कौन सा टैक्सेस लेवी करेगा ये? It will levy tax called as CGST and Maharashtra SGST. Yes, total rate is equal to 18%, आधा आधा कर देंगे तो 999% हो जाएगा। तो ये 900 रुपये हो गया, ये 900 रुपये हो गया, total amount is equal to 11,800, ठीक है। अभी देखो ना यहाँ पे ध्यान दो ना, अभी मैं यहाँ पे खाली कॉलम्स बना रही हूँ कुछ। This is particulars, this is CGST, this is Maharashtra SGST, SGST, ठीक है, ठीक है, बाकी ओपन रखते हैं फिलहाल। पहले वाला ट्रांजैक्शन जो है ए टू बी वाला ट्रांजैक्शन है, उसमें आप बताओगे क्या अभी गवर्नमेंट को कितना अमाउंट ऑफ टैक्स जाएगा जब ए बी को बेचेगा? तभी ए बी को बेचेगा तो कहने से ये 900 और 900 जाएगा, ठीक है। ये 900 900 जाएगा तो 900 जाएगा तो सीजीएसटी अकाउंट के अंदर जाएगा, और दूसरा 900 जाएगा तो वो महाराष्ट्र एसजीएसटी के अंदर जाएगा, ठीक है। सब सेम ही स्टेट के अंदर है ना, तो डेस्टिनेशन वाले गवर्नमेंट को जाता है, डेस्टिनेशन वाला बंदा भी तो महाराष्ट्र में ही है, इसके लिए महाराष्ट्र एसजीएसटी। चलो ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। मानो बी ने सी को आगे बेचा, सेम गुड्स ना, same goods, let's say at 15,000 बेचा, वो कौन सा टैक्स लगाएगा सी के ऊपर? सी भी महाराष्ट्र में ही है, तो वापस सीजीएसटी लगाएगा और महाराष्ट्र एसजीएसटी लगाएगा। मैनेजेबल है यहाँ तक, ठीक है। मानो इसने लगाया 1350 और इसने लगाया 1350, गलती हो जाएगी तो माफ कर देना, ठीक है, फिगर्स में इधर उधर।
ठीक है, अभी कितना हो गया? सत्रह हजार सात सौ, सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। बताओगे क्या कितना अमाउंट गवर्नमेंट को जाना चाहिए अभी? B was suppose to pay how much? B was suppose to pay 1350 to the government, but उसमें से उसने ऑलरेडी 900 रुपीज का यहाँ पे टैक्स भर दिया। सिमिलरली 1350 यहाँ पे पेएबल है, लेकिन उसमें से 900 रुपीज उसने यहाँ पे ऑलरेडी पे कर दिया, तो वो क्रेडिट लेगा ना उसका, जीएसटी के अंदर है तो क्रेडिट तो लेना बनता है। तो can we से एट दिस लेवल गवर्नमेंट को सीजीएसटी 1350 पेएबल था, जिसमें से हमने, हम आईटीसी लेंगे ऑफ नाइन हंड्रेड रुपीज, तो कहना इसे 450 जाएगा। एंड सिमिलरली एसजीएसटी का भी सेम होने वाला है, 1350 पेएबल था, उसमें से हमने आईटीसी ले लिया ऑफ 900, ये पहले वाला 900, तो अभी हम पे करेंगे 450, बराबर है। अभी तो कहना है इससे, कहना है इससे बी टू सी वाले ट्रांजैक्शन में सीजीएसटी पे होगा 450, महाराष्ट्र एसजीएसटी पे होगा 450, ठीक है। एंड फिर C to D last, let's say good sell किया फाइनली 20,000 रुपीज में, D is also in Maharashtra, तो हम वापस से सीजीएसटी एंड महाराष्ट्र एसजीएसटी लगाएंगे, नाइन नाइन परसेंट इसके ऊपर आ जाएगा, अठारह सौ रुपया, अठारह सौ रुपया, टोटल हो गया 23,600, ठीक है। अब बताओ ना, अब बताओ ना, सी जब गवर्नमेंट को टैक्स पे करने जाएगा पूरा 1800, 1800 पे करेगा या फिर कुछ क्रेडिट ले लेगा? कुछ क्रेडिट ले लेगा, कितने का क्रेडिट लेगा वो देखते हैं। चलो CGST payable is equal to नौ सौ रुपया, सॉरी नौ सौ नहीं अठारह सौ रुपया, CGST payable is equal to 1800 minus उसमें से आईटीसी, उसने कितना पे किया था ये परचेज करते वक्त? उसने 1350, 1350 पे किया था, तो यहाँ से 1350 चला गया, कितना बचा वापस 450। एंड सेम एसजीएसटी के अंदर भी 1800 minus credit of this, this ना, क्रेडिट ऑफ दिस 1350, सो इसमें से भी आईटीसी मिल गया ऑफ 1350, बचा 450। कहना इसे finally third transaction C to D के अंदर भी हमने सीजीएसटी 450, एसजीएसटी 450 पे किया, कुल मिला के, कुल मिला के यहाँ पे अठारह सौ रुपए गए, यहाँ पे अठारह सौ रुपए गए, ठीक है। अभी ये 1800 वापस से कैसे मैच करोगे? फाइनल लेवल सी टू डी पे कस्टमर को जब बेचा तब 20,000 में बेचा, अठारह सौ, अठारह सौ अल्टीमेटली गवर्नमेंट के पास में पहुंचना चाहिए और वो पहुंच गया। समझ रहा है इतना? ये इतना मक्खन क्यों लग रहा है? ये इतना मक्खन इसके लिए लग रहा है क्योंकि there is a concept called as seamless flow of credit. मस्त, एक लेवल पे जो टैक्स पे किया है वो दूसरे लेवल पे उसका क्रेडिट मिलते जा रहा है, इसके लिए, ठीक है। अभी ये तो इसीलिए, अच्छा एंड फाइनली आपने ब्रेकअप देखा अमाउंट कैसे गया, आधा पैसा गया सीजीएसटी को, आधा पैसा गया Maharashtra SGST. This is how the revenue got divide. इतना मैनेज हो गया। दूसरा एग्जाम्पल दो, थोड़ा कंफ्यूज करूं, ट्राई करोगे?
ठीक है, चलो। अच्छा, इससे एक और चीज पता चलता है, इससे एक और चीज पता चलता है, आपने यहाँ पे ये जो माइनस किया ना आईटीसी नौ सौ रुपया, ये वाला, ये ये वाला नौ सौ किया, ठीक है, फिर दूसरा नौ सौ यहाँ पे माइनस किया, वो ये वाला किया। आपने कौन सा क्रेडिट कौन से लाइबिलिटी के सामने एडजस्ट किया? क्या ना इसे सीजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी की लाइबिलिटी के सामने किया, और सिमिलरली एसजीएसटी का जो क्रेडिट था वो अपने एसजीएसटी के लाइबिलिटी के सामने सेट ऑफ किया। पॉसिबल है, चलेगा, ठीक है। अभी आगे चलते हैं। अभी let's take the example of interstate supply. Okay, let's take the example of interstate supply. फिलहाल के लिए हम दो तीन ट्रांजैक्शन ले लेते हैं, A to B, B to C, C to D, same, ठीक है। A of Maharashtra selling goods to B of Maharashtra. Hmm, ma'am ये तो इंट्रा हो गया। हाँ तो लाएंगे ना बीच में इंटर भी लेकर आएंगे, चिंता ना कर, ठीक है। गुड्स टेन थाउजेंड, फिगर सेम रख लें, प्लस बताओ ना टैक्स कौन सा लगाऊं, ए ए टू बी है, Maharashtra to Maharashtra, CGST at the rate of nine percent, Maharashtra SGST, क्यों डेस्टिनेशन महाराष्ट्र का, at the rate of nine percent, नौ सौ रुपया, नौ सौ रुपया, टोटल अमाउंट हो गया ग्यारह हजार आठ सौ। बताओ क्या करूं, गवर्नमेंट को कितना जाएगा? सीजीएसटी अकाउंट के अंदर नौ सौ चला जाएगा, महाराष्ट्र एसजीएसटी अकाउंट के अंदर नौ सौ चला जाएगा, ठीक है। मैं इसका एक टेबल भी बना लेती हूँ, इजी हो जाएगा बात के लिए, ठीक है। अभी मैं कॉलम बना रही हूँ सीजीएसटी महाराष्ट्र एसजीएसटी, फिलहाल इतना ही रखता है। First transaction A to B, नौ सौ रुपये यहाँ चला गया, नौ सौ रुपये यहाँ चला गया, मैनेजेबल, ठीक है। अभी दूसरा second transaction, okay, this was the first transaction. Second transaction, B of Maharashtra sales to C of Rajasthan. Hmm, कौन सा टैक्स लगेगा? इंटरस्टेट हो गया, इंटरस्टेट हो गया तो आईजीएसटी लगेगा, ठीक है। लेट्स से गुड्स बेचा पंद्रह हजार रुपया, वो बिल के अंदर लिखेगा प्लस आईजीएसटी, पूरा आईजीएसटी तो इंटीग्रेटेड होता है ना, बाद में शेयरिंग होती है, तो पूरा एट द रेट अठारह परसेंट, टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड यहाँ लगा दिया, total amount is equal to सत्रह हजार सात सौ। This is how it happens. अभी थोड़ा छोटा कर दिया सो दैट आपको दिख जाए। अभी गवर्नमेंट को कैसे पे करेंगे? गवर्नमेंट को IGST payable is equal to two thousand seven hundred. पर अब हम सोचेंगे यार पहले तो टैक्स भर दिया है ना, बी सोचेगा ना उसने तो पहले यहाँ पे टैक्स भर दिया है जब उसने ए से परचेज किया था, तो वो पहले पूरा सीजीएसटी का क्रेडिट खत्म कर रहा है, उसने भर दिया ना गवर्नमेंट को, नौ सौ रुपया, और फिर महाराष्ट्र एसजीएसटी का क्रेडिट खत्म करेगा नौ सौ रुपया। तो खुश है एकदम, लाइफ सॉर्टेड है उसकी। कितना रुपीस हो गया? नौ सौ रुपया बचा। नौ सौ रुपया कौन से फॉर्म में बचा? नौ सौ रुपया हम भरेंगे in the form of IGST। समझ रहे थे? ठीक है। अब इसका ना मुझे टेबल में इम्पैक्ट बताओ ना थोड़ा। सेकेंड ट्रांजैक्शन है बी टू सी, एक नया टाइप का टैक्स पैदा हो गया आईजीएसटी। अभी मैंने क्या किया पता है, आप फिगर्स ध्यान रखो ना, सो दैट मुझे पेज स्क्रॉल करने में आसानी हो जाएगी। आईजीएसटी टोटल पेएबल था टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड, उसमें से हमने सीजीएसटी क्रेडिट यूज कर लिया, वहां से पैसे उठा लिए, एसजीएसटी क्रेडिट यूज कर लिया, और फिर बचा अपना आईजीएसटी कैश में पे कर दिया। ये तो मैंने, क्योंकि क्रेडिट तो खत्म हो गया, तो अब तो इतना तो भरना ही पड़ेगा। तो कहना है इसे एसजीएसटी में से मैंने नौ सौ निकाले, उसको आईजीएसटी के अंदर डाला। महाराष्ट्र एसजीएसटी में से नौ सौ निकाले, उसको आईजीएसटी के अंदर डाला, और प्लस आईजीएसटी नौ सौ मैंने कैश से भरा। तो अभी मैंने जितना भी टोटल ट्वेंटी सेवन हंड्रेड जो भरा हुआ है ना, वो एक ही अकाउंट के अंदर रखा हुआ है, दैट इज आईजीएसटी। इतना ठीक है, चलो ठीक है। अभी लास्ट थर्ड ट्रांजैक्शन पे चलते हैं, अब मजा आएगा। ठीक है, अब थर्ड ट्रांजैक्शन में C of Rajasthan is selling to D of Rajasthan only. वापस मैम हम आ गए, किस पर आ गए वापस से? इंट्रा स्टेट पर आ गए। ठीक है, गुड्स बेचा, गुड्स का वैल्यू था ट्वेंटी थाउजेंड। अभी राजस्थान टू राजस्थान कौन सा टैक्स लगाएगा? CGST, SGST, nine nine percent, eighteen hundred, eighteen hundred, total amount is equal to three thousand और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब बताओ ना गवर्नमेंट को कैसे पे करेंगे? गवर्नमेंट बोलेगा मुझे सीजीएसटी चाहिए अठारह सौ, फिर गवर्नमेंट बोलेगा मुझे एसजीएसटी चाहिए अठारह सौ। हम क्या बोलेंगे? ठंड रख। सी क्या बोलेगा, मैंने ऑलरेडी प्रीवियस लेवल पे कितना टैक्स भर दिया, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड मैंने आईजीएसटी के फॉर्म में भर दिया, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड भरा है, फिगर ध्यान रखना। अब मुझे अठारह सौ प्लस अठारह सौ भरना है, तो क्या हम यहाँ पे आईजीएसटी क्रेडिट ले सकते हैं? ले सकते हैं। आईजीएसटी क्रेडिट में बस टोटल कितना रखा है, टोटल ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रखा है, प्लस यहाँ पर, यहाँ पे तो आई माइनस ओनली एटीन हंड्रेड ना। अच्छा, और कितना आईजीएसटी क्रेडिट बाकी रह गया? टोटल मेरे पास है सत्ताईस सौ, उसमें से अठारह सौ यूज हो गया, नौ सौ बाकी रह गया। अच्छा, बैलेंस टैक्स पेएबल कैश में कितना पेएबल हो गया अभी? नौ सौ रुपया। कौन सा tax I am paying in cash? SGST. अच्छा, वो भी आप मुझे बता सकते हो क्या ये कौन सा एसजीएसटी है? This is Rajasthan SGST. ठीक है, एक नया कॉलम बना लेते हैं, राजस्थान एसजीएसटी। अभी इसका इफेक्ट देता है, ये जो ट्रांजैक्शन किया ना इसका इफेक्ट टेबल में देता है। आईजीएसटी यूज करके सीजीएसटी भरा, आईजीएसटी यूज किया, 1800 यूज किया, थर्ड ट्रांजैक्शन है सी टू डी, और सीजीएसटी में भर दिया, बराबर है, ये वाला डन है। एसजीएसटी 900 रुपया आईजीएसटी का यूज किया और एसजीएसटी भरा, कौन सा एसजीएसटी, वो भी राजस्थान। आईजीएसटी में से 900 यूज किया और राजस्थान एसजीएसटी भरा, और प्लस राजस्थान एसजीएसटी थोड़ा कैश में भी भरा, यहां पे भी भरा कैश में। अभी चलो टोटल्स मारते हैं, इसका, इसका नेट इफेक्ट जीरो आ गया, इसका नेट इफेक्ट जीरो आ गया, आप टोटल करके देख लो चाहिए तो, ठीक है। फिर उसके बाद में इसके अंदर 1800 रुपए आ गया और इसके अंदर 1800 रुपए। अल्टीमेटली देखो ना कौन से गवर्नमेंट के पास में पैसा बच गया। अल्टीमेटली सेंट्रल गवर्नमेंट सीजीएसटी में 1800 रुपए बच गया, राजस्थान एसजीएसटी के अंदर 1800 रुपए बच गया। मैम मैजिक हो गया क्या? नहीं बच्चों, मैजिक नहीं हुआ है। देखो ना फाइनली गुड्स कहाँ पे कंज्यूम हुआ है, फाइनली गुड्स राजस्थान में कंज्यूम हुआ है। फाइनली 1800 1800 होना चाहिए टैक्स फाइनली, और वो भी सीजीएसटी और राजस्थान एसजीएसटी। सो सीजीएसटी एंड राजस्थान एसजीएसटी में 1800 1800 जाना चाहिए। समझा क्या किया? इतना सारा ट्रांजैक्शन हुआ बट अल्टीमेटली हमारी, हमारा कंक्लूजन एक ही जगह पे खत्म होने वाला है, जहां पे भी फाइनल डेस्टिनेशन है वो गवर्नमेंट को पैसे जाने चाहिए और बचा हुआ आधा सेंट्रल गवर्नमेंट को जाना चाहिए। आया समझ में? हाँ ठीक है। तो ये है ना, this concept is called as what? This concept is called as seamless flow of credit. हमने इधर उधर से क्रेडिट यूटिलाइज किया, ठीक है, हमने इधर उधर से क्रेडिट यूटिलाइज किया और वो क्रेडिट यूटिलाइज करके हमने we made sure that the entire concept of GST stays valid, okay, and उसके लिए हमने ये वर्किंग किया एंड इससे हमको पता चला, समझा? सी इंट्रा स्टेट में ज्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि इंट्रा स्टेट में ना एक ही स्टेट इन्वॉल्व है। इंटर स्टेट में प्रॉब्लम आएगा क्योंकि वहां पे मल्टीपल स्टेट्स इन्वॉल्व हो जाते हैं। बट आप कुछ भी कर लो, आप कैसे भी कर लो, अगर आपकी वर्किंग प्रॉपर है ना तो अल्टीमेटली वो रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट को पैसे मिलने ही है। समझ रहा था? ठीक है। अभी देखो मैं आपको टेक्स्ट बुक से कुछ दिखाती हूँ। ये जो भी मैंने आपको बोला ना वो यहाँ पे ये सीमलेस फ्लो ऑफ क्रेडिट में लिखा हुआ है। पहला एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे डाला हुआ है इंट्रा स्टेट का, दूसरा एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे डाला हुआ है इंटर स्टेट का। ओके, पूरा पूरा फिगर्स चेंज हुआ है, एग्जाम्पल पूरा का पूरा सेम है। और लास्ट में मैंने ये टेबल बना दिया, देखो जैसे अभी हमने टेबल बनाया ना वैसा सेम टेबल मैंने यहाँ पे बना दिया रेवेन्यू शेयरिंग।
समझ रहा है? मैं नया फिगर्स क्यों ले रही हूँ? सो दैट आप टेक्स्ट बुक में से जाके दूसरे फिगर्स का एग्जाम्पल ट्राई कर सको खुद से, ठीक है। ये हो गया। अब एक और चीज मेरे को आपको यहाँ पे बतानी है, बहुत जल्दी है बताने के लिए, फिर भी सिंस फर्स्ट चैप्टर में आपके आईसीआई ने इंक्लूड किया हुआ है तो why not we should also study. अभी manner of utilization of ITC, how to utilize the ITC. अभी आईजीएसटी का अगर क्रेडिट है ना तो सबसे पहले किसके सामने यूज करो? उसी के सामने, मतलब first utilize it against IGST liability. फिर भी अगर कुछ आईजीएसटी क्रेडिट बच जाता है तो उसको किसी के सामने भी यूज कर लो, सीजीएसटी के सामने यूज कर लो या एसजीएसटी के सामने यूज कर लो, देयर इज नो सीक्वेंस। मुझे पहले सी के सामने यूज करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कर लो। मुझे पहले एस के सामने करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कर लो, ठीक है। लेकिन आई सबसे पहले आई के सामने यूज होना चाहिए, ठीक है। फिर सिमिलरली आप मुझे लॉजिक बताओ ना, सी किसके सामने यूज होना चाहिए? सीजीएसटी का अगर क्रेडिट होगा सबसे पहले we will use it against CGST liability, फिर we will use it against IGST. S के सामने तो कर ही नहीं सकते, दोनों का 36 का आंकड़ा है, सीजीएसटी एसजीएसटी के सामने नहीं चलेगा, ठीक है। तो सी सी के सामने एंड देन आई आई के सामने, एंड सेम। अब तो आप मुझे बिना देख के बता सकते हो ना, कैसे बताओगे बिना देख के? एसजीएसटी और या यूटीजीएसटी, एसजीएसटी क्रेडिट रहेगा तो सबसे पहले किसके सामने यूज करोगे? पहले एसजीएसटी लायबिलिटी के सामने यूज करेंगे, फिर अगर कुछ बच गया तो आईजीएसटी के सामने। सी एस के सामने नहीं हो सकता, एस सी के सामने नहीं हो सकता, ठीक है। ये वापस से इन डिटेल आएगा when we do ITC chapter. Input tax credit करके एक भारी बड़कम चैप्टर है, बहुत सिंपल है, ओके, बड़ा चैप्टर है, उसमें हम इसको पढ़ेंगे। समझ गया इतना? ठीक है। तो आईसीआई ने क्या किया था, ये जो सारे के सारे पॉइंट्स अभी हमने जो डिस्कस करे ना, उसको एक हेडिंग के अंदर डाल के रखा था, called as framework of GST, framework of GST as introduced in India. वो सारे के सारे पॉइंट्स, वो सारे के सारे पॉइंट्स हमारे कंप्लीट हो गए, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग चीजें पढ़ी ना, कहाँ टोबैको पढ़ लिया, कहाँ ड्रग्स पढ़ लिया, कहाँ कॉम्पोजिशन स्कीम पढ़ लिया, कहाँ सीमलेस फ्लो ऑफ क्रेडिट, अलग अलग चीजें पढ़ ली। वो ये पूरा का पूरा फ्रेमवर्क, मतलब इसके आजू बाजू ही आपका पूरा का पूरा जीएसटी घूमने वाला है। समझ गया इतना? हाँ ठीक है, चलो last part of the chapter पे चलते हैं। अभी लास्ट पार्ट आपका किसके बारे में बात करने वाला है पता है? It is going to talk about some general things and constitutional provisions. भाई जीएसटी से किस किस को क्या क्या फायदा हुआ वो पढ़ेंगे। And last part of the chapter is going to be, अयो, last part of the chapter is going to be your constitutional provisions, वो पढ़ लेते हैं, ठीक है।
अरे शुरू आगे। यस, सबसे पहले चालू करते हैं बेनिफिट्स ऑफ GST। GST से हमको बेसिकली क्या-क्या फायदा हुआ, ठीक है। अब इसको इन लोग ने ना चार पार्ट में, चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। सबसे पहले तो economy as a whole, okay, economy as a whole को क्या फायदा हुआ। दूसरा, टैक्स स्ट्रक्चर में क्या सिंप्लीफाई, अ, सिंप्लीफिकेशन हुआ, टैक्स कंप्लायंस में क्या सिंप्लीफिकेशन हुआ, and overall trade and industry, पूरे भारत को क्या फायदा हुआ, या फिर भारत के इंडस्ट्रीज को, बिजनेस इंडस्ट्रीज एक्सेट्रा को क्या फायदा हुआ, ऐसे उन लोग ने डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। अब हम इसको समझने का कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो can we से वन नेशन वन टैक्स जो हमारा स्लोगन है, उस वजह से अगर आप गुड्स महाराष्ट्र से खरीदो महाराष्ट्र में बेचो, राजस्थान से खरीदो राजस्थान में बेचो, या कहीं पे भी बेचो, टैक्स तो एक ही लगना है, ठीक है। C G S T, S G S T nine nine percent है, आई जी एस टी अठारह परसेंट है। ऐसा तो है नहीं कि वहां बेचने से कम लगेगा, यहाँ बेचने से ज्यादा लगेगा, नहीं। तो पूरा का पूरा देश, पूरा का पूरा देश एक मार्केट हो चुका है, एक ये सबसे बड़ा फायदा हो गया, ठीक है। दूसरा, इसके वजह से अब ये टैक्स क्रेडिट्स जब से मिलने लगे हैं, जो पहले एक्साइज में नहीं मिलता था, ये टैक्स क्रेडिट्स जो अभी मिलने लगे हैं, उस वजह से more and more people are starting their facility here in India only, ठीक है। वो लोग अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट यहाँ इंडिया में ही डाल रहे हैं ना, उस वजह से गवर्नमेंट ने भी वो मेक इन इंडिया वाला कंसेप्ट लॉन्च किया था, ठीक है। तो उस वजह से इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, पूरा का पूरा स्टार्ट से लेके एंड तक का चेन ही इंडिया में हो रहा है। तो इंडिया में more and more people are putting money. मतलब पहले कैसे हो रहा था, हम बाहर से कुछ इंपोर्ट कर रहे थे, पैसा इंडिया के बाहर जा रहा था, अब वो पैसा इंडिया का इंडिया में ही है। सो इन्वेस्टमेंट इंडिया में बहुत ज्यादा हो गया। अच्छा, इन्वेस्टमेंट अगर हो गया तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो गए। अगर हमको ज्यादा ज्यादा फैक्ट्रीज यहाँ पे डालनी है तो हमको अपॉर्चुनिटीज भी देनी पड़ेगी, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, तो वो आपका बेनिफिट हो गया to the economy. Okay, similarly, similarly farmers वगैरह को भी बेनिफिट दे दिया इन लोग ने। अच्छा ठीक है, अभी क्या-क्या फॉर्म में इन्होंने फार्मर्स को बेनिफिट दे दिया, बहुत सारे स्कीम्स निकाल दिए उनके लिए, बहुत सारी जगहों पे बोल दिया जीएसटी इनको टोटली एग्जेम्प्टेड है, ठीक है। फिर उसके बाद में इन, ये लोग जो भी कुछ रॉ प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं उसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है। ये लोग जो एग्रीकल्चर ऑपरेशंस वगैरह कर रहे हैं उसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है। हम आगे पढ़ेंगे जैसे हम एग्जेम्पशन चैप्टर में जाएंगे तब, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली इंडस्ट्री ओवरऑल को तो बहुत बेनिफिट हो रहा है, हमने अभी देख लिया, मैन्युफैक्चरर से लेके कंज्यूमर तक बीच बीच में वो लोग टैक्सेस भर रहे हैं, पर अपने पॉकेट से कोई नहीं भर रहा, सब लोग कस्टमर से ही लेके भर रहे हैं। सो अल्टीमेटली इंडस्ट्री तो बहुत अच्छे बेनिफिट में है, ठीक है। देखो ऐसा नहीं है कस्टमर को फायदा नहीं है, कस्टमर को भी फायदा है, बिकॉज पहले कस्टमर मल्टीपल टैक्सेस भरता था, अब कस्टमर को पता है कि वो एक ही टैक्स भर रहा है, दैट इज योर जीएसटी।
ठीक है, तो कैस्केडिंग इफेक्ट आपका टोटली निकल गया। वो हमने देखा टैक्स ऑन टैक्स लग ही नहीं रहा, पहले याद है वैट लग रहा था, एक्साइज ड्यूटी के ऊपर भी लग रहा था, अब वो नहीं हो रहा। और उस वजह से, उस वजह से स्मॉल बिजनेसमैन को तो अलग ही फायदा हो रहा है, बड़े वाले लोग तो फिर भी सह लेते हैं, मतलब वो लोग के उनका तो बिजनेस में से निकल जाता है, बट छोटे वाले लोग are the people who ultimately suffers. ठीक है, अब उनके लिए भी स्कीम निकाल दिया, रजिस्ट्रेशन के लिए थ्रेशोल्ड लिमिट अच्छा खासा रख दिया, कॉम्पोजिशन स्कीम निकाल दिया उनके लिए, तो they are trying to give benefit to small people also, right. अच्छा, टैक्स कंप्लायंस, अभी जैसे टैक्स पेमेंट हो गया, फाइलिंग ऑफ टैक्स रिटर्न्स हो गया, ये सब सिंपल क्यों हो गया? यार ऐसे एक तो वो अपना जो जीएसटी कॉमन पोर्टल था, इकलौता इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इन्होंने बेस्ट यूज किया, एंड उसके जैसे most of the things are automated now, okay, most of the things are automated, and उस वजह से पता है बहुत सारे लोग अपना जीएसटी का काम खुद ही कर लेते हैं, अपना जीएसटी रिटर्न्स वगैरह का काम बहुत सारे लोग खुद ही कर लेते हैं, जिसकी वजह से हमारा कंप्लायंस कॉस्ट कम हो जाता है, या फिर dependency on staff, dependency on other professional थोड़ा सा कम हो जाता है, जिसकी वजह से मुझे मॉनेटरी फायदा भी तो मिल रहा है ना, मेरा कॉस्ट कम हो गया वहां पे। That is because of the IT procedures that they have implemented. अच्छा, एंड ये सब के वजह से, ये सब के वजह से एक तो थोड़ा ट्रांसपेरेंसी हो गया। अभी ऐसा नहीं हो रहा अरे टैक्स जा किधर रहा है, वी नो कि ये टैक्स किधर जा रहा है, ठीक है। एंड दूसरी बात, दूसरी बात, बिजनेस करना कंपेरेटिवली, कंपेरेटिवली ओके, uh, इजी हो गया है, because from tax point of view we are talking, okay, I am not telling from compliances point of view, otherwise तो हर बिजनेसमैन इंडिया में परेशान ही रहता है कि ये फॉलो करे कि वो फॉलो करे, ये लॉस देखे कि वो लॉस हो जाए, हम उसके बारे में बात नहीं करें। बट अगर आप सिर्फ जीएसटी पॉइंट ऑफ व्यू बात करोगे तो चीज़ें बहुत सिंप्लीफाई हो गई है, ठीक है, चीज़ें बहुत सिंप्लीफाई हो गई है, चीज़ें बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो गई है। So, uh, these are some of the benefits, okay, these are some of the benefits of the GST concept which they have brought. Up let's move to the last part of the chapter, that is, बड़ा कर दूं इसको, हम्म, that is your constitutional provisions. ठीक है, संभाल के करेंगे। Something called as constitutional provisions. एक पार्ट हमने इसका ऑलरेडी देख लिया है। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस मतलब हम क्यों पढ़ रहे हैं पहली बात तो जीएसटी में, बिकॉज जीएसटी लाने से पहले उनको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना जरूरी था, ठीक है। वो पर्पस, वो पर्पस के लिए हमने यहाँ पे, हम यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस थोड़ा सा इन डेप्थ पढ़ने वाले हैं। अभी देखो यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं ना, इंडिया एज अ कंट्री अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे तीन लेवल में, ओके, तीन लेवल में यहाँ पे गवर्नमेंट ऑपरेट करती है। सबसे ऊपर आ गया आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, दूसरा आ गया आपका स्टेट गवर्नमेंट, और तीसरी आ गई आपकी local government, local authority, municipal corporation etcetera. वो आप अभी कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या करके रखा हुआ है, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या करके रखा हुआ है, उन्होंने पावर्स डेलीगेट करके रख दिए थे। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ये पावर, मैं टैक्सेस के पॉइंट ऑफ व्यू बात कर रही हूँ, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ये एक्स वाई जेड टैक्सेस लेवी करने के पावर्स है, एग्जाम्पल इनकम टैक्सेस, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट के पास में ये वाले टैक्सेस लेवी करने के पावर्स है, example stamp duty, okay. And local government के पास में X Y Z taxes levy करने के पावर्स है, एग्जाम्पल म्युनिसिपल टैक्सेस एक्सेट्रा, ठीक है। ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन ने ऑलरेडी बंटवारा करके रख दिया था, ओके। एंड इंडिया में ना कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर कुछ नहीं है, constitution is a supreme person, उसके ऊपर कुछ भी नहीं है, we can not override the constitution, हम उसके ऊपर नहीं जा सकते। अभी ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक प्रियम्बल है, स्टार्ट में एक प्रियम्बल जैसे दिया हुआ रहता है, और उसके बाद में उसके अंदर 448 आर्टिकल्स है, ओके। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 448 आर्टिकल्स है, जो हर आर्टिकल अलग-अलग चीजें बोलता है, ठीक है। अभी, अभी उसके अंदर हमको हमारे सिलेबस के लिए we need to study a few articles and there is a purpose that why are we studying those articles. Okay, सबसे पहले मैं आपको बोल रही हूँ about article number 265. Okay, article number 265, हाँ, आर्टिकल नंबर 265 किसके बारे में बात करता है? आर्टिकल नंबर 265 कॉन्स्टिट्यूशन में एकदम क्लियर है, बोलता है तुम ऐसा कोई भी टैक्सेस लेवी भी नहीं कर सकते हो, या तुम ऐसा कोई भी टैक्सेस कलेक्ट भी नहीं कर सकते हो जिसके लिए लॉ ने अथॉरिटी नहीं दिया है। सीधी बात है ना। अभी मैंने स-, मानो teaching के टाइम पे मैंने टैक्स लगा दिया, अर्पिता टैक्स, चलेगा क्या? नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर्स ही नहीं दिया कि आप ऐसा कोई टैक्स लगा सकते, ठीक है। तो बिना लीगल अथॉरिटी, बिना लॉ अथॉरिटी के you can not levy any taxes. एकदम सिंपल है, ये आर्टिकल नंबर 265 ने बोला, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं आर्टिकल नंबर 245। ये भी बहुत सिंपल है। ये बोलता है भाई दो लोग हैं, ठीक है, एक तो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के पास में पावर्स है कि वो होल ऑफ इंडिया के लिए कोई भी लॉज बना सकता है, ठीक है, इंडिया, इंडियन टेरिटरी के लिए वो कोई भी लॉज बना सकता है। एंड दूसरा उन्होंने बोल दिया अच्छा ठीक है, तो बचे हुए स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट के पास में पावर्स है कि वो कोई भी पर्टिकुलर स्टेट के लिए, स्टेट और part of the state, okay, जैसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट, सो महाराष्ट्र गवर्नमेंट के पास में पावर्स है कि वो महाराष्ट्र स्टेट के लिए कोई भी लॉ बना सकता है, ठीक है, ये भी अंडरस्टूड है। एंड अगर हम लोकल अथॉरिटी के बारे में बात करें तो वो particular local authority can make the law for that respective local area. Okay, if I talk about Thane Municipal Corporation, okay, Thane, Thane Municipal Corporation, so Thane Municipal Corporation can make laws for the city of Thane. समझ रहे हैं इतना? वैसे ठीक है, ये भी मैम समझ गया, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी नेक्स्ट आर्टिकल पे चलता है, आर्टिकल नंबर 246, the immediate next article. Okay, article number 246।
ये है ना एक तरह से इसका कंटिन्यूएशन है, 245 का ही कंटिन्यूएशन है, जहां पे उन्होंने बोला है रिस्पेक्टिव पावर्स हमने देके रख दिया कि ये गवर्नमेंट ये टैक्सेस बनाएगी, वो गवर्नमेंट वो टैक्सेस लेवी करेगी। अभी इसमें उन्होंने क्या बोला है ना, ये आर्टिकल नंबर 246 के अंदर ही एक सेवेंथ शेड्यूल है, इसी आर्टिकल के अंदर एक सेवन शेड्यूल है जहां पे है ना उन्होंने क्या किया है, इंडिया में, इंडिया में जितने भी मैटर्स हो सकते हैं वो उन लोग ने ना तीन लिस्ट के अंदर डिवाइड किया हुआ है। ओके नाउ एग्जाम्पल, सबसे पहली जो लिस्ट है ना उसका नाम है यूनियन लिस्ट, दूसरी लिस्ट जो है उसका नाम है स्टेट लिस्ट, और तीसरी लिस्ट जो है उसका नाम है कंकरेंट लिस्ट। ठीक है, all matters, all matters are divided in India in three lists. Union list मतलब क्या मैम, इसके अंदर है ना वो सारे के सारे मैटर्स लिस्टेड होंगे जिसके सोल पावर सिर्फ किसके पास में है, जिसके सोल पावर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में। अच्छा, स्टेट लिस्ट के अंदर वो वाले पावर्स मेंशन होंगे जिसके पावर्स सिर्फ किसके पास में, स्टेट गवर्नमेंट के पास में, exclusive, exclusive. Okay, and concurrent list के अंदर है ना वो वाले मैटर्स है जिसके अंदर powers are there with both central government and state government. अच्छा मैम तो ठीक है, तो ये अभी क्यों पढ़ा रहे हो? ये हम इसके लिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि उन लोग ने ये आर्टिकल के अंदर चेंजेस किया था एंड जीएसटी को उन लोग ने इंट्रोड्यूस किया था इन द कंकरेंट लिस्ट। अब क्लिक हुआ क्यों जीएसटी को कंकरेंट लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया था? बिकॉज जीएसटी के लिए पावर्स किसको दे दिए, जीएसटी के लिए पावर्स उन लोगों ने दे दिए to central government and state government कि भाई तुम दोनों मिलके इसके लिए लॉज बनाओ। समझ रहा है? पहले ऐसा नहीं था ना, पहले तो एक्साइज ड्यूटी वगैरह का बात करेंगे तो यूनियन लिस्ट में था, वैट का बात करेंगे तो स्टेट लिस्ट के अंदर था, लेकिन अभी ऐसा नहीं है, समझ रहा है? अच्छा, अभी इसके अंदर अगर डालने का था मतलब क्या ना, इसे ये शेड्यूल ऑफ ये आर्टिकल अमेंड करना पड़ेगा, ये शेड्यूल ऑफ ये आर्टिकल अमेंड करना पड़ेगा। इसके लिए तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का जरूरत था ना, इसके लिए तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का जरूरत था। एंड ये उन लोग ने क्या किया ना, एक नया आर्टिकल ऐड कर दिया, इसी का एक्सटेंशन है, नंबर देखो ना, this was article number 246 and this is your article number 246A। इसके अंदर एक नया हेडिंग इंट्रोड्यूस कर दिया, नया आर्टिकल इंट्रोड्यूस कर दिया, called as power to make laws with respect to, with respect to GST, power to make laws with respect to GST. And इसके अंदर है ना एकदम सॉर्ट रखा है उन्होंने, सॉर्टेड रखा है। क्या बोला है पता है, ये आर्टिकल के अंदर उन्होंने डाल दिया, बोलते हैं पार्लियामेंट, वर्ड देखो ना अभी कैसे कंबाइन किया है, पार्लियामेंट एंड स्टेट Parliament and every state, we can say legislature of every state, legislature of every state, दोनों को मिला के they have got all the powers with respect to making laws relating to GST. ठीक है, पार्लियामेंट के पास में भी पावर्स है एंड स्टेट गवर्नमेंट के एंड स्टेट के पास में भी पावर्स है कि they can make all the laws relating to GST. पर एक चीज है ना, पार्लियामेंट बहुत शाना है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक चीज क्या किया पता है, पार्लियामेंट ने बोला देखो भाई दो मैटर्स है जो हमको शेयर नहीं करने का, मतलब जिसका डिसीजन मेकिंग पावर पार्लियामेंट के पास ही रहना चाहिए। एक तो बोलता है अगर कभी भी इंटर स्टेट सप्लाई हुआ, क्या बोला मैंने, inter state supply. Inter state supply आपको याद है आईजीएसटी एप्लीकेबल होता है, और आईजीएसटी लेवी कौन करता है, आईजीएसटी सेंट्रल गवर्नमेंट ही लेवी करता है, बाद में शेयर करता है वो बात अलग है। तो इंटर स्टेट सप्लाई से रिलेटिंग अगर कभी भी कुछ डिसीजन लेना है तो वो पावर सिर्फ किसके पास में है, वो पावर सिर्फ पार्लियामेंट के पास में, ठीक है। एंड दूसरा हम आगे पढ़ेंगे something relating to place of supply. Okay, place of supply, place of supply मतलब एक तरह से पता है वो है ना, अपन को ये फाइंड आउट करने में मदद करता है कि ये इंटर स्टेट सप्लाई है कि इंट्रा स्टेट सप्लाई है। एग्जाम्पल, मैं अभी मुंबई में बैठी हूँ, मुंबई में बैठ के if I am providing online lectures to you let's say in Delhi, तो फिर मैम ये क्या है, मतलब ये इंटर स्टेट है, आप तो वहाँ हो हम यहाँ हैं, लेकिन ऑनलाइन सर्विसेज ही प्रोवाइड कर रहे हो, तो ये इंटर है कि इंट्रा है। ऐसे बहुत सारे मैटर्स रहेंगे जहाँ पे कंफ्यूजन रहता है, तो वो सब सॉर्ट होता है by the concept of place of supply. तो उन्होंने बोला प्लेस ऑफ सप्लाई वाले मैटर्स भी किसके हाथ में रहने वाला है, exclusively in the hands of parliament. ठीक है, बाकी सारे मैटर्स बोलते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं, पार्लियामेंट एंड स्टेट मिलके डिसाइड करेगा, लेकिन inter state supply and place of supply ये दोनों के लिए एक्सक्लूसिव पावर्स। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, exclusive powers are with whom, exclusive powers are with the parliament. समझ आए? ये उन्होंने किधर फिट कर दिया, ये उन्होंने फिट कर दिया ना आर्टिकल नंबर 246 ए, जो जस्ट आर्टिकल 246 के नीचे आ जाए। ठीक है, अच्छा अब उनको और भी कुछ चीजें डालनी थी in the constitution about GST. एक और आर्टिकल इंसर्ट हुआ, आर्टिकल नंबर 269 A. Okay, this talks about GST in case of interstate supply. Okay, GST in case of interstate supply. तो उन्होंने बोला चलो ठीक है, क्या क्या लिखेंगे हम इसके अंदर, हमको क्या क्या पता है इंटरस्टेट सप्लाई के बारे में। तो उन्होंने बोला ठीक है, इंटरस्टेट सप्लाई अगर होगा ना तो सबसे पहले तो आईजीएसटी लेवी करेंगे। ठीक है, IGST under the IGST act 2017 वो हम लेवी करेंगे अगर कोई भी इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स या सर्विसेज होता है तो।
ठीक है, and this will be levied by the government of India. Central government basically इसको लेवी करेगा। एंड सेंट्रल गवर्नमेंट इसको लेवी करने के बाद में दिस, ये रेवेन्यू को क्या करेगा, ये रेवेन्यू को शेयर करेगा। This will be apportioned between the union, union territory नहीं बोला, यूनियन मतलब central government, and this will be apportioned between union as well as the states in such ratio as may be determined. Okay, in such ratio, in such ratio as may be determined. समझ रहे हैं? अब वो रेशियो डिटरमाइन करने का काम जीएसटी काउंसिल का है, वो बताएगा भाई क्या रेशियो पे करना चाहिए, फिर उसके बाद में उसको डिसाइड करेंगे। इतना समझ रहे हैं? अच्छा, अभी देखो, अभी देखो ये वाला जो पार्ट है ना, जो स्टेट, देखो ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट को जा रहा है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट में वो लोग बोलते हैं जो स्टेट का पार्ट है ना, जो स्टेट का पोर्शन रहेगा वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाएगा। क्यों वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाएगा? क्यों वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाएगा? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया ना सेंट्रल गवर्नमेंट को बिलोंग करता है, और ये पोर्शन किसका है? This portion is of the state. ठीक है, तो वो रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट को पे करो, उसको वो कंसोलिडेटेड फंड के अंदर मत डालो। समझ रहा है इतना? ठीक है, तो उसको कभी भी ध्यान रखना, स्टेट वाला जो पोर्शन है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाएगा। ठीक है, इतना अपन को यहाँ पे ध्यान रखने का। एंड यस, नेक्स्ट पॉइंट हमने ऑलरेडी समझ लिया यहाँ पे। नेक्स्ट पॉइंट इज पार्लियामेंट के पास में एक्सक्लूसिव पावर्स हैं। दो चीजों का एक्सक्लूसिव पावर्स है, फटाफट बता सकते हो कौन से दो चीजों का एक्सक्लूसिव पावर्स है? एक तो आपके इंटरस्टेट सप्लाई का एक्सक्लूसिव पावर्स है, एंड दूसरा प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटिंग कोई भी मैटर रहेगा उसके लिए डिसीजन मेकिंग पूरा का पूरा किसके हाथ में है? डिसीजन मेकिंग पूरा का पूरा, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट, दैट इज पार्लियामेंट के हाथ। समझ रहा है इतना? यस, ठीक है। तो ये आपके मेजर प्रोविजंस है, ठीक है, ये आपके मेजर प्रोविजंस है। अभी आई एम एंटरिंग, अभी I am entering the last two articles. Okay, last two articles of your constitutional provisions of your chapter number 1। ठीक है, एक तो है आपका आर्टिकल 279A, नाम से समझ रहा होगा नया है। Okay, article 279A, this talks about the GST council. Okay, second वाले का रेफरेंस मैं अभी नहीं दे रही हूँ, फिलहाल खाली समझ लो। आर्टिकल नंबर 279A which talks about the GST council. ठीक है, अभी सुनो, ये जीएसटी काउंसिल बनाने का पावर्स किसके पास में था? ये पावर था ऑलरेडी, अब तो बन चुका है ना, सो ये पावर था आपके प्रेसिडेंट के पास में, ठीक है, ये पावर था आपके प्रेसिडेंट के पास में। तो प्रेसिडेंट ने क्या किया, प्रेसिडेंट ने बोला चलो एक जीएसटी काउंसिल बनाता है, ठीक है, चलो एक जीएसटी काउंसिल बनाता है so that all the decisions relating to GST वो लोग मिलके बना लेंगे। हमारा काम तो क्या था, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट करना, याद है आपको, वो तो हो गया था। अब इसके बाद में GST relating laws, GST relating laws कौन बनाएगा, तो उन्होंने बोला जीएसटी काउंसिल बनाता है, ठीक है। एंड इसके अंदर मिक्स लोग रहेंगे, सेंटर से भी लोग रहेंगे, स्टेट से भी लोग रहेंगे, जॉइंट फोरम बना देंगे, जॉइंट ग्रुप बना देंगे कॉल्ड एज जीएसटी काउंसिल, ठीक है। अभी सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं ये इसके अंदर कौन कौन बैठने वाला है, ठीक है। फिर उसके बाद में देखेंगे उनका काम क्या है, फिर देखेंगे कि भाई ये लोग एक्चुअली प्रैक्टिकली कैसे फंक्शन करता है, वो समझेंगे नेक्स्ट, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो, अभी इसका कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कौन कौन इसके अंदर बैठने वाला है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जीएसटी काउंसिल। तो उन्होंने बोला इसके अंदर है ना सबसे पहले तो एक चेयरपर्सन रहेगा, एंड फिर वो चेयरपर्सन के अंदर there are going to be a few members. हमेशा ऐसे ही होता है ना, कोई तो भी रहेगा जो हेड करता है और फिर उसके अंदर कुछ मेंबर्स रहेंगे। अब ये चेयरपर्सन कौन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन कौन है अपने फाइनेंस से रिलेटिंग पूरे इंडिया में, finance minister. So our honourable finance minister is the uh, obviously finance minister of the of India, not of the state. Honorable finance minister is going to be the chairperson. Example, currently it is Nirmala Sitharaman ji, so she will be the, and whenever that person changes, that person will be the um, uh, chairperson of this GST council. ठीक है, अभी मेंबर्स में कहाँ कहाँ से लोग आएंगे, तो मेंबर्स में दो जगह से लोग आएंगे। अच्छा, ये तो कहना है इसे सेंटर से रिप्रेजेंट कर रहे तो सेंट्रल गवर्नमेंट, यस। अभी नीचे दो टाइप के लोग रहेंगे, एक रहेंगे यूनियन मिनिस्टर, ठीक है, यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट। अभी ये है ना, नाम से देखो ना, यूनियन मिनिस्टर है मतलब सेंटर के बंदे, ठीक है, लेकिन वो किसको कंट्रोल करता है, वो स्टेट्स को देखता है, ठीक है। एक ही पर्सन है, ये एक ही पर्सन है, union minister of state who is in charge of, who is in charge of revenue और फाइनेंस, ठीक है। अभी जैसे देखो हर स्टेट, हर स्टेट के अंदर भी कुछ लोग रहेंगे, ठीक है, मतलब हर स्टेट के मिनिस्ट्री के अंदर भी लोग रहेंगे। ऐसे बहुत सारे स्टेट्स है, बहुत सारे यूनियन टेरिटरीज है, ठीक है। इन सबके ऊपर भी नजर रखने के लिए there will be a person called as union minister of the state, ठीक है। है एक ही बंदा है, सेंट्रल गवर्नमेंट का ही person, but he is looking after the revenue और finance of the states, of all the states. So this person is one of the member.
एंड फिर उन्होंने बोल दिया, फिर उन्होंने बोल दिया any minister who is in charge, okay, any minister who is in charge of finance or taxation. ऊपर it was revenue or finance, here it is finance or taxation. And this minister you have to, you have to take it from every state. हर स्टेट के अंदर जो भी एक पर्टिकुलर फाइनेंस या टैक्सेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए एक मिनिस्टर रहेगा, उन सबको एक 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 करके यहाँ पे बैठा लो, हर स्टेट से एक एक जन को बुला के बैठा लो। तो इतने सारे लोग हो गए स्टेट्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, सेंटर को रिप्रेजेंट करने के लिए तो अल्टीमेटली दो ही लोग हुए, ठीक है, लेकिन वो दो बहुत अच्छे पोस्ट वाले लोग हैं तो उनके पास में डिसीजन मेकिंग पावर्स भी अच्छा ही रहेगा, ठीक है। तो this is how, this is how your GST council is formed, ठीक है। मैं आपको वापस बता देती हूँ, चेयरपर्सन कौन रहने वाला है? Chairperson is the honourable finance minister of the country, ठीक है। फिर उसके बाद में मेंबर्स कौन रहेंगे? तो सबसे पहला मेंबर रहेगा union minister of the state who is in charge of revenue और फाइनेंस, ओके। एंड फिर उसमें हर स्टेट से एक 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 मिनिस्टर को उठाएँगे who is in charge of finance और टैक्सेशन। ये सारे लोग जैसे ही साथ में आके बैठते हैं, ठीक है, जैसे ये सारे लोग साथ में आके बैठ के बैठते हैं, वैसे ही आपका क्या बन जाता है, वैसे ही आपका जीएसटी काउंसिल इज रेडी, ठीक है। जीएसटी काउंसिल आपका यहाँ का यहाँ रेडी हो चुका है, समझ रहा है इतना, ठीक है। अब ये जीएसटी काउंसिल के फंक्शंस क्या है वो तो मैं आपको लास्ट में समझा देती हूँ, पहले इसका ऑपरेशंस देख लेते हैं, ये कैसे वर्क करता है, ठीक है। अच्छा, अभी जीएसटी काउंसिल, जीएसटी काउंसिल की भी मीटिंग्स होंगे ना, आ-, अगर आपने कभी भी न्यूज ऑब्जर्व किया होगा, आप हमेशा देखना वहां पे जीएसटी काउंसिल का मीटिंग चालू है, जीएसटी काउंसिल का मीटिंग थ्री ओ क्लॉक को है, etcetera etcetera. Okay, so GST council को भी डिसीजंस अगर लेना है, अगर उनको रिकमेंडेशंस वगैरह देना है, तो इनको भी सबसे पहले मीटिंग्स करनी पड़ेगी। अच्छा, मीटिंग करनी पड़ेगी तो वो मीटिंग के अंदर कुछ कोरम भी तो होना चाहिए ना। मैम कोरम मतलब क्या? कुछ मिनिमम मेंबर्स भी तो प्रेजेंट रहने चाहिए ना। खाली एक ही, इमेजिन ओनली फाइनेंस मिनिस्टर आके बैठ गए, चलेगा कि नहीं चलेगा? नहीं चलेगा, कुछ कोरम होना चाहिए, ठीक है। कुछ minimum number of members should be present so that you can conduct a valid meeting, वो भी होना चाहिए, ठीक है। अभी कितना कोरम होना चाहिए वो देख लेते हैं, ठीक है। Quorum should be one half of the total number of members, जितने भी आपके टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स रहेंगे उनके आधे। ओके, मानो यहाँ पे जीएसटी काउंसिल, मानो यहाँ पे आपके फॉर एग्जाम्पल थर्टी मेंबर्स है, okay, just for example I am telling you, let's say there are thirty members, तो एटलीस्ट पंद्रह प्रेजेंट रहने चाहिए। पंद्रह प्रेजेंट है मतलब आपका जीएसटी काउंसिल का मीटिंग एटलीस्ट वैलिड है, ठीक है। ये तो मीटिंग वैलिडिटी हो गया। अभी डिसीजंस कैसे लेंगे, ठीक है। जीएसटी काउंसिल के अंदर अगर डिसीजन लेने का है तो वो कैसे लेंगे, वो नेक्स्ट सवाल खड़ा होता है।
तो उन्होंने बोला एटलीस्ट मतलब मोर देन और इक्वल टू, ठीक है, मोर देन और equal to 3/4 of the weighted votes. Ma'am क्या है ये? जीएसटी काउंसिल में अगर हमको कुछ भी हाँ करवानी है तो उन्होंने बोला एक पर्टिकुलर मेजॉरिटी रहनी चाहिए, ठीक है। अब वो कितनी मेजॉरिटी रहनी चाहिए? At least 3/4 of the weighted votes of the members who are present and voting, जो वहां पे प्रेजेंट भी है और जो वोट भी कर रहे हैं। सी, जो लोग मस्त बैठे हैं ऐसे एंड बोल रहे हैं नहीं we are not voting, we want to abstain from voting, हमको वोट नहीं करना, उनको मत गिनो। जो वहां पे बैठे भी है और जो वोट करने को तैयार है, वोट कुछ भी हो सकता है, हाँ भी हो सकता है ना भी हो सकता है, बट वो लोग वोट करने को बैठे हैं, उनका वोटिंग ले लो और उसमें एटलीस्ट 3/4 तो हाँ आना चाहिए, तो ही वो डिसीजन अप्रूव हो। मैम इतना तो समझ गया, पर what do you mean by weighted votes? तो उन्होंने बोला एक वेट्स दे दो, थोड़ा रेलेवेंस दे दो। सेंट्रल गवर्नमेंट के भी लोग बैठे हुए हैं, स्टेट गवर्नमेंट के भी लोग बैठे हुए हैं, नंबर में अगर आप देखोगे तो स्टेट गवर्नमेंट के लोग बहुत ज्यादा बैठे हुए हैं। तो उन्होंने बोला लेट्स गिव सम वेट्स। अभी मतलब उन्होंने क्या बोला, सेंट्रल गवर्नमेंट को है ना 1/3 का वेट दे दो एंड स्टेट गवर्नमेंट को है ना, स्टेट गवर्नमेंट को है ना 2/3 का वेट दे दो ना। ठीक है, मतलब क्या, अभी तक तो कुछ भी नहीं समझा। न्यूमेरिकल एग्जाम्पल देती हूँ, समझने का कोशिश करो, कैलसी निकाल लो। निकाल लिया, रेडी है? ठीक है, अभी देखो सुनो, लेट्स से जीएसटी काउंसिल है, उसके अंदर है ना टोटल 30 मेंबर्स, ठीक है। मीटिंग में ना 20 मेंबर्स प्रेजेंट है। पॉसिबल नॉट पॉसिबल? पॉसिबल। हर मीटिंग में सब लोग आए जरूरी नहीं है। मीटिंग वैलिड कि मीटिंग इनवैलिड? मीटिंग वैलिड, एटलीस्ट आधे लोग तो प्रेजेंट है, ठीक। अब ये 20 मेंबर्स में ना सब लोग बोल रहे हैं हम सब वोट करेंगे, everyone wants to vote, very good. अभी इसके अंदर है ना हमने देखा, हमने देखा सेंट्रल गवर्नमेंट के 2 लोग बैठे हुए हैं, स्टेट गवर्नमेंट के 18 लोग बैठे हुए हैं, 18 पीपल। पॉसिबल? पॉसिबल, ठीक। अभी ये, अभी ठीक है, अभी डिफरेंस चालू होता है। सेंटर, हमने एक मैटर प्रपोज किया बिफोर द जीएसटी काउंसिल, अब हमको उसमें वोटिंग लेना है कि ये मैटर चलेगा कि नहीं चलेगा, मतलब ये मैटर हमको आगे गवर्नमेंट को रेकमेंड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो उसके लिए ना सेंट्रल गवर्नमेंट के जो 2 लोग प्रेजेंट है वो दोनों ऑल 2 ऑफ देम सेड यस।
ओके, बट ये स्टेट गवर्नमेंट वाले जो लोग हैं ना, इसमें से है ना 10 out of 18 people said yes. Possible, very very possible, नहीं अग्री कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हमको क्या चेक करना है, हमको ये चेक करना है ये मैटर अप्रूव होगा या फिर ये मैटर अप्रूव नहीं होगा। तो उसके लिए हमको चेक करना पड़ेगा 3/4 वोटिंग आया है क्या, एंड 3/4 नॉर्मल हम नहीं ले सकते, हम ऐसे नहीं बोल सकते अच्छा ठीक है चलो 20 में से, अ, 12 लोग हैव सेड यस, हम ऐसा नहीं बोल सकते, ठीक है। तो हमको कुछ वेट्स देना पड़ेगा। अभी चलो मेरे को एक चीज बताओ, सेंट्रल गवर्नमेंट में लोग कितने थे? 2 लोग बैठे थे सेंट्रल गवर्नमेंट से, और कितने लोगों ने हाँ बोली? दोनों ने हाँ बोल दी, मतलब कहना है इसे सेंट्रल गवर्नमेंट में 100% वोटिंग आ गई, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट में 18 लोग बैठे हुए थे, उसमें से 10 लोगों ने हाँ बोली। क्या परसेंट लोगों ने हाँ बोला? What percent people said yes? 55.56% people said yes, ठीक है। अब इनको वेट्स देता है, ठीक है। Central government, state government, people saying yes कितना है? यहाँ पे 100% है और यहाँ पे 55.56% है, ठीक है। अब इनको वेट्स देता है, वेट्स कैसे देंगे? सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना वेट देने को बोला था इन लोग ने? 1/3 वेट, एंड स्टेट गवर्नमेंट को 2/3। सो कहना है इसे ये 1/3 हो जाएगा और ये 2/3 हो जाएगा। एंड अब इसका प्रोडक्ट निकालता है, बचपन में निकाला होगा ना। अभी 100% into 1/3 is going to give me 33.33%, बराबर है। And 55.56 multiplied by 2 by 3 is going to give me somewhere around 37%, somewhere around 37.04 ऐसा कुछ आ रहा है, ठीक है। मोटा मोटी जो भी आपने डेसिमल्स लिया होगा उसके ऊपर डिपेंड करके, मतलब, मतलब मुझे कितना परसेंट वोटिंग मिल गया? वेटेड अगर हम देखेंगे तो मुझे 70.37% का वोटिंग मिल गया। मतलब मुझे मेरी मेजोरिटी मिली या फिर मुझे मेरी मेजोरिटी नहीं मिली? नहीं मिली। मुझे कितना चाहिए था? मुझे 3/4 वोटिंग चाहिए था। 3/4 इज नथिंग बट 75%, जबकि मुझे मिली कितनी? मुझे ओनली 70% मिली। मतलब ये जो भी डिसीजन हम लेने वाले थे, ठीक है, वो डिसीजन अप्रूव होगा या फिर वो डिसीजन अप्रूव नहीं होगा? वो डिसीजन अप्रूव नहीं होगा, बिकॉज मुझे एटलीस्ट 75% का वोटिंग चाहिए था और वो 75% का वोटिंग मुझे नहीं मिला। समझ रहा है इतना? डन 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 डन, यस। ये आपके आर्टिकल नंबर 279 ए के अंदर ही सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखो कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। कोरम जब हम देखते हैं ना तब हमको हाफ चाहिए, half of total number of members of GST council. लेकिन जब डिसीजन की बात आती है ना तब हमको एटलीस्ट 75% ऑफ वेटेड वोट्स चाहिए, central government and state government.
ठीक है। और लास्ट, लास्ट पॉइंट हियर, ये आर्टिकल नंबर 279 ए के अंदर लास्ट पॉइंट, फंक्शंस क्या है, नीड क्या है, काम क्या है, functions of the GST council, इनका काम क्या है, क्यों बनाया हमने इनको। एक तो आपको याद है, इसको लिंक करने का कोशिश करो ना, वो 5 प्रोडक्ट पड़े थे ना पेट्रोलियम वाले, उसके ऊपर अभी जीएसटी एप्लीकेबल है कि जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, उसके ऊपर आज के दिन तो जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, बट फ्यूचर में हो सकता है क्या? हाँ, फ्रॉम अ नोटिफाइड डेट, जो कौन नोटिफाई करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा on recommendation of the GST council. मतलब वो प्रोडक्ट्स के ऊपर जीएसटी कब से आएगा वो कौन बताने वाला है। देखो हमेशा है ना, जो बेसिक आइडिया होता है ना वो जीएसटी काउंसिल का होता है, ठीक है। हमेशा जो रिकमेंडेशंस दिए जाते हैं ना वो हमेशा जीएसटी काउंसिल के आता है, बाद में हम उसका Lok Sabha, Rajya Sabha and majority of the state से हम बाद में उसका अप्रूवल लेते हैं, फिर वो लॉ बनता है। बट पहले, सबसे पहले रिकमेंडेशन जो आएगा वो जीएसटी काउंसिल का है। तो ऐसे ही हमको पढ़ने का है क्या क्या वर्क है जीएसटी काउंसिल के। अभी देखो जीएसटी के जो रेट्स डिसाइड होता है वो जीएसटी काउंसिल करता है। Okay, petroleum products etcetera etcetera के ऊपर जो भी डेट से जीएसटी आएगा वो डेट जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा, ठीक है। Model GST laws, first time law बनाया होगा या फिर अभी कुछ भी नया लेकर आने का है, वो model rough sample GST law कौन बनाएगा? आपका जीएसटी काउंसिल बनाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में, फिर उसके बाद में कौन से टैक्सेस सबस्यूम हो जाएंगे जीएसटी में, कौन से बाकी रह जाएंगे, वो भी कौन डिसाइड करेगा? वो भी आपका जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में वो याद है रजिस्ट्रेशन उन्हीं को लेना पड़ता है जिसका एक थ्रेशोल्ड लिमिट एक्सीड नहीं हुआ रहता है, वो थ्रेशोल्ड लिमिट भी कौन डिसाइड करेगा? Even that will be recommended by the GST council, ठीक है। फिर कभी के बाद मानो, कभी के बाद मानो कोई भी स्टेट के अंदर कोई नेचुरल कलैमिटी वगैरह हो गई है, कोई डिजास्टर वगैरह हो गया है, तो गवर्नमेंट को पैसे की जरूरत है, तो वो स्टेट में हम रेट ऑफ जीएसटी बढ़ा सकते हैं on whose recommendation? On recommendation of GST council. जैसे आपने सुना रहेगा ना बहुत बार ऐसे कभी कोई फ्लड्स वगैरह आता है तो गवर्नमेंट फ्लड सेस वगैरह लगा देती है, तो वैसे जीएसटी में अगर उनको कोई नया टैक्स लगाने का है तो उनको जीएसटी काउंसिल से सबसे पहले रिकमेंडेशन लेनी पड़ेगी, समझ रहा है? एंड फिर उसके बाद में कुछ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है, मैं आपको दिखा भी देती हूँ, कुछ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है जिनके लिए हम कुछ स्पेशल प्रोविजन बनाएंगे क्योंकि वो लोग बिजनेस में थोड़े से पीछे रह जाते अगर होंगे तो। ऐसा जीएसटी लॉ बोलता है, मैं नहीं। स्पेशल कैटेगरी कुछ स्टेट्स उन्होंने नोटिफाई कर दिया है, जैसे मेजोरिटी आपके नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, आसाम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, सिक्किम हो गया, त्रिपुरा हो गया, नागालैंड हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, मणिपुर हो गया, मेघालय हो गया। ऐसे कुछ स्टेट्स है जिसके लिए उन लोग क्या बोल रहे हैं, हम क्या बनाने वाले हैं, we are going to make some special provisions. समझ रहे हैं ना? ये सब, ये जो भी कुछ मैंने यहाँ पे लिखा, ये सब किसके फंक्शंस है, दीज ऑल एवरीथिंग। पता है जीएसटी में कुछ भी होने दो, सब किसके पास उसका डिसीजन मेकिंग पावर है, पूरा का पूरा डिसीजन मेकिंग पावर, सबसे not decision making I should say, पूरा का पूरा रिकमेंडेशन पावर किसके पास में है, जीएसटी काउंसिल से। जीएसटी काउंसिल ने अगर हाँ नहीं बोला तो बात आगे जाएगी नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले जीएसटी काउंसिल उसके लिए हाँ बोलना चाहिए, हाँ बोलना चाहिए मतलब जीएसटी काउंसिल खुद एक डिसीजन लेना चाहिए, मतलब जीएसटी काउंसिल में खुद में एक 75% का वोटिंग आना चाहिए। फिर उसके बाद में जीएसटी काउंसिल इसको जाके गवर्नमेंट को रिकमेंड करेगा, फिर गवर्नमेंट उसके लिए या तो कोई नोटिफिकेशन लेकर आएगा या सर्कुलर लेकर आएगा या कोई अमेंडमेंट एक्ट लेकर आएगा, वो लोकसभा में रखेगा, राज्यसभा में रखेगा, फिर मेजोरिटी ऑफ द स्टेट से अप्रूवल लेगा, उसके बाद में ही वो फाइनली आपके जीएसटी लॉ के अंदर इनकॉर्पोरेट होता है। समझ रहे हैं? And last last point, that is article number 368 relating to article number 279A, जो अभी हम पढ़ रहे थे ना जीएसटी काउंसिल के बारे में, उसी से रिलेटिंग आर्टिकल है। उन लोगों ने बोल दिया कि भाई अगर आपको आर्टिकल 368 क्या बोलता है, 368 बोलता है कि अगर आपको आर्टिकल 279 ए के कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करना है, मतलब क्या, जीएसटी काउंसिल के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अगर आपको बदलाव करना है, मतलब अभी याद है चेयरपर्सन वो फाइनेंस मिनिस्टर थी एंड फिर उसके अंदर कुछ मेंबर्स थे, उसके अंदर अगर हमको कुछ बदलाव करना है तो बोलता है सेम 3 लेवल ऑफ अप्रूवल लगेगा। सबसे पहले लोकसभा के पास जाओ, उनसे अप्रूवल लो 2/3 मेंबर्स से, फिर जाओ राज्यसभा में, राज्यसभा में भी सेम 2/3 मेंबर्स का अप्रूवल लो, और फिर उसके बाद में जाओ हर स्टेट के पास में, उसमें majority of the states, okay, majority of the states मतलब मोर देन और इक्वल टू 50% स्टेट्स ने भी अगर हाँ बोल दिया कि भाई जीएसटी काउंसिल में चेंजेस होना चाहिए, अगर ये तीनों हाँ हो जाता है, ओके, अगर ये तीनों हाँ हो जाता है तो ही आप आर्टिकल नंबर 279 ए के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कुछ भी चेंजेस कर सकते। आई बात समझ में? ये किसने बोला? ये बोला है आर्टिकल नंबर 368। समझ रहा है इतना? ठीक है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस यहाँ पे दिए हुए हैं। आर्टिकल 265 वो बोलता है लॉ के बिना टैक्स नहीं लगा सकते हो। 245 सॉर्टेड था, बोलता है पार्लियामेंट पूरे देश के लिए लॉ बनाएगा और स्टेट खाली अपने स्टेट के लिए लॉ बनाएगा।
फिर आर्टिकल 246 ने बाइफर्केशन कर दिया, स्टेट गवर्नमेंट तुम ये टैक्स लगाओ, सेंट्रल गवर्नमेंट तुम ये टैक्स लगाओ। एंड उसके सेवन शेड्यूल के अंदर जाके हमने लिस्ट देखे थे, union list, state list and concurrent list. And अभी जीएसटी किसके अंदर प्लेस कर दिया उन लोगों ने, जीएसटी उन्होंने कंकरेंट लिस्ट के अंदर प्लेस कर दिया। फिर नेक्स्ट बोल रहा है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का जरूरत ही क्या था, तो पहले तो पावर्स रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट के पास में थे, अभी ड्यूअल पावर्स हो गया, it is with both centre as well as state for the purpose of GST. फिर उन्होंने करस्पॉन्डिंग आर्टिकल डाला, आर्टिकल 246 ए, बोलते हैं दोनों मिलके लॉ बनाओ, पार्लियामेंट एंड स्टेट मिलके जीएसटी के लॉ बनाओ, लेकिन इंटर स्टेट के स्पेसिफिक पावर्स खाली किसके पास रहने वाले हैं, इंटर स्टेट। एंड मैंने एक और चीज यहाँ पे ऐड किया था, that was your place of supply के पावर्स एक्सक्लूसिवली सिर्फ किसके पास में रहने वाले हैं, एक्सक्लूसिवली विद द पार्लियामेंट, ठीक है। फिर इंटर स्टेट सप्लाई के लिए उन्होंने बोल दिया ठीक है हम जीएसटी तो लगाएँगे, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लगाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट, और फिर उसके अंदर हम उसको शेयर कर लेंगे, ठीक है। और फिर उन्होंने बोला जो स्टेट का पोर्शन रहेगा, जो स्टेट का रेवेन्यू रहेगा वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं जाना चाहिए, राइट। एंड फिर वो प्लेस ऑफ सप्लाई वाला पॉइंट यहाँ पे उन्होंने वापस रिपीट किया हुआ है। प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटिंग जो भी पावर्स रहेंगे वो एक्सक्लूसिवली कौन बनाएगा, वो एक्सक्लूसिवली पार्लियामेंट बनाएगा, ठीक है, वो यहाँ पे भी वापस से रिपीट किया हुआ है। फिर उसके बाद में second last article, that is article number 279 A which talks about GST council. GST council बनाने का पावर्स था प्रेसिडेंट के पास में। फिर ये उसका कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, तीन कैटेगरी के लोग थे, एक तो चेयरपर्सन है, फिर यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, एंड फिर हर स्टेट से, हर स्टेट से हमने एक एक मिनिस्टर उठा लिया, ठीक है। फिर इनके फंक्शंस क्या है, कौन से टैक्सेस सबस्यूम होंगे वो बताएँगे, किसमें एग्जेम्पशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो बताएँगे। फिर मॉडल जीएसटी लॉज यही लोग बनाने वाले हैं, रफ लॉ, लॉ मेकर यही लोग हैं। फिर कौन से, सॉरी, रजिस्ट्रेशन के लिए क्या थ्रेशोल्ड लिमिट है वो ये लोग बनाएँगे, क्या rates applicable on goods on services वो ये बताएँगे। फिर अगर कोई स्टेट में नेचुरल कैलामिटी या डिजास्टर हो गया है तो कुछ स्पेशल रेट है क्या, कुछ रेट ऑफ टैक्स बढ़ाने का है क्या, वो ये लोग बताएँगे। फिर ये देखो ना पेट्रोल, मैं ये वाले पॉइंट पे आती हूँ वापस से, जीएसटी काउंसिल वो डेट बताएगा, वो डेट रेकमेंड करेगा जिस दिन से वो पेट्रोल एंड वो प्रोडक्ट्स के ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल हो जाए, राइट। एंड फिर वो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए भी स्पेशल प्रोविजन बनाएगा। देखो ना, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, जम्मू कश्मीर, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड, ये स्टेट्स के लिए, ये स्टेट्स के लिए वो स्पेशल प्रोविजन बनाएँगे कि मतलब भाई आ, इनके लिए क्या करना है, थ्रेशोल्ड लिमिट कम करनी है, थ्रेशोल्ड लिमिट बढ़ाना है, कैसे क्या करने का, वो ये वाले, वो जीएसटी काउंसिल यहाँ पे रेकमेंड करेगा। And such any other matter. मैंने आपको बोला ना जीएसटी रिलेटिंग सब कुछ, जीएसटी रिलेटिंग सब कुछ फर्स्ट स्टेप शुरू कहाँ से होने वाला है, फर्स्ट स्टेप शुरू ही होगा आपके जीएसटी काउंसिल के रिकमेंडेशन। अभी उसके लिए उनको मीटिंग्स करनी पड़ेगी, मीटिंग्स में कोरम हाफ रहने वाला है, decision making three fourth of the weighted votes रहने वाला है, जो अभी सेम मैंने आपको न्यूमेरिकल एग्जांपल से समझाया था।
बराबर है। फिर उसके बाद में आर्टिकल 368 ने बोला भाई 279 के अंदर अमेंडमेंट करना है तो each house of parliament, Lok Sabha and Rajya Sabha से टू थर्ड टू थर्ड का अप्रूवल लेना पड़ेगा एंड उसके बाद में 50% ऑफ द स्टेट से भी अप्रूवल लेना पड़ेगा कि भाई कि भाई अभी आप जीएसटी काउंसिल के अंदर अमेंडमेंट कर सकते हो। सी, हम जीएसटी काउंसिल के पावर्स में अमेंडमेंट नहीं कर रहे हैं, हम जीएसटी काउंसिल के कॉन्स्टिट्यूशन में, कॉन्स्टिट्यूशन में बेसिकली अगर अमेंडमेंट करना है तो ये वाला आर्टिकल हम यूज करें। समझ रहा है इतना? यस। एंड अभी इन्होंने यहाँ पे क्या किया, ये लास्ट वाला पॉइंट एक्चुअली रिपीटेड पॉइंट है। अ, ये जो भी अपना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट पास हुआ था ना जीएसटी लॉ लाने से पहले पहले, ठीक है, जीएसटी लॉ लाने से पहले पहले जो भी अपना कॉन-, याद है कॉन्स्टिट्यूशन बिल पहले प्रपोज किया था और फिर कॉन्स्टिट्यूशन एक्ट अमेंडमेंट एक्ट बन गया था, उसके मेजर प्रोविजंस उन्होंने यहाँ पे कंपाइल करके दिया हुआ है। Majority points, okay, majority points आपके रिपीटेड पॉइंट है यहाँ पे, कौन सा अलग है वो मैं आपको बता देती हूँ। एक तो ये वाला टेंथ वाला पॉइंट आपका अलग है, अ, इलेवेंथ वाला पॉइंट आपका अलग है एंड ट्वेल्थ वाला पॉइंट अलग है। बाकी सब आपने कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ है पूरे चैप्टर के अंदर, ठीक है। अब ये देख लेते क्या है टेंथ पॉइंट। टेंथ पॉइंट के अंदर उन्होंने जीएसटी काउंसिल के डेट्स दिए हुए हैं। It came into force on twelfth September and president constituted it as GST council. Forum बन गया था ट्वेल्थ सितंबर को, लागू हुआ फिफ्टीन सितंबर 2016 से, एप्लीकेबल हुआ फिफ्टीन सितंबर 2016 से। पुराने वाले लॉ के अंदर है ना एक कॉन्सेप्ट था called as declared goods of special importance. कुछ कुछ ऐसे गुड्स थे जिसको कुछ स्पेशल, अ, दर्जा दिया गया था, स्पेशल इंपॉर्टेंस दिया गया था, वो हटा दिया। बोलते अब ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, वो पुराना लॉ था वो सब गया, अब वो सब यहाँ से हटा दिया। एंड दूसरा उन्होंने बोला जब कभी भी हम ट्रांजिट करते हैं ना, जैसे वैट, सीएसटी, सर्विस टैक्स एक्सेट्रा से हम ट्रांजिट करके जीएसटी में आए, तो लोगों को बहुत तकलीफ हुई थी। एक बार स्टार्टिंग में लोगों को बहुत तकलीफ हुई थी, दे वर क्लूलेस कि हमको करना क्या है। तो उन्होंने बोला ठीक है, हम थोड़ा कुछ एग्जेम्पशंस दे देंगे, हम थोड़ा कुछ सिंपल कर देंगे, हम ड्यू डेट्स एकदम स्ट्रिक्ट नहीं रखेंगे। वो सब उन्होंने रखा था only for a period of one year from the date of commencement of GST. First July 2017 से एक साल चालू हुआ और एक साल में उन्होंने बोल दिया बस हो गया, अब आप लोग को आदत हो गई है, अब, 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 अब कुछ भी बेनिफिट्स नहीं दिए जाएँगे, ठीक है। ट्रांजिशन बेनिफिट्स एक साल के लिए एप्लीकेबल है। एंड ये ट्रांजिशन बेनिफिट है ना हर लॉ देता है। आप लॉ में भी पढ़ोगे ना, आपके company law and other law, सबके अंदर ही ट्रांजिशन बेनिफिट सबको दिया गया। आ रही है बात समझ में? यस, डन है। This is all about, this is all about your first chapter, that is GST in India and introduction. एकदम बेसिक, बेसिक जो था ना, मेनली पता है इसमें क्या समझना था, क्या क्या टाइप के टैक्सेस हैं, जीएसटी आया कैसे, जीएसटी आया क्यों, फिर उसके बाद में कौन से टाइप ऑफ टैक्स, CGST, SGST एक्सेट्रा, कब कौन सा टैक्स लगाना है, और आईटीसी का बेनिफिट ने कितना बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर दिया है, वो हमको यहाँ पे पढ़ना था एंड वो हमारा पढ़ के आ रही है बात समझ, ठीक है, चलो डन है। अब क्या करना है, अभी टेक्स्ट बुक है आपके पास में, टेक्स्ट बुक में से, टेक्स्ट बुक में से ये चैप्टर को एक बार के लिए रीड करना, ठीक है। उसके बाद में इसका सुपर क्विक रिवीजन आएगा यूट्यूब पे, ठीक है। सुपर क्विक रिवीजन जो यूट्यूब पे आएगा वो आपको इसको रेफर करना, वो रेफर करके आपका खत्म हो जाएगा। उसके बाद में ट्राई द क्वेश्चन आंसर्स, ठीक है। रेगुलर बैच में तो हम क्लास नहीं करने वाले क्वेश्चन आंसर्स, तो इसका क्वेश्चन आंसर्स जो भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर्स एंड एमसीक्यूज है from your volume number 3, okay, from your volume number 3 उसको आपको ट्राई करना है। क्वेश्चन पढ़ो, इमेजिन करो आंसर क्या होने वाला है, ठीक है, रिकलेक्ट करो, एक साथ में इकट्ठे कर लो क्या क्या पॉइंट्स होने वाला है, उसके बाद में उसका प्रेजेंटेशन स्टार्ट, ठीक है। चलो डन। अभी आपका काम है कि आपको अभी एक बार इस चैप्टर को रीड करना है before we start ahead with the next chapter, ठीक है। क्वेश्चन आंसर्स, रिवीजन एक्सेट्रा वो सब तो करना ही है, that goes without saying. Yes.